Hello friends, welcome to the Concept YouTube channel. मेरा नाम है Vishal Chauhan और UPSC CSE की प्रीलिम्स की हमारी जो हिस्ट्री में Ancient History की जो सीरीज चल रही है उसमें आज हम rig vedic age को पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें आज हम कवर करेंगे ऋग्वैदिक पीपल का ओरिजिन, माइग्रेशन थ्योरी को देखेंगे, उसके अलावा उनके एडमिनिस्ट्रेशन को समझेंगे, उनकी सोसाइटी को, उनके फैमिली स्ट्रक्चर्स को, उसके अलावा उनके ट्रेड एंड कॉमर्स, इकोनॉमी, उनके कल्चरल लाइफ, इन सारे एस्पेक्ट्स को आज हम कवर करने वाले हैं आज के हमारे सेशन में। यानी कि UPSC में rig vedic age से रिलेटेड जितने भी कॉन्सेप्ट पर सवाल ऑलरेडी पूछे जा चुके हैं उनको ध्यान में रखते हुए आज मैं आपको rig vedic age कवर करवाऊंगा। सो अगर आपने अभी तक पिछले सेशंस मेरे नहीं देखे हैं सो मेक श्योर आप उन सेशंस को देखिए, क्योंकि ये एक सीरीज है, इस सीरीज के साथ आप जुड़े रहिए, तभी आपको जो है वो मेरे पढ़ाने की फिलॉसफी समझ आएगी, जिसमें मैं ज़्यादा से ज़्यादा फैक्ट्स तो हम इकट्ठा कर रहे हैं और कॉन्सेप्ट बिल्डिंग पर हमारा जो है वो मेन फोकस रहता है, क्योंकि UPSC CSE में हमें कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस को सबसे ज़्यादा टारगेट करना होता है और हमारी अप्रोच प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को ध्यान में रखते हुए हमने जो है वो पूरा अपना ये करिकुलम जो है वो डिजाइन किया है। So make sure you watch each and every video. The Concept channel पर जाइए, वहां पर आपको पिछली सारी वीडियोस मिल जाएंगी and make sure you watch them in a series, right. उसके अलावा उन वीडियोस को शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करें, लाइक करें, चैनल को Subscribe करें और आपका जो भी फ्रेंड सर्कल है वहां पर वीडियोस को ज़रूर शेयर करें, या जो भी आपका सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जहां पर भी आप एक्टिव है वहां पर मेरी वीडियोस को ज़रूर शेयर करें और सपोर्ट करें अपने टीचर को। उसके अलावा अगर आप चाहते हैं कि आज की वीडियो या आगे आने वाली किसी भी वीडियो का आपको लेक्चर के अगर पीडीएफ्स मिलते रहें, सो Telegram Channel है मेरा Chauhan underscore sir underscore history, इस Telegram Channel पर जाएंगे आप तो आपको पीडीएफ्स मिल जाएंगे, राइट। उसके अलावा Unacademy के जो Subscription प्लान्स हैं उन Subscription प्लान्स को अवेल करने के लिए आप मेरा कोड इस्तेमाल करेंगे, that is Chauhan underscore sir underscore history. अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको दस परसेंट का डिस्काउंट तो मिलेगा ही, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट रहेगा कि आप अपने फेवरेट चौहान सर को सपोर्ट कर रहे होंगे। तो अगर आप चाहते हैं कि आप मुझे सपोर्ट करें सो मेरा कोड इस्तेमाल करें आप Chauhan underscore sir underscore history. और अगर आप कोई भी Subscription प्लान लेते हैं, चाहे वो प्लस हो चाहे वो आइकॉनिक हो, और मैं कहूँगा कि आप आइकॉनिक प्लान लें तो आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा, क्योंकि आइकॉनिक में प्लस के अलावा, क्योंकि प्लस में आपको लाइव क्लासेस मिल रही हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज मिल रहे हैं, proper structured courses, unlimited access है, वीकली टेस्ट है। उसके अलावा आइकॉनिक में आपको पर्सनल गाइडेंस मिलेगी, हमारे जो स्कॉलर्स हैं, जो टीचर्स हैं, वो आपको पर्सनली गाइड करेंगे। उसके अलावा आपके टेस्ट का एनालिसिस प्रोवाइड किया जाएगा, कहाँ पर आपने गलती करी, कहाँ पर आपने सही किया, प्रिडिक्ट किया जाएगा आगे आप, मतलब आपको मदद किया जाएगा कि आप अपने जो है वो पूरी तैयारी को थॉरली प्रिडिक्ट कर सकें। उसके अलावा एक्सपर्ट गाइडलाइंस तो मिलेगी ही कि, कि नोट्स कैसे बनाने हैं, रिवाइज कैसे करना है, एग्जामिनेशन को कैसे फेस करना है, राइट।
जो भी आपके सवाल रहते हैं छोटे-छोटे, वो आपको आइकॉनिक प्लान्स में उन सवालों के जवाब डेफिनेटली मिलेंगे, हमारे स्कॉलर्स द्वारा दिए जाएंगे। उसके अलावा स्टडी मटेरियल तो मिलेगा ही, और आपके इस पूरे के पूरे जो है वो करिकुलम को प्लान करके दिया जाएगा, राइट। आपके टेस्ट को एनालाइज करके हम आपके पूरे करिकुलम को प्लान करेंगे। So that happens in iconic plan if you subscribe the iconic plan. और आइकॉनिक प्लान लेने के लिए आप सब्सक्राइब करेंगे using my code, that is Chauhan underscore sir underscore history, और आप जो है वो अपने चौहान सर को सपोर्ट करेंगे और आपको 10% का डिस्काउंट तो मिलेगा ही। ऑलराइट, अच्छा, उसके अलावा अगर आप करंट अफेयर के लिए एक टेस्ट सीरीज चाहते हैं तो Unacademy पाथफाइंडर नाम से एक टेस्ट सीरीज आपको Unacademy की लर्निंग एप्लीकेशन पर अवेलेबल है। उस टेस्ट सीरीज को अवेल करने के लिए Chauhan underscore sir underscore history आपको कोड इस्तेमाल करना है ताकि आपको मिले डिस्काउंट और आप करें सपोर्ट अपने चौहान सर को। ऑलराइट, आगे बढ़ते हैं। सो, आज हमें पढ़ना है वैदिक एज को। सो, वैदिक एज को अगर आपने थोड़ा बहुत तैयारी करी है तो आप भली भांति समझते हैं कि वैदिक एज को दो हिस्से में बांटा जा सकता है, that is Rig Vedic period and later Vedic period. तो यहां पर हम ये सवाल भी, इस सवाल का जवाब भी देंगे कि क्यों ऋग्वैदिक और लेटर वैदिक में बांटा गया और उसमें हमें पढ़ना क्या-क्या होता है, राइट। सो मैंने जो स्ट्रेटजी वाला टॉपिक जो कराया था सबसे पहले एंशिएंट में, उसमें मैंने आपको समझाया था कि जो वैदिक एज है, है ना, जो वैदिक एज थ्रू आउट पूरा टॉपिक है ना, इस पर सवाल जो है वो लिटरेरी सोर्सेज में से बनता है। क्यों? क्योंकि हमारे पास आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज वैदिक एज के खास तौर पे जो ऋग्वैदिक एज है उसके आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज ना के बराबर के हैं, या उनकी जो है वो उन पर इतना खास अभी तक शोध नहीं हुआ है, ठीक है, अभी रिसर्च उन पर चल रही है। लेकिन लिटरेरी सोर्सेज जो हैं वो, वो वेल जो है मतलब उसको वेल जो है वो सॉर्ट आउट कर लिया गया है, उनको रिसर्च उन पर कर ली गई है प्रॉपर। सो लिटरेरी सोर्सेज में से बहुत सारे सवाल बनते हैं और मेन टाइप ऑफ क्वेश्चन क्या बनता है? मेन टाइप ऑफ क्वेश्चन बनता है टर्मिनोलॉजी पर। किसी भी एक टर्म को पूछ लिया जाएगा और उसका मतलब क्या है, उस टर्म का मतलब हमें बताना है, या उस टर्म को कहाँ यूज किया गया है, राइट। सो टर्म के अराउंड सवाल बनता है और दूसरा साइट के अराउंड सवाल बनता है, लेकिन वो साइट जो है वो आर्कियोलॉजिकल फाइंडिंग्स पर आधारित नहीं होती, वो साइट लिटरेरी सोर्सेज में से निकल कर आती हैं। तो साइट्स के आधार पर यानी कि हमें मैप स्टडी अच्छे से करनी है, टर्म्स यानी कि हमें क्या क्या, administration, again administrative terms, economic terms, so social terms, religious terms, cultural terms, so इन सारी टर्मिनोलॉजी को हमें ध्यान में रखना है, क्योंकि पॉलिटिकल हिस्ट्री पर खासा सवाल UPSC नहीं पूछता है ऋग्वैदिक एज या वैदिक लेटर वैदिक एज की, लेकिन एडमिनिस्ट्रेटिव टर्म्स जो हैं वो ज़रूर पूछी गई हैं, इकोनॉमिक टर्म्स पूछी गई हैं, सोशल सोसाइटी में जो टर्मिनोलॉजीज थी यानी सोसाइटी सोशल जो हायरार्की है उनमें जो टर्म्स यूज़ की गई हैं ऋग्वेद, ऋग्वेद में या अन्य, अ, वैदिक लिटरेचर में, उन पर सवाल जो है वो डेफिनेटली कमीशन ने पूछा ही पूछा है। सो हमें इस कर्व में रहकर पढ़ना है, लेकिन हमें कॉन्सेप्ट जरूर जनरेट करना है। कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन भी बनता है। देखिए ओरिजिन ऑफ, अ, ऋग्वैदिक पीपल पर सवाल जो है वो बनता आया है।
उसके अलावा आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स पर क्या सवाल बने हैं वहां पर भी देखेंगे। पॉटरी पे खास तौर पे ग्रेवेयर पॉटरी, राइट। उसके अलावा चैरियट्स का इस्तेमाल करते थे, तो इन सारी चीजों को हम ध्यान से समझेंगे। घोड़े का इस्तेमाल, हॉर्स का इस्तेमाल, हॉर्स के लिए वर्ड का इस्तेमाल किया गया है, ऐसा कौन सा वर्ड है जो, अ, जिंद अवेस्ता और ऋग्वेद दोनों में इस्तेमाल हुआ है, तो अश्व वर्ड इस्तेमाल हुआ है दोनों साइड, राइट। स को ह पढ़ा जाना अवेस्ता वाली साइड। तो खैर इतनी डीप में हम जाएंगे जब मैं आपको जीएस वन के लिए पढ़ाऊंगा, राइट, तो वहां पर इतनी थोड़ी सी डेप्थ में जाएंगे, या हिस्ट्री ऑप्शनल के लिए जब मैं कराना शुरू करूंगा तब वहां पर इतनी डेप्थ में हम पढ़ेंगे, ठीक है। लेकिन फिलहाल हमें अभी केवल प्री में जितनी चीजें पूछी गई हैं उस कर्व में रहकर पढ़ना है, क्योंकि मैंने पहले ही बोला है कि प्री को पढ़ते हुए हमें ऑप्शनल का सिलेबस नहीं रटना, और रटना नहीं, हमें कॉन्सेप्ट समझना है। एक बार हमें कॉन्सेप्ट समझ आ गया, उसके बाद फैक्ट्स तो देखिए एग्जाम्पल्स हैं, और वो एग्जाम्पल्स आप रिवाइज करते रहेंगे। कॉन्सेप्ट जो है वो something that retains with you, that stays with you. So concept मैं आपके दिमाग में गहरा बिठा दूंगा, उसके बाद फैक्ट्स आप रिवाइज करते रहिए and those facts will remain with you अगर आप पीरियोडिकली रिवीजन करते रहेंगे तो। कॉन्सेप्ट जो है वो आपके दिमाग में होना चाहिए। तो देखिए सबसे पहली चीज, हम वैदिक एज के बारे में पढ़ रहे हैं, यानी कि हम किसी तरह की सिविलाइजेशन के बारे में पढ़ रहे हैं। हमने इससे पहले इंडस वैली सिविलाइजेशन पढ़ा, और इंडस वैली सिविलाइजेशन में हमने देखा कि 2500 बीसी से 1900 बीसी तक मैच्योर हड़प्पन फेज रहा। उसके बाद जो हड़प्पन या इंडस वैली सिविलाइजेशन है वो डिक्लाइन की तरफ बढ़ी, और आप कह सकते हैं कि 1900 बीसी से 1500 बीसी तक, मान लीजिए 1500 बीसी तक जो है वो हमें पूरा का पूरा डिक्लाइन दिखा हड़प्पन सिविलाइजेशन में। और फिर हमें पोस्ट हड़प्पन पीरियड 1500 से कहीं कहीं पर किसी किसी जगह में 1000 बीसी से 900 बीसी तक के एविडेंसेस हमें पोस्ट हड़प्पन पीरियड के देखने को मिले हैं। लेकिन 1500 से 1200 बीसी तक हमें ऑलमोस्ट जो है वो हड़प्पन सिविलाइजेशन खत्म होती हुई नजर आई है, या पोस्ट हड़प्पन पीरियड या पोस्ट हड़प्पन कैरेक्टरिस्टिक्स हमें देखने को मिली है। तो यहां पर एक स्टूडेंट का सवाल यह था कि सर ये हड़प्पा में एक डाउट जो है वो स्टूडेंट ने लिखा, लिखा हुआ था। देखिए आपके जो भी डाउट्स हैं आप मुझे कमेंट में मेंशन कीजिए, उन कमेंट्स को मैं रेगुलरली फॉलो करता हूं और उन डाउट्स को मैं आपको क्लास में जवाब देने की, उन डाउट्स का जो है वो क्लियरिफिकेशन आपको क्लास में दूंगा। तो एक स्टूडेंट का बहुत सुंदर सवाल था कि सर हमें कैसे पता चलता है कि कौन सी साइट प्री हड़प्पन है, कौन सी साइट मैच्योर हड़प्पन है, कौन सी साइट पोस्ट हड़प्पन है या डिक्लाइनिंग फेज है हड़प्पा का, ठीक है। तो ये हमें कैसे पता चला? तो देखिए आपके सवाल का बिल्कुल बेसिक बेसिक जवाब ये है कि हमारे पास हड़प्पा के क्या एविडेंसेस हैं, किस तरह के हैं, लिटरेरी है या आर्कियोलॉजिकल है। तो आप कहेंगे जी आर्कियोलॉजिकल है। तो सबसे पहला तो आपका जवाब ये आता है कि हमें आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स के आधार पर हमने बांटा हुआ है कि प्री हड़प्पा कौन सा, मैच्योर हड़प्पा कौन सा और पोस्ट हड़प्पा कौन सा, ठीक है। सो आपका अब आप कहोगे कि सर ये तो हमें ऑलरेडी पता है कि आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स के आधार पर है, लेकिन किन आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स को आपने कहा कि वो प्री हड़प्पा हैं, किन आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स को आपने कहा कि वो मैच्योर हड़प्पन है, और किन आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स को आपने कहा कि वो पोस्ट हड़प्पन है। तो मैंने आपको प्री हड़प्पा में कहा था ना कि प्री हड़प्पा में जब नोमैडिक से विलेज लाइफस्टाइल की तरफ शिफ्ट हो रहे थे, और देखिए प्री हड़प्पा और मैच्योर हड़प्पा के बीच में अर्ली हड़प्पा तो मैंने एक फेज छोड़ दिया, एक फेज अर्ली हड़प्पा भी है। तो मैंने आपको बोला ना जब नोमैडिक लाइफस्टाइल था तो प्री हड़प्पा, जब, जब नोमैडिक से विलेज लाइफस्टाइल में आए तो अर्ली हड़प्पा, जब स्पेसिफिक सिटीज एस्टेब्लिश हो गई तो मैच्योर हड़प्पा, और फिर जब सिटीज से फिर से विलेज लाइफस्टाइल की तरफ शिफ्ट हुआ तो उसको कहा गया पोस्ट हड़प्पा। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। Pre Harappa nomadic, early Harappa में अर्ली विलेजेस या विलेज या ट्रांजिशन मान लीजिए विलेज से सिटी में, मैच्योर हड़प्पा में सिटी, और पोस्ट हड़प्पा में फिर से सिटी से विलेज जो है वो, आ, मतलब लाइफस्टाइल की तरफ जो है वो शिफ्ट। सो ये तो है डिफरेंस की प्री हड़प्पा क्या है, अर्ली हड़प्पा क्या है, मैच्योर और पोस्ट हड़प्पा। अब आप कहेंगे कि इसमें हड़प्पन कैरेक्टरिस्टिक क्या है। सो हड़प्पन कैरेक्टरिस्टिक आप जोड़ेंगे पॉटरी के साथ, किस तरह की पॉटरी मिल रही है, क्योंकि पॉटरी में हमें समानता नजर आई है। ठीक है, टाउन एडमिनिस्ट्रेशन देखिए, जो मैच्योर हड़प्पा है उसमें सिटीज हैं, ठीक है, और किसी में भी सिटीज नहीं है। पोस्ट हड़प्पा में भी बहुत कम कैरेक्टरिस्टिक्स हैं सिटीज के, क्यों? क्योंकि पोस्ट हड़प्पन साइट्स में हमें मड ब्रिक्स मिली है, बर्न्ट ब्रिक्स नहीं मिली। बर्न्ट ब्रिक्स का यूज कहां मिला है? मैच्योर हड़प्पन साइट्स में। अर्ली हड़प्पन साइट्स में भी हमें बर्न्ट ब्रिक्स नहीं मिली, हमें विलेजेस में क्या मिली है? हमें विलेजेस में मड ब्रिक्स के जो है वो हट या घर बने हुए मिले हैं। लेकिन pottery is something that is present throughout in pre Harappa, in early Harappa, in mature and in post Harappa. तो ये जो पॉटरी है इसके आधार पर हमने मान लिया कि ये पॉटरी जो है वो हड़प्पन लोगों की ही है, और हड़प्पन लोग जो है वो अकॉर्डिंग टू देयर, uh, मतलब किस जगह में वो रहते थे या किस तरह का वो मतलब सिस्टम बनाकर रहते थे, क्या वो एक विलेज सिस्टम था, एक सिटी सिस्टम था, उस हिसाब से हमने उनके फेजेस बांटे हुए हैं। और pottery is something that is common to all four of these phases, मतलब नॉट एग्जैक्टली कॉमन लेकिन कुछ एक बेसिक चीज है। Red over black ware is something that is common for, uh, four of these phases. So I hope यहां पर आपको आंसर मिल गया होगा। और डिटेल में, और डिटेल में इस सवाल में हम जाएंगे, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लेकिन ये ऑप्शनल में बनता है सवाल ये, और जीएस वन में भी कहीं ना कहीं पूछा जा सकता है। सो जब मैं जीएस वन के लिए करवाऊंगा तब वहां पर इस तरह के सवालों का जवाब दूंगा। ठीक है, सो अब शुरू करते हैं इंडस वैली सिविलाइजेशन। तो मैंने आपको कहा ना, so pre Harappa, early Harappa, mature Harappa और पोस्ट हड़प्पा। इसके बाद इंडिया का इतिहास कहां पर मूव करता है? इससे पहले क्या पढ़ा था हमने? इससे पहले हमने स्टोन एज पढ़ी थी, यानी पेलियोलिथिक से मीजोलिथिक से नियोलिथिक से चालकोलिथिक, राइट। और फिर उसके बाद हमने pre Harappa, early Harappa, mature Harappa, post Harappa. अब इसके बाद इंडिया में क्या है इतिहास पढ़ना है हमें, सो ऋग्वैदिक और फिर लेटर वैदिक। देखिए इस तरह से आपको पूरी टाइमलाइन जो है वो इंडिया के इतिहास की याद होनी चाहिए, ठीक है। और साथ में साल जोड़ते जाएंगे, साल जोड़ने का काम मैं आपको दे रहा हूं कि किस साल में हमने पेलियोलिथिक, मीजोलिथिक, क्योंकि मैंने ये लिखवा दिया ऑलरेडी, राइट। सो ऋग्वैदिक जो है वो हमारी 1500 बीसी से शुरू होगी और लेटर वैदिक हमारी 600 बीसी पे जाकर खत्म होगी, राइट। सो 1600 बीसी से, सॉरी 1500 बीसी से 600 बीसी तक का पीरियड है वो हमारा कंप्लीट वैदिक एज है। और उस वैदिक एज को हमने दो हिस्से में बांटा है। सो आपकी वैदिक एज कब तक है? 1500 बीसी से 600 बीसी। सो ये कॉमन नॉलेज हम जानते हैं, ये आप पढ़ चुके हैं, ठीक है। कॉन्सेप्ट क्या है इसमें, ये तो फैक्ट है ना, कॉन्सेप्ट समझाऊंगा धीरे धीरे, राइट। सो वैदिक एज को हमने दो हिस्से में बांटा है, Rig Vedic age and later Vedic age, जिसमें ऋग्वैदिक एज को हमने बांटा है 1500 बीसी से 1000 बीसी, राइट। और लेटर वैदिक एज को बांटा है हमने 1000 बीसी से 600 बीसी, ठीक है। So this is your Vedic age total, जिसमें 1000 बीसी में ऐसी कोई घटना घटी, ऐसा, ऐसा कोई इवेंट हुआ जिससे हमने ऋग्वैदिक से लेटर वैदिक में चेंज कर दिया। मैंने आपको बोला ना, प्रोसेस ऑफ चेंज का खेल है सारा। It not just in history but also in economy, in polity, in every humanity subject, and not just humanity, लेकिन जो फिजिकल साइंसेज है वहां पर भी हमें process, not just physical sciences, जो मैथमेटिकल जो प्रोसेसेस हैं उसमें भी आपको प्रोसेस ऑफ चेंज ही समझना होता है। तो ये जो प्रोसेस ऑफ चेंज, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। प्रोसेस ऑफ चेंज जो है वो किसी भी सब्जेक्ट को समझने का आप एक कोर मान सकते हैं कि हमें बदलाव समझना है। सो हमें जब हम ऋग्वैदिक काल को पढ़ेंगे, सो हम ऋग्वैदिक से लेटर वैदिक में क्या बदलाव हुआ। सो ऋग्वैदिक में Rigvedic political history, Rigvedic administrative history, Rigvedic economic history, Rigvedic social history, Rigvedic religious history, Rigvedic cultural history, कितने हिस्से में बांट दिया हमने, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। Political history, administrative history, religious history, उसके अलावा social history, cultural history, right. So ये कुछ हमारे हिस्ट्री के, ये हिस्ट्री एज अ सब्जेक्ट के अंदर फर्दर जो है वो डिसिप्लिन्स हैं, राइट। और इन सभी डिसिप्लिन्स को हम जोड़कर पढ़ेंगे, हिस्ट्री के अंदर है ये, इसे कहेंगे हम इंट्रा डिसिप्लिनरी अप्रोच। यानी हिस्ट्री को समझने का हमारा इंट्रा डिसिप्लिनरी अप्रोच क्या होगा कि हिस्ट्री के अंदर जो सब जो मतलब सब हिस्से हैं हिस्ट्री के, राइट, उनको आपस में जोड़कर पढ़ना है और इनमें बदलाव समझना है हमें। देखिए बहुत इंपॉर्टेंट बात समझा रहा हूं मैं, आपका बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट जनरेट होगा यहां से कि हमें इनका पूरा बदलाव समझना है। यानी कि हमें यह समझना है कि ऋग्वैदिक से लेटर वैदिक में पॉलिटिकल हिस्ट्री में क्या चेंज हुआ। पॉलिटिकल हिस्ट्री का मतलब यह है कि कौन किसके बाद कौन सा शासक, किसका एम्पायर कितना बड़ा। तो हमें यहां पर यह देखना है कि जो ऋग्वैदिक जो क्लैंस हैं वो पहले कहां बसती थी, लेटर वैदिक क्लैन वहां पर बाद में कहां पर जो है वो शिफ्ट हुई। So this is the this is the change in political history from Rigvedic to later Vedic. ये समझना है हमें। देखिए, और इस पर सवाल बनता है। अगर ये प्रोसेस ऑफ चेंज आप नहीं समझे तो आप जो है वो कमीशन का पेपर नहीं निकाल पाएंगे, not just pre but mains. ये प्रोसेस ऑफ चेंज का ही खेल है सारा। एग्जामिनर यही जानना चाहता है कि क्या आप ये प्रोसेस ऑफ चेंज के फंडे को समझे या नहीं समझे। सिमिलरली एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री, हमें यह देखना है कि ऋग्वेद, ऋग्वैदिक काल में एडमिनिस्ट्रेशन कैसा था और बदलाव क्या हुआ लेटर वैदिक काल में, फिर बदलाव क्या हुआ महाजनपद में, फिर बदलाव क्या हुआ मौर्यन काल में, फिर बदलाव क्या हुआ लेटर मौर्य में, फिर चेंज क्या हुआ गुप्ताज में, फिर लेटर गुप्ताज में, और फिर जो है वो अर्ली मेडिवल में। क्या चेंजेस आए पॉलिटिकल हिस्ट्री में, क्या चेंजेस आए एडमिनिस्ट्रेटिव हिस्ट्री में, क्या चेंजेस आए रिलीजियस हिस्ट्री में, मतलब सोसाइटी के रिलीजियस एस्पेक्ट में, ठीक है, या पूरी सिविलाइजेशन के पॉलिटिकल एस्पेक्ट में, पूरी सिविलाइजेशंस के एडमिनिस्ट्रेटिव एस्पेक्ट में क्या चेंजेस आए throughout the timeline of history. In changes को अगर आप समझ गए एक बार और आपने सेट कर लिया दिमाग में अगर इन चेंजेस को, तो एग्जामिनर किसी भी तरह का सवाल पूछे आप स्टंप नहीं होंगे। और यही कोर है हिस्ट्री को समझने का। And not just history, any other subject, be it a human science, be it a physical science, be it a mathematical science, right. किसी भी तरह का विज्ञान हो उसको समझना है आपको तो प्रोसेस ऑफ चेंज को समझ लीजिए, ये समझ लीजिए कि उसमें बदलाव क्या हुआ, क्योंकि एवोल्यूशन, बदलाव जो है वो नेचुरल है, वो नेचर है, कोई भी चीज बदली नहीं। न्यूटन्स का फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन कहता है ना कि एनर्जी फोर्स लगता है कि किसी भी स्टेट में मतलब एक कोई बॉडी है अगर वो मूवमेंट में है तो उसको रोकना है तो फोर्स लगेगा, उसको तेज चलाना है तो फोर्स लगेगा, राइट। सो वो जो बदलाव है वही चेंज है, वो जो वो जो चेंज है वो हमें समझना है कि वो क्यों हुआ, उसी पर ही सवाल बनता है। देखिए अभी हो सकता है कि थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड लगे आपको कॉन्सेप्ट ये, लेकिन इवेंचुअली ये इंटरा डिसिप्लिनरी अप्रोच जो है वो मैं आपको बहुत क्लियर कर दूंगा। So political, administrative, religious, social, culture, history जो है वो हमें इन एस्पेक्ट्स को ध्यान में रखना होता है। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है। इस पूरे जो इन पांचों चीजों को लिख के जो है वो अपने दीवार पे टांग दीजिएगा। और किसी भी खास तौर पे ये हमारा एंशिएंट और मिडिवल को पढ़ने का तरीका होगा। एंशिएंट और मिडिवल को पढ़ने की स्ट्रेटजी होगी हमारी इंट्रा, इंट्रा डिसिप्लिनरी अप्रोच। हम हिस्ट्री के अंदर जो हिस्ट्री के सब डिसिप्लिन्स है इनको आपस में जोड़कर पढ़ेंगे और इन्हीं में ही बदलाव होता हुआ देखेंगे और उसी पर ही सवाल बनेगा। आपको मैं इनफैक्ट क्वेश्चंस दिखाऊंगा कि देखिए कमीशन पूछ ही रहा है ये, बदलाव ही पूछ रहा है, not just in pre but also in mains, even also in optional, ठीक है। खैर, अब having said all of this, background आपका तैयार हो गया, हमारी जो है वो थोड़ी सी जॉगिंग हो गई और थोड़ा सा वार्म अप हो गया। अब शुरू करते हैं हमारे कॉन्सेप्ट को। तो अब हमें इस इंट्राडिसिप्लिनरी अप्रोच को ध्यान में रखते हुए ऋग्वैदिक काल को समझना है, ऋग्वैदिक एज को समझना है। तो देखिएगा, by 1500 BCE cities of Harappan culture as well as economic and administrative system declined slowly and gradually. So 1900 से 1500 BCE तक हुआ क्या, जो आईवीसी है, इंडस वैली सिविलाइजेशन है, उसका एडमिनिस्ट्रेशन, उसकी इकोनॉमी, उसका जितना भी सिटी स्ट्रक्चर था वो सब जो है वो धीरे-धीरे डीके कर गया। दैट मीन सिटीज हो गई खत्म, विलेज में आ गए पोस्ट हड़प्पन लोग, और अब पोस्ट हड़प्पन लोगों का भी कल्चर जो है वो बदलता जा रहा है। और उनका कल्चर कहाँ से दिख रहा है हमें? हमें कल्चर दिख रहा है उनकी पॉटरी से प्रोमिनेंटली, ठीक है। उनकी पॉटरी में जो सिमिलैरिटी है, क्योंकि red black over, over red ware, ठीक है, रेड वेयर जिस पर ब्लैक नकाशी है, ये हमें ऋग्वैदिक काल या सॉरी नॉट ऋग्वैदिक लेकिन हड़प्पन और उससे पहले के जो चालकोलिथिक जो रही हैं सिविलाइजेशंस उनमें हमें ये कैरेक्टरिस्टिक देखने को मिली है, तो वो डिक्लाइन पर था, समझ गए हम। Around this period, Aryans entered northwest India from the Indo-Iranian region. The word Arya means noble. The Aryans have been mentioned in Rig Veda and also appear in Kassite inscriptions of about 1600 BCE from Iraq and Mitanni inscriptions of 14th century BCE from Syria. अब यहां पर देखिए प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। ये है आपका इंट्रोडक्शन दे रहा हूं अभी मैं आपको, और ये ओरिजिन पर है, ठीक है, कि ऋग्वैदिक या वैदिक लोगों का ओरिजिन कहां से हुआ, जिसमें से एक थ्योरी है आर्यन इन्वेजन थ्योरी, ठीक है। आर्यन इन्वेजन थ्योरी क्या कहती है कि जो आर्यन लोग हैं ना, ये बेसिकली इंडो ईरानियन लोग हैं, ठीक है, इंडो ईरानियन कह लीजिए या इंडो, और इनकी भाषा जो है वो इंडो यूरोपियन, राइट। सो ये इंडो ईरानियन लोग हैं जो इंडो ईरानियन रीजन से आए हैं। सो अब आप पूछेंगे ये इंडो ईरानियन रीजन कहाँ है। सो देखिए ये है इंडिया, ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट है, ठीक है, यहां तक दिस इज इंडियन सब कॉन्टिनेंट, और इसके बाद जो है वो प्लेट्यू ऑफ ईरान है इधर। सो एक सेकेंड मैं आपको मैप में दिखा देता हूं, मैं एक छोटा सा मैप आपको ड्रॉ करके दिखा देता हूं कि इंडो ईरानियन लोग कहां हैं और ये पूरी थियरी क्या बोलती है, ठीक है। सो अगर ये है इंडियन सब कॉन्टिनेंट, ये उसका पेनिनसुला है, और एक सेकेंड थोड़ा सा मुझे और बड़ा बनाना पड़ेगा।
तो क्लियर होगा आपको, ठीक है। सो ये अगर इंडियन सब कॉन्टिनेंट है, ये आपका अरेबियन रीजन है, ये आपका अफ्रीका, इधर आपका कैस्पियन सी, इधर आपका ब्लैक सी, इधर आपका अराल सी, और ये ऊपर है B M A C, Bactria Margiana archaeological complex, जो कि सेंट्रल एशियन रीजन में, यानी लोअर या सदर्न कजाकिस्तान या सदर्न रशिया, क्योंकि जब ये रिसर्च हुई है सारी तो ये हिस्सा जो है वो किसके अंडर था, यूएसएसआर के अंडर, ठीक है। सो आर्यन इन्वेजन थियरी क्या बोलती है कि somewhere at in this region southern Russia, जो अराल माउंटेन्स का स्टेप्पे का जो मैदान है इधर सदर्न रशिया में, यानी कॉकस के ऊपर जो रीजन है, यहां से यहां से कुछ ट्राइब्स ने मूवमेंट करना शुरू किया। क्यों? क्योंकि ऊपर था बहुत कोल्ड रीजन और they were mostly nomadic people, यहां के जो लोग थे वो नोमैडिक थे, ठीक है। And this was somewhere around 3000 BC से 2000 बीसी के आसपास का आसपास की बात है ये, ठीक है। सो यहां से जो लोग हैं उनको इस ठंडे एरिया में घास जो है वो ठीक से मिलती नहीं थी अपने पशुओं को चराने के लिए, तो उन्होंने मूव करना शुरू किया। तो उनकी मूवमेंट कहां हुई होगी? वेस्ट में यूरोप की तरफ, ईस्ट में बीएमएसी की तरफ, और एक वेव उनकी आई ब्लैक सी और कैस्पियन सी के नीचे कॉकस वाले रीजन में, और एक वेव उनकी आई अराल और कैस्पियन सी के बीच से मूव करती हुई ईरानियन प्लेट्यू में, ठीक है। तो ये जो कॉकस कॉकस को पार करके जो आए लोग नीचे, ठीक है, ये पहुंच गए अन्नातोलिया वाले रीजन में, यानी जो टर्की है, ठीक है, दिस इज अन्नातोलिया, ये टर्की, और फिर यहां पर जो है वो बेबीलोनिया वाला रीजन है। और इधर से जो दूसरी साइड, यानी कि जो अराल माउंटेन और कैस्पियन, नॉट अराल माउंटेन लेकिन अराल सी और कैस्पियन सी के बीच से जो ईरानियन प्लेट्यू में आए थे वो ईरानियन रीजन में आकर रहने लगे। तो ये जो ईरानियन रीजन है और ये इंडियन सबकॉन्टिनेंट वाला रीजन, इस रीजन को कहा जाता है Indo Aryan region, Indo Iranian region, क्योंकि इंडिया और ईरान रीजन से मिलता जुलता है और यहां के जो लोग हैं और ट्राइब्स हैं इनमें आपस में मूवमेंट चलती रहती थी, ठीक है। सो 3000 से 2000 बीसी के आसपास इस सदर्न सदर्न रशियन रीजन से कुछ ट्राइब्स ने मूवमेंट करना शुरू किया। कुछ जो है वो वेस्टवर्ड यूरोप की तरफ मूव करी, हंगरी, ऑस्ट्रिया, इनफैक्ट स्कैंडिनेविया तक गए वो, फिनलैंड तक, ठीक है। कुछ ने ब्लैक सी और कैस्पियन सी के बीच में नीचे माइग्रेट किया, यानी कॉकस वाले रीजन में, और वो पहुंच गए अन्नातोलिया वाले रीजन से बेबीलोनिया वाले रीजन में, यहां पर, क्योंकि यहां पर इन्हें खुले मैदान मिले, ठीक है, अपने जानवरों को चराने के लिए। कुछ लोग अराल और कैस्पियन सी के बीच से मूव करते हुए ईरानियन प्लेट्यू तक पहुंचे, कुछ यहां पर रहने लगे। तो ये जो ईरानियन प्लेट्यू पे आए ना, और कुछ लोग गए बीएमएसी, ठीक है, और फिर वो बीएमएसी के रास्ते फिर वो बीएमएसी से नीचे जो है वो काशगीर के पहाड़ियों के रास्ते फिर से वो मतलब जो उत्तर, अ, मतलब कश्मीर का जो नॉर्थ वाला रीजन है वहां से उन्होंने इंडिया, इंडिया वाले रीजन में एंटर किया। सो, और देखिए जो यहां पर ईरानियन रीजन में आए थे और जो यहां पर, अ, अन्नातोलिया वाले रीजन में है, इन लोगों का बीच में मिलाप हुआ और फिर ये लोग भी इंडियन सब कॉन्टिनेंट की तरफ मूव करे। तो ये जो 3000 से 2000 बीसी के आसपास स्टेपे के मैदान से मूव करने वाले जो लोग हैं, इन्हीं को ही कहा गया इंडो ईरानियन पीपल, राइट। इन्हीं को ही आर्यंस का जो है वो प्रोटो, मतलब उनके पूर्वज कहा गया। और आर्यंस कब कहलाए वो? जब वो इंडियन सब कॉन्टिनेंट के बिल्कुल दहलीज पर नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर यानी कि जो जुबलिस्तान काबुल वाला जो रीजन है यहां पर आकर जब बसना शुरू हो गए, और जब वो ईरान में थे तब उनको इंडो ईरानियंस कहा गया, ठीक है। तो इस रीजन के लोगों को कहा गया इंडो ईरानियन। तो इंडिया में जो लोग एंटर करें according to Aryan invasion, India में जिन लोगों ने एंटर किया है वो है यही सदर्न रशिया वाले जो स्टेपे के मैदान से आए हैं। लेकिन ये 3000 से 2000 बीसी के आसपास, मान लीजिए 2000 बीसी में ये पहुंच गए ईरान वाले रीजन में, और फिर 2000 बीसी के बाद 1500 बीसी में इन्होंने एंटर किया भारत के नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर में, और वहां पर जो है वो आकर उधर की जो नेटिव ट्राइब्स थी भारत के नॉर्थ वेस्ट रीजन की, उनको वहां से खदेड़ना शुरू किया। That was the Aryan invasion. और ये सब थ्योरी किस पर बेस्ड है? ये सब थ्योरी बेस्ड है जेनेटिक रिसर्च पर, ठीक है। तो मोस्ट, सबसे मोस्ट एक्सेप्टेड थ्योरी है ये आर्यन इन्वेजन की, या मतलब इंडो ईरानियन माइग्रेशन की, या आप इस तरह कहे, कहिए कि ऋग्वैदिक पीपल के ओरिजिन की सबसे मोस्ट एक्सेप्टेड थ्योरी है ये। अब इसमें भारतीय जो नेशनल हिस्टोरियंस हैं वो ये बोलते हैं कि नहीं, नेटिव थे। तो जब हम नेटिव्स की स्टडी करते हैं तो हमें जो है वो थोड़े से उनके डीएनए में डिफरेंस मिलता है। वो डीएनए में डिफरेंस क्या है आगे मैं आपका आगे लेटर वैदिक पीरियड में या उसके अलावा जीएस वन जब मैं डिस्कस करूंगा तो वहां पर बताऊंगा वो कौन सा जो है वो जीन है। अगर आपको पता है तो तुरंत कमेंट में मेंशन कीजिएगा, ठीक है, वो कौन सा जीन है, और अब थोड़ी देर में आपको मैं बता भी दूंगा, लेकिन अभी मुझे तुरंत कमेंट में बताइए वो कौन सा जीन है जिस जीन को स्टडी करके ये कंक्लूड किया गया कि आर्यंस जो हैं वो इनफैक्ट इंडो ईरानियन रीजन से माइग्रेट किया है उन्होंने इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, ठीक है। अब यहां पर बहुत इंपॉर्टेंट सवाल बनता है, कई बार बना है कि आर्य शब्द का मतलब क्या होता है। तो आर्य शब्द का जेनेरिक मतलब है नोबल, ठीक है। अब हमें नेक्स्ट चीज, ये तो है जेनेटिक रिसर्च, लेकिन जेनेटिक रिसर्च के अलावा ये लिंग्विस्टिक रिसर्च भी है, क्योंकि मैंने बोला ना लोग माइग्रेट करें हमें कैसे पता चला, हमें उनकी भाषा से पता चला। तो उनकी लैंग्वेजेस को जब हमने स्टडी किया तो हमें पता चला कि माइग्रेट किया है। उसके अलावा आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स में हमने जब हॉर्सेस को स्टडी किया, हॉर्सेस के रिमेन्स को स्टडी किया, उसके अलावा जब हमने देखिए ये है वो रीजन, ये है आपका ब्लैक सी और ये है आपका कैस्पियन सी और ये आपका कॉकस की पहाड़ियां, और कॉकस की पहाड़ियों से इन्होंने मूव किया है, ठीक है। तो यहां पर दो देखिए, this is, this is Middle East somewhere around 2000 BC से, 2000 बीसी से 1500 बीसी के आसपास का मिडल ईस्ट है ये, जिसमें आपको प्रोमिनेंट सिविलाइजेशंस मितानी की नजर आ रही है, नीचे बेबोलिन की, बेबीलोनिया की, इधर एलाम और इधर हाथी की। हाथी ये एक्चुअली हतीती है, ये पूरा इनको हतीतीज पढ़ा जाता है। तो देखिए जो अनातोलिया वाले रीजन है यहाँ पर हतीतीज हैं। तो जो हतीतीज है इन्होंने बताया, इनके अगर आप पुराने इंस्क्रिप्शंस देखें तो वहां पर मेंशन मिलता है कि नॉर्थ से पहाड़ियों से घोड़े लेकर उतरे कुछ ऐसे हॉर्समैन जिन्होंने हमारे ट्राइब्स को जो है वो तहस नहस कर दिया। वो बेसिकली स्टेपे के ये इंडो आर्यन लोग थे, ठीक है। इन, उसके अलावा मितानी पीपल ने भी सेम यही मेंशन किया है। देखिए यहां पर आपको ऋग्वेद में कैसाइट इंस्क्रिप्शंस में आर्यों के बारे में जानकारी मिलती है। उसके अलावा मितानी इंस्क्रिप्शंस में भी हमें आर्यों के बारे में जानकारी मिलती है, जिससे हमें पता चलता है कि there is a relation between the Aryans और Rigvedic people that were present at the same time in the Indian subcontinent and also present at the at these regions of Middle East, right? जिसमें मितानी और बेबीलोन को रिप्लेस करके यहां पर कैसाइट आएंगे। देखिए ये रहे कैसाइट्स, ठीक है। सो बेबीलोनिया को रिप्लेस करके कैसाइट्स आए यहां पर, और मितानी और कैसाइट्स शासकों में, शासकों के नाम में अश्व शब्द का इस्तेमाल जो है वो हमें बहुत देखने को मिला है, जिसमें अश्वा शब्द का मतलब होता है घोड़ा। उसके अलावा रथा, रथा शब्द का इस्तेमाल जो है वो हमें होते हुए नजर आया है। रथ का मतलब होता है मतलब चैरियट। सो यहां पर हमें आ-, संस्कृत भाषा के टर्म्स जो है वो नजर आ रहे हैं, बोथ मितानी और बेबीलोन को रिप्लेस करके जो कैसाइट यहां पर आए उनकी भाषा में। उसके अलावा ईरानियन, ईरानियन अवेस्ता कल्चर में तो हमें भर भर के रिजेम्बलेंस नजर आती है ऋग्वेद के साथ। तो देखिए ये कंक्लूजन निकालना बहुत दूर की बात नहीं है। और अगर आप लैंग्वेजेस को स्टडी करेंगे तो इन सारी लैंग्वेजेस का जो रूट है वो हमें ऊपर से आता हुआ नजर आएगा, इधर से, ठीक है। मैंने आपको बोला ना कि माइग्रेशन के क्या-क्या ट्रेंड हैं। देखिए ये आपका ब्लैक सी, ये आपका कैस्पियन सी, और ये आपके बीच में कॉकस के माउंटेन, ये आपके उराल माउंटेन, ये स्टेपे के मैदान। स्टेपे के जो मैदान है इधर से वेस्टवर्ड मूवमेंट हुआ, एक बार ईस्टवर्ड मूवमेंट हुआ, एक बार स्टेपे और ब्लैक सी के बीच से, और दूसरा अराल और, अ, मतलब अराल सी और कैस्पियन सी के बीच से। यहां पर आपका अनातोलिया का रीजन, नीचे आपका बेबीलोनिया का रीजन, इधर आपका ईरानियन रीजन, और ये है आपका मतलब इंडियन सब कॉन्टिनेंट। यहां से इंडियन सब कॉन्टिनेंट शुरू हो जाएगा।
ठीक है। तो ये जो अनातोलिया, हमें कैसे पता, देखिए यहां पर ना बहस ये है कि ऋग्वैदिक लोग भारत से निकलकर इस साइड गए, इसलिए हमें इन सब लोगों का नाम मिलता है। मतलब, अ, मितानी और जो कैसाइट जो इंस्क्रिप्शन है, इसीलिए हमें वहां पर संस्कृत टर्म्स देखने को मिलती हैं। एक एक्सप्लेनेशन ये भी मिली हमें देखने को। लेकिन जब हम लिंग्विस्टिक स्टडी को पढ़ते हैं ना, तो हमें पता चलता है कि नहीं, भाषा का डेवलपमेंट ऊपर से नीचे हो रहा है, यहां से इस डायरेक्शन में हो रहा है और इधर से इंडिया की तरफ हो रहा है। ये भाषा का डेवलपमेंट हमें देखने को मिल रहा है। तो हम, तो ये है वाइडली एक्सेप्टेड जो है वो कंक्लूजन कि ये जो सदर्न रशिया वाला रीजन है ना, यहां से हर डायरेक्शन में माइग्रेशन होगी, क्योंकि इधर होगी बहुत ठंड, तो कुछ वेस्ट की तरफ मूव कर गए यूरोप में, कुछ ईस्ट की तरफ मूव कर गए बीएमएसी वाले रीजन में, कुछ अराल माउंटेन और कैस्पियन सी के बीच से पार करते हुए ईरानियन प्लेट्यू में पहुंचे, और कुछ कैस्पियन और ब्लैक सी के बीच को पार करते हुए, कॉकस को पार करते हुए अनातोलिया वाले रीजन में पहुंचे यहाँ पर, ठीक है, अनातोलिया वाले रीजन में। और फिर इधर से उन्होंने मूव किया नीचे बेबीलोनिया, और फिर इधर से, इधर से फिर एक एक वेव में वो भारत आए हैं, एक साथ नहीं आए हैं भारत, क्योंकि वो ट्राइब्स में रहते थे। तो मान लीजिए कुछ लोग बीएमएसी से आए भारत में, ठीक है, जिनको खस कहा गया, ठीक है, कुछ लोग इंडो ईरानियन वाले रीजन से आए, कुछ लोग इधर से मूव करता है, तो वेव्स में कभी 150 लोग एक साथ आ रहे हैं, फिर 150 लोग एक साथ आ रहे हैं, तो ऐसे जो है वो रिपीटेटिव एपिसोड्स में जो है वो भारत पहुंचे हैं ये लोग। और जब वो भारत आकर इकट्ठा हो गया, भारत में कहाँ एंटर किया उन्होंने, देखिए इंडिया की सिचुएशन क्या थी। अब इंडिया में जब उन्होंने एंटर किया तो ये तो है हमारे हिमालय, यहाँ पर हिंदू कुश, सुलेमान की पहाड़ियां, बलूच के पठार, ठीक है, और फिर थोड़ा सा छोटा बनाता हूं ताकि समझ सकें आप। ये आपका हिमालय, ये आपके हिंदू, हिंदू कुश, सुलेमान, बलूच के पठार, यहाँ पर जो है वो हमारा पेनिनसुलर रीजन, ठीक है। सो ये जो गंगा यमुना का जो मैदान है, इसमें था घना जंगल, बहुत घना जंगल। और 2000 बीसी से 1500 बीसी के जो लोग हैं, ये किस मेटल का इस्तेमाल कर रहे हैं? ये कॉपर ब्रॉन्ज का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो कॉपर ब्रॉन्ज से आप इतने घने जंगल को नहीं काट सकते, ठीक है। और ये जो एरिया है ऊपर जो बच जाता है आपका हिंदू कुश की तराई और शिवालिक की तराई, तराई के क्षेत्र में जंगल थोड़ा कम घना, तो यहां पर तराई के क्षेत्र में जो है वो सबसे पहले ऋग्वैदिक लोगों ने बसना शुरू किया। तो हमें ऋग्वैदिक लोग सबसे पहले इन तराई के क्षेत्र में बसते हुए नजर आएंगे। आगे मैं आपको मैप में भी दिखाऊंगा, लेकिन पहुंचेंगे उनके ओरिजिन, उनके माइग्रेशन के पैटर्न, क्योंकि ये पॉलिटिकल हिस्ट्री का हिस्सा है। सारे कवर कराऊंगा, डरिए मत, पूरा कॉन्सेप्ट आपका जनरेट हो जाएगा। लेकिन अभी हमें सबसे पहले क्या पता चला कि जो आर्यन इन्वेजन थ्योरी है उसको भी खारिज कर दिया गया ना पूरी तरह, क्योंकि जो रिसेंट स्टडीज हैं वो ब्रॉडली बेस्ड हैं जेनेटिक्स पर, लिंग्विस्टिक स्टडी पर, आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स को ध्यान में रखा जा रहा है, हड्डियों को ध्यान में रखा जा रहा है, इंस्क्रिप्शंस को बाद में, क्योंकि इंस्क्रिप्शंस जो हैं वो हो सकता है कि पॉलिटिकली पॉलिटिकल जो है वो उसके पीछे कोई ना कोई कारण रहा हो, लेकिन जेनेटिक्स डोंट लाई, ठीक है। लिंग्विस्टिक्स को आप जो है वो बिल्कुल नहीं ठुकरा सकते, और लिंग्विस्टिक्स कहता है कि जो भाषा का डेवलपमेंट है वो इधर से हो रहा है, ठीक है, कॉकस वाले रीजन से आया और फिर इधर से फिर ईस्टवर्ड मूवमेंट हुई लैंग्वेज का डेवलपमेंट। क्योंकि देखिए बिल्कुल बेसिक ट्रेंड है, क्या बंगाल से नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर की तरफ भाषा डेवलप हुई है या नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से बंगाल की तरफ भाषा डेवलप हुई है? अगर आप भारत में भी लिंग्विस्टिक स्टडी करेंगे ना, सो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से बंगाल की तरफ भाषा, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर में बहुत हार्श अरबिक, ठीक है, और फिर अरबिक से उर्दू, ठीक है, फिर उर्दू से जो हरियाणा पंजाब में पंजाबी, फिर पंजाब के बाद हरियाणवी, फिर उसके बाद दिल्ली उत्तर प्रदेश में थोड़े से हिंदी, न्यूट्रल हिंदी के डायलेक्ट्स, और फिर धीरे धीरे जो है वो आपको ब्रिज भाषा, ठीक है, मगधी, मैथिली, इन सब भाषाओं में जो भाषाएं जो हैं वो आपको डेवलप होती हुई नजर आएंगी, और फाइनली बंगाली है। तो आप अगर लिंग्विस्टिक स्टडी भी करेंगे ना तो आप देखेंगे कि भारत में भाषा का डेवलपमेंट नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से बंगाल की तरफ है, चाहे वो संस्कृत भाषा का डेवलपमेंट ले लीजिए और संस्कृत के आधार पर हिंदी भाषा, क्योंकि इन सारी इन सारी लैंग्वेजेस में हिंदी या संस्कृत के अगर आप कोर अगर ढूंढेंगे तो नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से बंगाल की तरफ डेवलपमेंट आपको दिखता है, ना कि बंगाल से नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर की तरफ। एक थ्योरी ये भी है, लेकिन यहां पर काउंटर थ्योरी ये आती है कि नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से दोनों डायरेक्शन में हुआ है, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से ईरान की तरफ, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से बंगाल की तरफ। तो ये लिंग्विस्टिक अप्रोच में हम अभी नहीं फंसेंगे, लेकिन मैं केवल आपको एक ब्रॉड ब्रॉड मोटा मोटा जो है वो एक हिसाब बताना चाह रहा हूं, ताकि जीएस वन में और जो बच्चे ऑप्शनल के लिए फॉलो करना चाहते हैं उनकी थोड़ी सी आंखें खुलें कि हमें किस डेप्थ में जाकर पढ़ना पड़ता है, ठीक है। तो हमें लिंग्विस्टिक्स को जो है वो ध्यान में रखना पड़ता है, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट रहता है लिंग्विस्टिक्स, राइट। और जो मेरे स्टूडेंट्स अगर एंथ्रो फॉलो कर रहे हैं तो वो तो लिंग्विस्टिक्स को झुटला सकते ही नहीं, राइट। खैर, सो ये है Indo Aryan migration into India seventeen, seventeen fifty BC, right, Indo Aryan roots. तो वेव्स में आए, आप मान के चलिए 1700 के आसपास उन्होंने आना शुरू कर दिया था, जो कि जो ईरानियन रीजन में रहते थे वो सबसे पहले आए, ठीक है। जो अन्नातोलिया वाले रीजन में रहते थे वो थोड़ा बाद में आए होंगे, हो सकता है कि वो पूरी तरह पहुंचे भी नहीं। और जो बीएमएसी वाले रीजन में थे वो काशगीर के रास्ते एंटर कर रहे थे, ठीक है, वो ऊपर से एंटर कर रहे थे, इधर से। सो वेव्स में जो है वो भारत में एंट्री हुई है, और किस डायरेक्शन में देखिए, भारत में ये जो पूरा रीजन है गंगा यमुना वाला, ये तो घने जंगल थे, तो यहां पर तो वो सीधा एंटर कर ही नहीं सकते। तो वो लगभग 500 साल जब तक लोहे की खोज नहीं होगी, मैंने आपको बोला ना 1500 बीसी से 1000 बीसी से 600 बीसी।
ठीक है, यह है 1500 बीसी से 1000 बीसी ऋग्वैदिक पीरियड, और यह है 1000 बीसी से 600 बीसी लेटर वैदिक पीरियड। तो 1000 बीसी में ऐसा क्या हुआ कि यहां पर एज चेंज हो गई? तो वो हुआ क्या, लोहे की खोज। जैसे ही लोहा इंसान को अच्छे से इस्तेमाल करना आ गया ऋग्वैदिक लोगों को, उन्होंने फिर जंगल की कटाई करनी शुरू करी गंगा मैदान के, और फिर वो धीरे धीरे मूव कर गए कहां से, आर्यव्रत से। उन्होंने मतलब अब उन्होंने फिर ये गंग, गंगा वाले जो प्लेन्स है इसको आर्यव्रत बनाया। तो यहां पर ब्रह्मव्रत क्या है, आर्यव्रत क्या है, इन सब पॉइंट्स को आज हम समझने की कोशिश करेंगे। तो आई होप आपको सबसे पहले समझ आया होगा कि मितानी लोग कहाँ रहते हैं। तो ये मितानी लोग आप देख रहे हैं तो सीरिया वाले रीजन में या नॉर्दर्न बेबीलोनिया वाले रीजन में आप बोल सकते हैं, ठीक है। कैसाइट लोग कहाँ रह रहे हैं? सो कैसाइट लोग रह रहे हैं आपके बेबीलोनिया यानी कि इराक वाले रीजन में। यहाँ आपको दो नदियां नजर भी आ रही होंगी, यूफ्रेट्स एंड टिग्रिस, ठीक है। या सदर्न बेबीलोनिया वाले रीजन में सुमेरियंस को रिप्लेस करेंगे ना बाद में, मतलब क्या बोलते हैं इनको, कैसाइट्स। और उसके अलावा हेटाइट्स जो हैं वो आपको अनातोलिया वाले रीजन में नजर आएंगे। उसके अलावा और भी बहुत सारी ट्राइब्स यहाँ पर आसपास हैं। इलम है ईरान वाले रीजन में, ठीक है। इजिप्ट्स हैं नील नदी के अराउंड, इजिप्शियंस हैं। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर ग्रीक मतलब प्रोटो फॉर्म है ग्रीक्स की, देख लीजिए यहाँ पर डेवलप हो रही है। सो, अब देखते हैं बैकग्राउंड क्या है आर्यंस का। तो आई होप आपको अभी तक कॉन्सेप्ट समझ आएगा। कॉन्सेप्ट पर हमें बहुत ध्यान देना है। एक बार कॉन्सेप्ट तैयार हो गया ना, फिर उसके बाद हमें फिर फर्दर फैक्ट्स को इकट्ठा करना कोई बड़ी बात नहीं है। देखिए, बहुत सारे यूट्यूब चैनल, बहुत सारे ऑनलाइन टीचर्स, बहुत सारे फैक्ट्स। सो मेरा, मेरा जो है वो बहुत ज़्यादा जोर फैक्ट्स पर नहीं रहता। क्यों? क्योंकि बहुत सारे सोर्सेज हैं फैक्ट्स के, लेकिन कॉन्सेप्ट आपको, कॉन्सेप्ट आपको गिने चुने, आप उंगलियों पर गिन सकते हैं कि कितने टीचर्स कॉन्सेप्ट दे रहे हैं। और मेरी कोशिश है कि मैं उन टीचर्स में से रहूं, क्योंकि देखिए 75% क्वेश्चन कॉन्सेप्ट बेस्ड है। फैक्ट बेस्ड क्वेश्चंस पूछना, देखिए जो फैक्ट बेस्ड जो तैयारी करने का तरीका है ना, वो सबॉर्डिनेट एग्जाम्स में काम आता है। आप एसएससी का, बैंकिंग का पेपर दें, उसके अलावा अन्य राज्य लेवल के जो एग्जामिनेशंस होते हैं ना, उनमें फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आप एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज के लिए एग्जामिनेशन दे रहे हैं, भले ही वो राज्य का हो या, अ, मतलब यूनियन का, केंद्र का, वहां पर आपको कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन पूछा जाएगा, राइट। और कॉन्सेप्ट्स जो है वो आपको बहुत ध्यान से समझने होते हैं, राइट। तो मेरा ऐसा मानना है कि जैसे मैंने कहा ना कि उंगलियों पे गिन सकते हैं, और उनमें से मेरी कोशिश है कि मैं उन टीचरों में से रहूं, ठीक है। और दूसरी अप्रोच हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो है प्रीवियस ईयर। तो इन सारे पॉइंट्स में कहीं ना कहीं प्रीवियस ईयर में पूछे गए सवालों के जवाब हैं, वहीं से ही मैंने पॉइंट बनाए हैं। आगे देखिए, Aryans migrated to India in several episodes.
Through the north western mountain passes. North western mountain passes कौन कौन सी है, मैंने बहुत बार बता दी। खैबर, उसके अलावा गोमल, उसके अलावा बोलन। ये तीन इंपॉर्टेंट माउंटेन पासेस हैं और ये है कहां कहां पर, मैप में दिखा देता हूं मैं आपको। काबुल से अगर आप पेशावर एंटर कर रहे हैं तो खैबर दर्रा है, काबुल के रास्ते आप मुल्तान में एंटर कर रहे हैं तो बोलन दर्रा है, और अगर आप कंदाहर के रास्ते मकरान में एंटर करना चाहते हैं तो दर्रा है, यहां पर बोलन है, सॉरी, ऊपर काबुल के रास्ते मुल्तान में एंटर कर रहे हैं तो वहां पर है गोमल दर्रा। तो सबसे पहले खैबर, फिर गोमल और फिर बोलन। तो मैंने आपको ये बताया है पहले भी, right. The earliest life of Aryan seem to have been mainly pastoral, agriculture being a secondary occupation. देखिए बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गया, ऋग्वैदिक लोग और लेटर वैदिक लोगों में पहला डिफरेंस है कि ऋग्वैदिक people have pastoral economy, chiefly economy क्या है उनकी, पेस्टरल इकोनॉमी है, whereas later Vedic people have agricultural economy. क्यों? क्योंकि ऋग्वैदिक लोगों को, लोगों के पास जो हल था वो हल था किस तरह का, लकड़ी का या ज्यादा से ज्यादा ब्रॉन्ज का, तो वो हल ज्यादा डीप प्लाव नहीं कर पाता था, तो खेती जो है वो केवल जानवरों के चारा देने लायक या बिल्कुल गुजारा करने लायक खेती हो पाती थी, ठीक है। प्लस ऋग्वैदिक लोग बहुत ठंडे एरिया में रहते थे, वहां पर कुछ खास इतना उगता भी नहीं था, ठीक है ना। लेकिन लेटर वैदिक लोग गंगा के मैदान में आकर रहने लगे, उनको लोहा मिल गया, लोहे का प्लॉ बहुत गहरी जुताई करता है, बहुत स्टेबल क्रॉप लगती है, बहुत ज्यादा क्रॉप लगती है, तो इकॉनमी जो है वो उनकी क्या हो गई, एग्रीकल्चरल इकॉनमी हो गई। और उनका लाइफस्टाइल कैसा हो गया, सेडेंट्री लाइफस्टाइल हो गया, यानी एक जगह पर रहने लगे वो। जबकि ऋग्वैदिक लोग जो हैं वो क्या थे, घुमंतु या यावार आप कह सकते हैं, यानी कि वो नोमैडिक पीपल थे और उनकी इकॉनमी क्या थी, पेस्ट्रल इकॉनमी थी। बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। सो, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ऋग्वैदिक और लेटर वैदिक। देखिए यहां पर ना मैंने बोला ना वैदिक को हमने दो हिस्से में बांटा है, ऋग्वैदिक, लेटर वैदिक, और लेटर वैदिक और ऋग्वैदिक में दोनों में से अलग अलग पॉइंट निकलते आएंगे। तो इकॉनमी की बात करें तो पेस्ट्रल, दूसरी साइड एग्रीकल्चरल, ठीक है। सेटलमेंट की बात करें तो सेडेंट्री लाइफस्टाइल यानी विलेज बनाकर रहते हैं, और इधर नोमैडिक लोग हैं, ठीक है। एक जगह आते हैं, खेती करते हैं, वहां के सारे रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करते हैं, फिर दूसरी जगह जाना पड़ता है उन्हें। They initially settled in valleys of northwest and the plains of Punjab, ठीक है। नॉर्थ वेस्ट की वैलीज यानी कि हिंदू कुश का जो मतलब लोअर हिली एरिया है शिवालिक वाले रीजन में, और उसके नीचे जो पंजाब का प्लेन है वहां पर जो है उन्होंने रहना शुरू किया। देखिए ये है, ठीक है, ये हिंदू कुश है ऊपर, सो ये दिख रही है आपको, ये हिंदू कुश है, तो हिंदू कुश की तराई, ये शिवालिक है, हिमालयन रेंज है, तो इसकी तराई। तो यहां पर इन्होंने इतने एरिया में रहना शुरू किया जहां जहां पर वो थोड़ा सा खेती करने योग्य जो है वो भूमि उनको मिली। क्यों? क्योंकि उसके आगे पंजाब वाले रीजन में घने जंगल हैं और उस तरह के टूल्स उनके पास नहीं थे और इतनी उनकी पॉपुलेशन भी नहीं थी कितनी दूर तक उन्हें फैलना पड़े। और वो आए कहाँ से? वो इंडो ईरानियन रीजन से, ठीक है। खैर यहाँ पर आप थोड़ा सा मैं आपको ऋग्वैदिक ट्राइब्स हैं इधर, और ऋग्वैदिक ट्राइब्स को थोड़ा जूम इन करके दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पर, अ, आपको कौन-कौन सी ऋग्वैदिक ट्राइब देखने को मिल रही है। भलना, ठीक है, उसके अलावा अन्नू, भारता, यादु, पुरु, ध्रुयु, गंधारी, अलीना, पख्ता, ठीक है। और फिर ये जो रीजन है इसको बोला जाता है बल्ख, ठीक है, या बहलिका, राइट। इस बहलिका वर्ड का मतलब बाहर का, तो बहलिका वर्ड से बल्ख बना है और इसीलिए जो नॉर्थ, जो मतलब इंडिया के जो नॉर्थ में या जो सेंट्रल एशियाटिक रीजन है, यहाँ पर इन कंट्रीज को बल्ख कंट्रीज, और यहाँ पर एक रीजन प्रॉपर जो है वो बल्ख रीजन भी हमें देखने को मिलता है अफगानिस्तान वाले रीजन में, ठीक है। तो ये बल्ख बेसिकली बहलिका वर्ड से निकला है और बहलिका का मतलब होता है बाहर। सो ऋग्वैदिक लोगों के सेटलमेंट के बाहर का जो एरिया था that was बहलिक, बल्ख, राइट। उसके अलावा यहां पर इंपॉर्टेंट नदियां मैं आगे आपको रिवर्स के बारे में भी बताऊंगा। खैर देखिए, later they moved into Indo Gangetic plains. कब? लेटर वैदिक पीरियड में, जब उनको लोहे की खोज हो गई और वो जंगलों को काट सके तो इंडो गैंगेटिक प्लेन में उन्होंने एंटर किया। They led a nomadic life and moved in search for pasture. बहुत इंपॉर्टेंट, लाइफस्टाइल कैसा है? नोमैडिक है। क्या ढूंढते हैं? पास्चर ढूंढते हैं, यानी कि चीफ ऑक्यूपेशन क्या है उनकी? पेस्टरल इकॉनमी है, ठीक है। अगर पेस्टरल इकॉनमी है तो उनके जो जानवर हैं वो उनके लिए जान से प्यारे थे। तो यहां पर उनकी जो धन है उसको गौधन के नाम से जाना जाता है, राइट। जो उनकी प्रॉपर्टी है, जो उनका ट्रेजर है वो क्या है? उनका गौधन है। तो किसी भी क्लैन का, किसी भी क्लैन का शौर्य है उसका गौधन है कि उसके पास कितना कितने सारे कैटल्स हैं। गौधन does, does, uh, does not only stand for the number of cows. गौधन का मतलब है कैटल इन होल कितने हैं, कितने घोड़े, कितने भेड़ बकरी, सब मिलाकर कितना है। That was termed as गौधन। और गौधन जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट ट्रेजर था ऋग्वैदिक लोगों का। क्यों? क्योंकि उनकी इकोनॉमी थी पेस्चरल, ठीक है। और ये है देखिए ऋग्वैदिक लोगों का रहने का स्थान। तो सबसे पहले सो इस रीजन को कुछ इस इतिहासकारों ने इस रीजन को आर्यव्रत कह दिया है, कुछ इतिहासकारों ने इस रीजन को ब्रह्मव्रत कहा है, ठीक है।
और अगर ये आर्यव्रत है, देखिए ध्यान से सुनिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, अगर ये आर्यव्रत है तो जहां से, यानी कि जिस इंडो ईरानियन रीजन से आर्यन लोग आए हैं उस रीजन को ब्रह्मवर्त कहा जा सकता है। और अगर आप इस रीजन को ब्रह्मवर्त कहेंगे तो इसके बाद जो गैंगेटिक प्लेन्स में एंटर किया उन्होंने, तो उस रीजन को आप कहेंगे आर्यव्रत। तो ये हिस्टोरियंस के बीच में कंफ्यूजन है कि ब्रह्मव्रत इंडो ईरानियन वाला रीजन था, क्योंकि देखिए जो इतिहासकार आर्यन इन्वेजन थ्योरी को मानते हैं वो मानते हैं जो इंडो ईरानियन या थोड़ा सा बाहर का region, not, not exactly Indo Iranian, लेकिन थोड़ा सा ये वाला जो बल्क वाला रीजन है, दिस वाज ब्रह्मव्रत। और फिर उसके बाद जब वो इंडियन सबकॉन्टिनेंट में एंटर किए, फिर उन्होंने यानी कि नॉर्दर्न या नॉर्थ वेस्टर्न इंडिया पार्ट को जोड़ दें तो दैट इज आर्यव्रत, ठीक है। फिर उसके बाद उन्होंने जो है वो गंगेटिक प्लेन में, प्लेन में एंटर किया। लेकिन जो सेकंड सेट ऑफ हिस्टोरियंस है जो ये मानते हैं कि आर्यन इन्वेजन थ्योरी नहीं है, the Aryan people were native to north eastern region of India, वो कहते हैं कि दिस इज ब्रह्मव्रत, और फिर उसके बाद जो गंगा वाले रीजन में एंटर किया उन्होंने दैट इज आर्यव्रत। तो ये थोड़ी सी कंफ्यूजन है ब्रह्मव्रत और आर्यव्रत में, जो आगे मैं आपकी क्लियर करूंगा, ठीक है। देखिए यहाँ पर लेटर माइग्रेशन आपको नजर आ रहा है 1200 से 600 बीसी तक हर डायरेक्शन में सिंधु नदी के साथ माइग्रेशन हुआ, ठीक है। उसके अलावा रेगिस्तान को पार करके, राइट, यहाँ पर गुजरात वाले एरिया में मूव किया गया, इधर बुंदेलखंड वाले रीजन में मूव किया गया, और गंगा के मैदान के साथ तो आगे मूव किया ही गया है, राइट। आगे बढ़ते हैं। By 6th century BCE, they occupied whole of North India, which came to be known as Aryavrat. 6th century BCE तक पूरे नॉर्थ इंडिया को ऑक्यूपाई कर दिया। दैट मीन्स पूरा गैंगेटिक प्लेन 6th सेंचुरी BCE तक, यानी इस पूरे रीजन को कंट्रोल कर लिया, और इसे कहा गया फिर आर्यव्रत, यानी जहां पर आर्य रहते हैं, जो आर्य का राष्ट्र है, right. The period between 1500 BC to 600 BC may be divided into two broad categories, as I already have done. The early Vedic period और Rig Vedic period, जो कि 1500 से 1000 BC, later Vedic period that is 1000 से 600 BC। तो ये दो इंपॉर्टेंट पॉइंट आ गए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सो, ये है देखिए आपका आर्यव्रत, राइट। 600 BC के आसपास या 1500 से 1500 से 600 तक ये पूरा रीजन जो है वो ऋग्वैदिक लोगों ने अपने कंट्रोल में लाया और इसे कहा गया आर्यव्रत। और यहां पर इनकी जो ट्राइब्स हैं, बहुत इंपॉर्टेंट मैप है ये, और ये सारे मैप आपको कहां मिलेंगे? Chauhan underscore sir underscore history, ये कोने में लिखा है ना, Chauhan underscore sir underscore history is my Telegram channel, जहां से आपको ये सारे पीडीएफ्स मिल जाएंगे। और एक बार फिर मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा, इन वीडियोस को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें, और आपका जो भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है जहां पर भी आप एक्टिव हैं वहां पर आप डेफिनेटली शेयर करें। और अगर आप कोई भी Subscription प्लान ले रहे हैं Unacademy का, so Chauhan underscore sir underscore history ये कोने में लिखा है, इस कोड का इस्तेमाल करें और आपको 10% का डिस्काउंट तो मिलेगा ही। सबसे इंपॉर्टेंट बात रहेगी आप सपोर्ट करेंगे अपने चौहान सर को, ठीक है। अब यहां पर देखिए ध्यान से, हिमालय के लिए वर्ड यूज हुआ है हिमवत, ठीक है। यहां पर देखिए मैं आपको जूम करके दिखाता हूं।
हिमवंत जो है वो देखिए हिमालय के लिए वर्ड यूज हो रहा है। उसके अलावा ट्राइब्स देख, देखते चलिए यहाँ पर, बिल्कुल नॉर्थ वेस्ट में आपको वरुणु ट्राइब्स और उसके अलावा बाहर आपको कंबोज ट्राइब्स, फिर गंधारी ट्राइब्स, वितासा, असिकनी, सॉरी ये रिवर्स हैं, वितासा, असिकनी, पुरुषनी, शुतुद्री, सिंधु, ये रिवर्स हैं। आगे मैं हम इनके असली नाम भी बताऊंगा आपको। उसके अलावा ये ट्राइब्स देखिए यहाँ पर मदरा, बहिका, बहिका यानी कि बाहर है, राइट। बहिका वैसे इस रीजन को भी कहा गया है बहिका, लेकिन यहां के लोगों के लिए तो फिर ये बहिका हो गया ना। जब वैदिक, ऋग्वैदिक लोग यहां रह रहे थे तो इनके लिए बहिका ये था, लेकिन लेटर वैदिक लोगों के लिए बहिका फिर ये मतलब सिंधु वाला रीजन हो गया। उसके अलावा बड़ी ट्राइब देखिए, बड़े क्लैंस हैं, कुरु, पंचाल, कोसला, विदेहा, ये आपके इक्ष्वाकु कुल हैं, ठीक है, जो सूर्यवंश है। आगे बताऊंगा क्या है ये। उसके अलावा अन्य बहुत सारे हैं आपको, मत्स्या, कुंती, शापला, बनास, किकाता, विदर्भा, बहुत सारे, मगध, अंग, काशी, ये धीरे धीरे आगे मैं आपको बताऊंगा क्या है ये, ठीक है, कौन से जन हैं, कौन से जनपद हैं, कौन सा महाजनपद में डेवलप हुआ, राइट। सो ये जन क्या है, जनपद क्या है, महाजनपद क्या है, तो ये इनमें डिफरेंसेस इवेंचुअली क्लियर हो जाएगा। This is that, this is that political history में चेंज है ना, एम्पायर के नाम चेंज हो रहे हैं ना, that is the change in political history. आगे बढ़ते हैं। सो ये है देखिए Aryavrat. So this was Aryavrat, और ये आर्यव्रत के अंडर जो है वो अन्य ट्राइब्स। बहुत डिटेल में मैप आपको मिल जाएगा। ये, ये मैप आपको कहां मिलेगा? मेरे Telegram Channel को पूरी पीडीएफ डाउनलोड करेंगे, उसमें ये मैप आपको मिल जाएगा, जिसमें आप डिटेल में स्टडी करेंगे कि कौन सी ट्राइब क्या है। यहां पर देखिए बहिका, कुरु कहां पर है, मत्स्य कहां पर, पंचाल कहां पर, कोसल कहां पर, और साथ ही साथ यहां पर माइग्रेशन का ट्रेंड भी देखिए देखने को मिल रहा है आपको। जूम करके दिखाता हूं मैं आपको। 700 बीसी के बाद जो है वो, सो 700 बीसी तक वेस्टर्न यूपी वाले रीजन में, और फिर उसके बाद 700 बीसी से 600 बीसी वाले पीरियड में ईस्टर्न यूपी वाले रीजन में जाने की जो है वो मतलब गए हैं कौन, वैदिक लोग, लेटर वैदिक लोग। सो ये लेटर वैदिक पीरियड जब मैं आपको डिटेल में बताऊंगा तो वहां पर भी समझाऊंगा इसमें आपको। अभी मैं केवल आपको बेसिक बैकग्राउंड दे रहा हूं, अभी केवल इंट्रोडक्शन दे रहा हूं, अभी कोर तक तो हम एंटर नहीं कर रहे हैं अभी, अभी तो बिल्कुल बेसिक चीजें बता रहा हूं मैं आपको, ठीक है। ये मैप बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान से स्टडी कीजिएगा। Now this is that grey ware pottery. मैंने बताया ना कि grey ware pottery is the characteristic of Rigvedic as well as later Vedic period की एक, और खास तौर पे ऋग्वैदिक पीरियड की एक इंपॉर्टेंट कैरेक्टरिस्टिक रही है ग्रे वेयर पॉटरी, यानी कि पॉटरी का कलर कैसा है, ग्रे है। सो आर्यन लोग अपने साथ ग्रे वेयर पॉटरी लेकर आए, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट।
जबकि whereas Indus valley civilization की पॉटरी कैसी थी, red ware over red ware के ऊपर जो है वो ब्लैक कलर से मोटिव्स बने होते। तो ग्रे वेयर पॉटरी देखिए कहां पर, ऋग्वैदिक पेंटेड ग्रे वेयर कहां पर देखने को मिली है हमें, तो ये पूरा का पूरा देखिए ये पंजाब, हरियाणा, दिल्ली दोआब वाला एरिया यहां से देखने को मिल रहा है, ठीक है। और फिर इधर से धीरे धीरे ईस्ट की तरफ मूवमेंट है और एज वेल एज रिवर के साथ साथ मूव कर रहे हैं, सिंध वाले रीजन में भी, मतलब ये मुल्तान वाला रीजन है यहाँ पर, तो यहाँ पर हमें पेंटेड ग्रेवेयर देखने को मिली है। इसका इसी मैप को मैं डिटेल में समझाऊंगा जब मैं आप कल्चर वाला पार्ट करवाऊंगा, वहां पर जब पॉटरी समझा रहा हूं तो ग्रेवेयर पॉटरीज की जब हम बात करेंगे तो हम लेकर आएंगे इस मैप को, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, ओरिजिनल होम ऑफ आर्यंस। अब हम बात करते हैं हमारे मेन बातों पर, मेन मुद्दे जिन पर सवाल बनता है। अभी तक हमने बैकग्राउंड देखा कि आर्यन कौन है, कहां से आए, किधर को मूव करे, ठीक है। ये जो मैप्स मैंने आपको दिखाए, इन्हीं मैप्स को आगे एलोबरेशन में भी समझाना है मुझे, राइट, मत घबराइए। तो सबसे पहला पॉइंट आता है ओरिजिन। ओरिजिन कहां से आर्यंस का? So different scholars have identified different regions as original home of Aryans. Some historians are of the view that the original home of Aryans was Central Asia. According to Bal Gangadhar Tilak, Aryans originally inhabited Siberia but migrated from Siberia in search of green pasture. Other historians are of the view that their original home was in southern Russia near the Caspian Sea or in southern Europe in Austria and Hungary. तो यहां देखिए तीन थ्योरी आ गई, एक सेंट्रल एशिया, एक साइबेरिया, एक सदर्न रशिया। ये तीन थ्योरी है आर्यन के ओरिजिन की, ठीक है। सेंट्रल एशिया कहां पर, देखिए ये है साइबेरिया वाला रीजन, ठीक है, this region is Siberia. So Bal Gangadhar Tilak क्या कहते हैं कि साइबेरिया वाले रीजन से मूव किया उन्होंने पाश्चर की तलाश में वेस्ट की तरफ, और फिर वो इवेंचुअली मतलब वेस्ट की तरफ मूव किया कहां पर, लोअर या सदर्न अराल यानी स्टेपे के मैदान वाले रीजन में या बीएमएसी वाले रीजन में। यहां से फिर उन्होंने मूव करना शुरू किया। ये देखिए, ये मैंने आपको बताया ना, कैस्पियन सी और अराल सी के बीच से मूव किया तो पहुंचे ईरानियन प्लेट्यू, ठीक है। ये, ये है आपका स्टेपे के मैदान। सो यहां से मूव किया उन्होंने, कॉकस माउंटेन्स को पार किया तो अनातोलिया, और फिर इधर से ये दोनों कल्चर जो हैं वो इवेंचुअली मूव किए हैं कहां पर, इंडिया में, वेव्स में, that is the Indo Iranian मतलब migration towards Indian subcontinent, that is the Aryan invasion, ठीक है। तो ये बेसिकली इस एक मैप में मैंने थोड़ा सा आर्यन के टोटल इन्वेजन को या आर्यन के टोटल मूवमेंट को समझाने की कोशिश करी है। लेकिन अलग अलग थ्योरीज क्या बोलती हैं, बाल गंगाधर तिलक क्या कहते हैं कि साइबेरियन रीजन में थे वो, यहां से उन्होंने वेस्टवर्ड मूवमेंट किया और फिर उन्होंने वापस साउथ ईस्ट में मूवमेंट करी, ठीक है। उसके अलावा नेक्स्ट थ्योरी क्या बोलती है कि वो रहते थे सेंट्रल एशियाटिक रीजन में। So this is Aral Sea के आसपास का रीजन जो है वो सेंट्रल एशियाटिक है, यानी बीएमएसी, क्योंकि बीएमएसी में हमें एविडेंसेस देखने को मिले, जो बैक्ट्रिया मार्जियाना आर्कियोलॉजिकल कॉम्प्लेक्स है सेंट्रल एशियाटिक रीजन, यहां से उन्होंने मूव किया भारत की तरफ एज वेल एज कॉकस वाले रीजन से भी, और फिर वो नीचे आए, ठीक है। लेकिन जो सबसे ज्यादा वाइडली एक्सेप्टेड थ्योरी है वो है सदर्न रशिया वाली, कि सदर्न रशिया से उन्होंने कैस्पियन और अराल सी के बीच से ईरानियन प्लेट्यू में मूव किया, कैस्पियन और ब्लैक सी के बीच से कॉकस वाले रीजन को पास पार करते हुए ईरानियन प्लेट्यू में मूव किया, और फिर ईरानियन प्लेट्यू से वो इवेंचुअली वेव्स में भारत पहुँचे हैं, राइट। और भारत में भी कहां पहुँचे? पहले नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से, और फिर नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर से उन्होंने एंटर किया कहां पर? मेनलैंड इंडियन सबकॉन्टिनेंट में। तो this was the widely accepted Aryan invasion theory, right. Aryan invasion theory नहीं है एज सच ये, क्योंकि आर्यन इन्वेजन थ्योरी जो है वो थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक है, उसको मतलब वो अंग्रेजों ने उसको तूल पकड़ाई ताकि भारत में जो है वो थोड़ा सा पॉलिटिकल उठापटक मचे। लेकिन ये जो थ्योरी है ये जेनेटिक्स पर बेस्ड है, लिंग्विस्टिक्स पर बेस्ड है, आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स पर बेस्ड है, और कुछ जो है वो श्राउड्स लिए गए हैं लिटरेरी सोर्सेज से। और यही आर्यन लोग जो है वो ईस्टवर्ड मूवमेंट किया उन्होंने, ऑस्ट्रिया, हंगरी और बल्कान वाले रीजन तक भी पहुँचे, ठीक है। और इनफैक्ट इन्होंने ऊपर भी मतलब यूरोप में स्कैंडिनेवियन वाले रीजन तक भी यहीं से ही मूव किया लोगों ने, ठीक है। सो, ये आ गई आपकी तीन तरह की थ्योरीज। सदर्न रशिया वाली थ्योरी जो है वो वाइडली एक्सेप्टेड है। From these regions they migrated to other European countries and afterwards to India and Persia, है ना। अदर यूरोपियन रीजन में भी गए वो, पर्शिया वाले रीजन से फिर वो इंडिया में एंटर किए फाइनली। इसीलिए, और ये हमें कैसे पता है कि, कि सदर्न रशिया से ही मूवमेंट नीचे की तरफ हुआ है, यानी कि फ्लो ऑफ माइग्रेशन जो है वो इसी डायरेक्शन में है, तो वो हमने लिंग्विस्टिक्स के आधार पर हमने देखा कि भाषा का डेवलपमेंट जो है वो इधर से इधर, यानी कि, अ, कॉकस वाले रीजन से इंडियन सबकॉन्टिनेंट की तरफ और बंगाल तक, ठीक है। भाषा का डेवलपमेंट ऐसे हो रहा है। कौन सी भाषा? जो इंडो यूरोपियन लैंग्वेजेस है, जो इंडो यूरोपियन लैंग्वेजेस दूसरी साइड यहां पर यूरोप में गए वो, ठीक है। सो स्कैंडिनेवियन, स्कैंडिनेविया के साइड जो मूव किया उन्होंने, या जो उन्होंने, अ, मतलब लैटिन वाले रीजन में, नॉट, अ, नॉट एग्जैक्टली लैटिन, लेकिन बल्कान से इटालियन वाले रीजन में जो मूव किया, तो इधर जो लैंग्वेज का डेवलपमेंट हमें धीरे धीरे होता हुआ नजर आया, तो वहां से हमने अंदाजा लगाया कि ये शुरुआत कहां से हुई है, तो ये कॉकस वाले रीजन से हुई है शुरुआत, नहीं कॉकस के ऊपर जो सदर्न, अ, यूरो, सदर्न रशियन वाला रीजन है, यानी कि जो स्टेपे के मैदान है वहां से, ठीक है। The theory of southern Russia is more probable and widely accepted by the historians. तो आप ध्यान रखेंगे सबसे वाइडली एक्सेप्टेड थ्योरी क्या है, the theory of southern Russia. अब देखिए यहां पर आप बोलते हैं जो इंडियन हिस्टोरियंस हैं वो क्या कहते हैं कि नहीं, सबसे पहले इंसान यहीं पर बना, इंडिया में ही बना, और फिर इंडिया से बाहर माइग्रेट किया है। तो जब आप लिंग्विस्टिक्स स्टडी को देखते हैं, जेनेटिक स्टडी को देखते हैं, तो ये क्लेम ना थोड़ा सा फॉल्टी नजर आता है, क्योंकि जेनेटिक्स जो है वो नहीं झूठ बोल पाएगा, है ना। आप जेनेटिक्स में मतलब चाह कर भी जो है वो फॉल्ट निकल सकता है, ऐसी बात नहीं है, लेकिन अभी तक समझ रहे हैं, दो थ्योरी है ना, और ये खास बात है ह्यूमैनिटीज़ की, और नॉट जस्ट ह्यूमैनिटीज़ लेकिन ये फिजिकल साइंसेज पर भी लग जाता है ये फंडा कि केवल प्रेजेंट टाइम में जो मतलब जो थ्योरी सबसे ज़्यादा वाइडली एक्सेप्टेड है वही लागू होती है। हो सकता है कि भविष्य में कुछ नया, नई टेक्नोलॉजी आ जाए, कुछ नया जो है वो डिस्कवरी हो जाए, उससे जो है वो कोर्स ऑफ हिस्ट्री चेंज हो जाए। इसीलिए वाइडली एक्सेप्टेड वर्ड इस्तेमाल किया गया। सो वाइडली एक्सेप्टेड थ्योरी क्या है, क्योंकि चाइनीज लोग बोलते हैं कि हमारे यहाँ से हुआ है, ठीक है, चाइना के लोग हैं ना वो बोलते हैं कि हमारे यहाँ से डेवलप हुआ है सब कुछ, ये तुम्हारा कुछ नहीं था, ठीक है। तो खैर आगे देखिए, from there any Aryans move to different part of, from there the Aryans move to different part of Asia and Europe. कहाँ से? जो सदर्न रशिया वाला रीजन है। They entered India in about 1500 BC and came to be known as Indo Aryans. ठीक है, भारत में उन्होंने एंटर किया कहाँ से? देखिए भारत में वो हिंदू कुश वाले रीजन से एंटर कर रहे हैं, और इधर जो है वो मतलब ये दो इंपॉर्टेंट दर्रे हैं ना, क्योंकि यहाँ पर कौन सा है, यहाँ पर बोलन है और इधर खैबर है, तो बोलन और खैबर से मूवमेंट यहाँ पर मैप में दिखाई गई है। खैर, they spoke Indo Aryan language that is Sanskrit. So यहाँ पर जो है वो ये है लिंग्विस्टिक बेस। संस्कृत का डेवलपमेंट जब आप इधर से रिवाइंड करना शुरू करते हैं ना, तो आप देखेंगे कि ईरान में और ऋग्वैदिक लोग जहां पर रहते थे, यहाँ पर दोनों में संस्कृत टर्म्स का इस्तेमाल हो रहा है। ठीक है, जो ऋग्वेद है, ऋग्वैदिक लोगों का लिटरेचर, और जो इस समय के ईरानियन सिमिलर कंटेम्प्रेरी जो ईरानियन लोग हैं उनकी जो जेंड अवेस्ता है, ठीक है, उसमें जो टर्म्स इस्तेमाल गई है उसमें हाईली सिमिलरिटी देखने को मिल रही है। फिर आप वापस घूमेंगे, पीछे जाएंगे, तो यहाँ पर मितानी एज वेल एज जो कैसाइट हैं, इनमें आपको टर्म्स देखने को मिलेंगी किसकी, आर्यंस की। फिर आप और पीछे जाएंगे तो अश्व शब्द का एक मतलब अपभ्रंश सा रूप आपको यहाँ से भी देखने को, इधर भी देखने को मिलेगा सदर्न यूरोपियन रीजन में। सो दैट मीन्स कहीं ना कहीं भाषा जो है वो सदर्न, सदर्न नॉट यूरोपियन लेकिन सदर्न रशिया से जो है वो फिर डेवलप होती हुई पहुंची है भारत तक। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। तो अब आर्यंस भारत आए, भारत आकर आर्यंस ने क्या किया? The Aryans defeated Dravidians and other inhabitants and pushed them down towards South India. देखिए आर्यंस जैसे ही भारत आया, भारत में पहुंचे तो भारत में भारत के नेटिव द्रविडियंस रह रहे थे, ठीक है, प्रोटो एस्ट्रोलॉइड रह रहे थे, कुछ मैंगलॉइड ट्राइब्स भी रह रही थी, क्योंकि देखिए ये है मैंगलॉइड रीजन। ये जो मैंगलॉइड लोग हैं ये पहुंचे हैं भारत में, और जो तिब्बत वाला रीजन है यहां से उन्होंने एंटर किया इंडिया में। सो मैंगलॉइड ट्राइब्स भी रह रही हैं भारत में, और जो प्रोटो एस्ट्रोलॉइड हैं और उसके अलावा जो द्रविडियंस हैं वो सब तो भारत में रह रहे हैं। नेग्रीटो ट्राइब्स भी, या नेग्रीटो जो है वो रेस, वो भी भारत में रह रहा है, जो अफ्रीका से माइग्रेट करके आता है। ठीक है, जो अफ्रीका से माइग्रेट करके भारत पहुंचता है वो नेग्रीटो ट्राइब्स भी रह रही हैं भारत में, दक्षिण भारत में।
सो, कई तरह की रेसेस भारत में नेटिव थी, कई तरह की रेसेस भारत में माइग्रेट करके आ रही थी। उनमें से आर्यंस ने जब माइग्रेट किया तो वो अपने साथ संस्कृति लेकर आए, ठीक है। क्या संस्कृति लेकर आए? वो अपने साथ वेल, वो वेल इक्विप्ड थे, उनके पास बेटर चैरियट्स थे, बेटर जो है वो ट्रांसपोर्टेशन का साधन था, उनका एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो बेटर था, ठीक है। तो इवेंचुअली उन्होंने क्या किया, उन्होंने नेटिव्स को पुश किया। तो देखिए पुश करने का तरीका क्या होता है, आर्यंस जो है वो कहां पर आकर रह रहे हैं? आर्यंस जो है वो रिवर बेसिन में या लोअर हिली रीजन में आकर रह रहे हैं। प्लेन में रहने में, प्लेन में रहकर कोई खुश नहीं है, क्योंकि प्लेन में जंगल जो है वो बहुत घना है और प्लेन में जंगली जानवर आपको जीने नहीं देंगे। वहां पर पास्चर आपको ठीक से अवेलेबल नहीं होगा। पास्चर आपको दबी दबी पहाड़ियां हैं, वहीं पर ही जो है वो ठीक ठाक चरागाह यानी पास्चर लैंड मिल जाएगा। सो दैट मीन्स आर्यंस ने नेटिव्स को अपर पहाड़ी रीजन में धकेला। So that is true for, अगर आप जम्मू कश्मीर के हैं वहां का इतिहास पढ़ेंगे तो वहां पर आपको एक ट्रेंड देखने को मिलेगा। अगर आप हिमाचल से हैं यहाँ का इतिहास पढ़ेंगे तो यहाँ पर आपको ट्रेंड देखने को मिलेगा। अगर आप उत्तराखंड से हैं तो उत्तराखंड के इतिहास को पढ़ेंगे तो वहां पर भी आपको यही ट्रेंड पढ़ने को मिलेगा कि जब बाहर से कोई भी ट्राइब आ रही है तो वो नेटिव्स को अपर हिली रीजन में पुश कर रही है, ठीक है, जो कि हुआ भी। सो जो द्रविडियंस थे उनके लिए वर्ड जो इस्तेमाल किया गया आर्यंस द्वारा वो है दासा या दस्यु, ठीक है, जिसका मतलब अभी गुलाम नहीं था, लेकिन इवेंचुअली दास वर्ड का मतलब जो है वो स्लेव का सिनोनिमस बन गया, ठीक है। लेकिन स्लेव, स्लेव सेंस में दासा या दस्यु आर्यंस ने नहीं कहा था, आर्यंस ने दास या दस्यु कहा था अपने से लोअर रैंक के सेंस में कि तुम्हारी रैंक जो है वो हमसे लोअर है, किस आधार पर? क्योंकि तुम्हारी जो स्किन है उसका टोन जो है वो डार्क है, राइट। क्योंकि जो नेटिव है इंडिया के, टेम्परेट रीजन है इंडिया का, तो ऑब्वियसली इंडिया के जो लोग हैं वो रंग उनको गाढ़ा रहा होगा, और आर्यन लोग जो है वो मतलब बहुत ठंडे रीजन से आ रहे हैं तो ऑब्वियसली वो कोकेशियन रहे होंगे, तो कोकेशियन यानी कि श्वेत वर्णी रहे होंगे। तो श्वेत वर्णी थे वो, यानी कि वाइट्स थे वो, मतलब नॉट एग्जैक्टली वाइट ऑफ, मतलब आप कहेंगे कि यूरोपियन वाला वाइट नहीं, लेकिन जो ब्रुनेट वाला वाइट होता है, जो कोकेशियन होता है, यानी कि जो टर्की या नतोलिया में प्रेजेंट में जो जॉर्जिया में रह रहे हैं लोग, उनका जो स्किन टोन है ना ब्राइट है वो, लेकिन वो एग्जैक्टली गोरा नहीं है, ब्लॉन्ड नहीं है उनके हेयर, बाल उनके जो है वो काले ही हैं, आंखें उनकी भूरी ही हैं, ठीक है, भूरी या काली, ठीक है। लेकिन कुछ एक कैरेक्टरिस्टिक्स है उनके, जैसे कि मैंने आपको बताया ना, पॉइंटेड नोज, इस तरह की पॉइंटेड नोजेज, और उसके अलावा पॉइंटेड कान, शार्प जो है वो जॉलाइंस, ये सब जो है वो आर्यन एक मतलब मुखमंडल की कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, राइट। उसके अलावा जो नेटिव्स हैं उनकी प्लेन फेसेस, उनकी चपटी गोल नाकें, ठीक है, ये द्रविडियंस, और छोटे उनके स्टैचर। आर्यंस लोग लंबे चौड़े, थोड़े से लंबे चौड़े क्योंकि ठंडे एरिया से आते हैं और भारत में थोड़ा गर्म एरिया, तो थोड़े से उनके स्टैचर भी छोटे और उनकी नाक भी गोल और थोड़ा सा स्टैचर भी छोटा, तो द्रविडियंस को बहुत आसानी से उन्होंने नेटिव इंडियंस को जो है वो सब्जुगेट कर लिया। क्यों? पहली बात तो कदकाठी में थोड़े लंबे चौड़े थे, रंग जो है वो उनके गोरे थे, लेकिन रंग का सब्जुगेट करने में क्या मतलब, अ, रोल रहा वो तो बाद की बात है, लेकिन उनका लंबा चौड़ा शरीर और वेल इक्विप्ड घोड़े लेकर आए अपने साथ, चैरियट्स लेकर आए, रथ लेकर आए, जिनके दम पर उन्होंने बहुत आसानी से नेटिव पॉपुलेशंस को खदेड़ दिया। ठीक है, बेटर हथियार लेकर आए, बेटर आर्मर्स लेकर आए, उनके पास प्रॉपर कोट्स एंड आर्मर्स थे, ठीक है, जिसके दम पर उन्होंने जीत लिया बहुत आसानी से, रीजन्स छुड़वा लिया बेसिकली, क्योंकि परमानेंट लैंड का कॉन्सेप्ट तो ऋग्वैदिक लोगों का भी नहीं था, वो किसी लैंड को परमानेंट नहीं रखते थे, अपनी खुद की संपत्ति वाला सीन नहीं था उस समय। ठीक है, संपत्ति वाला सीन तब हुआ है जब सेडेंट्री लाइफस्टाइल डेवलप हुआ, और सेडेंट्री लाइफस्टाइल कब डेवलप हुआ है? लोहे की खोज से पहले, अ, लोहे की खोज के बाद, यानी कि 1000 बीसी के बाद, राइट। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, the Aryans describes enemies as panis and dasas. देखिए नेक्स्ट चीज, पानी या बणी या बणिया, बहुत इंपॉर्टेंट। ठीक है, अब मैं किसी एक पर्टिकुलर जो है वो सोसाइटी के सेक्ट को टारगेट नहीं कर रहा हूं, लेकिन this is the word that is used in Rigveda and Sanskrit word बण का मतलब होता है धन। ठीक है, सो बण या पण या पणी या बणी, ये इन सब शब्दों का इस्तेमाल किया गया, और जो ये ट्रेड करता है that is बणिया बन जाता है वो, राइट। तो पणीज या बणीज या पणिया या बनिया वर्ड का इस्तेमाल जो है वो किया गया है आर्यन लोगों द्वारा, किन के लिए? नेटिव्स के लिए। उसके अलावा दासा वर्ड का इस्तेमाल किया गया है नेटिव्स के लिए। The Panis were cattle thieves while Dasas were considered inferior because of their dark skin and flat facial features, right. Flat facial features यानी कि चौड़े माथे, दबी हुई नाकें, गोल नाकें दबी हुई, राइट, और छोटे शरीर, सो फ्लैट फेशियल फीचर्स। उसके अलावा पानी को जो है वो उन्होंने कैटल थीफ कहा गया। Now this is the irony, ठीक है, जो आर्यन लोग हैं ना, उनकी ऑक्यूपेशन थी वॉर, और वॉर करके क्या करते थे वो? वॉर करके वो पास्चर लैंड दूसरी ट्राइब से छीनते थे। तो वो केवल पास्चर लैंड नहीं छीन लेते थे, वो कैटल, कैटल्स को भी जो है वो अपने कब्जे में ले लेते थे। तो आर्यंस लोग जो है ना, उनकी ट्राइब जो होती थी वो हमेशा इसी, मतलब इसी होड़ में रहते थे, इसी मतलब उनका पूरा लाइफस्टाइल ही ये था कि आस पड़ोस की कोई भी ट्राइब जो है वो ढूंढनी है, कोई भी क्लैन ढूंढनी है, उसके पास्चर लैंड को छीनना है और उसके गौधन को छीनना है, ठीक है। और जबकि यही काम सभी कर रहे थे उस समय, ठीक है, तो आर्यंस भी यही काम कर रहे थे और जो नेटिव थे भारत के वो भी यही काम कर रहे थे, जिनको उन्होंने पानी कहा, ठीक है। तो पानीज भी क्या कर रहे थे? कैटल थीविंग। तो कैटल थीविंग बहुत जरूरी थी क्योंकि एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस इतना ज्यादा नहीं था, तो जो खाना है वो बेसिकली कैटल से मिल रहा था मीट के तौर पर, मीट हो गया, दूध हो गया, खाना कैटल से ही मिल रहा था मोस्टली।
ठीक है, तो कैटल थीविंग जो है वो आर्यंस भी करते थे और पाणीज भी, लेकिन आर्यंस ने अपनी तरफ से ये खुलकर डॉक्यूमेंट नहीं किया गया कि हम भी कैटल थीविंग करते थे, लेकिन ऋग्वेद में कहीं ना कहीं इसका मेंशन हमें मिल ही जाता है। द वर्ड दासा बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कहानी के साथ साथ मैं फैक्ट देता जा रहा हूं आपको, और ये टर्मिनोलॉजी पर सवाल है कि पाणी कौन थे। ठीक है, सो पाणी को कहा गया है कैटल थीव्स, आर्यंस ने पाणी को कैटल थीव्स कहा गया है, लेकिन मैंने आपको ये भी समझाया कि किस तरह आर्यंस भी कैटल थीव थे, क्योंकि सेंस बनती है, ये उस समय का, ये उस समय का प्रोफेशन रहा ही होगा, क्योंकि कैटल जिसके पास ज़्यादा है उसके सर्वाइवल के चांसेस ज़्यादा हैं, और केओस इज द ऑर्डर, ठीक है, समझ रहे हैं, ये सेंस बन जाती है। अगर आप केओस इज द ऑर्डर के कॉन्सेप्ट को अगर आप समझ गए ना, इवेंचुअली समझाऊंगा मैं आपको क्या है केओस इज द ऑर्डर का सिस्टम, अगर आप उस कॉन्सेप्ट को समझते हैं तो बहुत आसानी से इस कंक्लूजन पर पहुंच जाएंगे कि yes Aryans were indeed cattle thieves, right. Next देखिएगा, the word Dasa was later used to denote, denote a slave. ठीक है, क्यों? क्योंकि आर्यन जब भारत आए उन्हें समझ आया कि ये जो भारत के जो नेटिव्स हैं इनको हम बहुत आसानी से कंट्रोल कर सकते हैं, तो उन्होंने अपने उन नेटिव से जो है वो अपने ऑड जॉब्स कराना शुरू किया, यानी अपने घरों की साफ सफाई करानी शुरू करी, अपने जानवरों को जो है वो मतलब पाश्चर में, मतलब डंगरों को चराने के लिए भेज देते हैं, ये काम करो तुम, ठीक है। तो अपनी जो ऑड जॉब्स थी, यानी कि जो अपने लिए उन्होंने मजदूरी करवाई, स्लेवरी करवाई उन लोगों से, सो दास वर्ड जो है वो धीरे धीरे, या दासा या दस्यु वर्ड जो है वो धीरे धीरे स्लेव के लिए डेवलप हो गया। नेक्स्ट चीज देखिएगा, द वर्ड दस्यु हत्या, slaughter of Dasyus has been mentioned over and over in Rigveda. अब यहां पर ऋग्वेद में, ऋग्वेद कई जगह पर लिख पढ़ा गया है ऋग्वेद को, ऋग्वेद में दस्यु हत्या वर्ड इस्तेमाल किया गया बार बार और बहुत मतलब प्राउड से इस्तेमाल किया गया है कि एक आर्य किसी दस्यु को थप्पड़ मारे, लाठी मारे, उसकी जान ले ले, तो ये आर्य के लिए जो है वो कोई बड़ी बात नहीं है, इनफैक्ट सम्मान की बात है। और दस्यु हत्या आर्यन का पूरा पूरा हक है। तो इस तरह की यहां से हमें सोसाइटी के बारे में जो है वो थोड़ी सी झलक मिलती है कि किस तरह आर्यंस ने नेटिव्स को ट्रीट किया। ठीक है, आर्यंस ने नेटिव्स को कैसे ट्रीट किया, अपना दास बनाया और उनकी हत्या करने को नोबल समझा, ऐसे जस्टिफाई किया कि दस्यु की हत्या अगर कोई आर्य कर रहा है तो उससे नोबल तो और कोई काम है ही नहीं। और दस्यु का, दस्यु की यही जो है वो मतलब उसकी आप मान के चलिए कि उसकी डेस्टिनी ही यही है कि वो आर्यन के हाथ से मार खाए। यहां से जो है वो भारत की सोसाइटी में वर्ण व्यवस्था की जो कुटिलता है, वर्ण व्यवस्था की जो मतलब स्टिफनेस है, वो हमें डेवलपमेंट वर्ण व्यवस्था की, समझ रहे हैं, वर्ण सिस्टम की स्टिफनेस जो है वो हमें ऋग्वेद में दस्यु हत्या टर्म से डेवलप होती नजर आती है, क्योंकि यही दस्युज जो है वो आगे चलकर शूद्र वर्ण में एंटर होंगे, नेटिव्स ही। तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत सिंपल सा फंडा है कि आर्यंस आए बाहर, बाहर से, मतलब अगर आप आर्यन इन्वेजन या whole, uh, southern Russian migration theory को अगर आप समझें सो आप ये कंक्लूड करेंगे कि जो इंडो आर्यन लोग हैं वो एंटर किए कहां पर, नॉर्थ वेस्टर्न रीजन में इंडिया के, और वहां के जो नेटिव्स थे उन नेटिव्स को कल्चरली उन्होंने डोमिनेट कर लिया, क्योंकि वो नेटिव्स अभी भी बहुत हद तक, बहुत हद तक प्रिमिटिव तरीके से रह रहे थे, जबकि उन्हीं के आसपास, जबकि उन्हीं के आसपास एक बहुत एडवांस सिविलाइजेशन रह चुकी थी, Harappan civilization, right. But still वो बहुत प्रिमिटिव तरीके से रह रहे थे आर्यंस के मुकाबले। जबकि आप अगर ध्यान देंगे तो Indus valley civilization was more sophisticated than Rigvedic people. Indus valley civilization के लोग ज्यादा बेटर तरीके से रहते थे ऋग्वैदिक लोगों से, ठीक है। लेकिन ऋग्वैदिक लोगों के पास सबसे इंपॉर्टेंट चीज था उनका अश्व, उनके घोड़े और रथ, जिसके दम पर उन्होंने सबको जीता, जिनके दम पर, इन घोड़ों और रथों के दम पर ही उन्होंने हतीतियों को भी हराया, मितानियों को भी सब सब्जुगेट किया। मतलब इन सब के इंस्क्रिप्शंस में नजर आता है कि जो घोड़े वाले जो लोग हैं इन्होंने हमें डोमिनेट करा है, ठीक है। तो ये घोड़े वाले लोग कौन है? वही जो सदर्न रशियन रीजन से माइग्रेट किए हैं, क्योंकि घोड़ा वहां का नेटिव जानवर है स्टेपे के मैदानों का, ठीक है। सो दस्यु हत्या वर्ड जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट टर्म आ गई ऋग्वेद से जुड़ी हुई, ऋग्वेद में मेंशन्ड है ये कई जगहों पर। नेक्स्ट देखिएगा, Aryans also fought among themselves. अब आर्यंस अगर इतना ही लड़ने झगड़ने का सीन था तो वो आपस में भी लड़े होंगे, तो आर्यंस की आपस की लड़ाई हमें देखने को मिलती है, आगे बताता हूं मैं आपको। Aryans also fought among themselves and thus many intra-tribal conflicts rose in Aryan communities. These intra-tribal conflicts were very common. The country Bharatvarsha derives its name from Bharata tribe, also mentioned in Rigveda. तो देखिए कई कंट्री के लेवल तक जो है वो इनका एडमिनिस्ट्रेशन पहुंचा हुआ था। आगे मैं आपका एडमिनिस्ट्रेशन डिटेल में समझाऊंगा भी, राइट। सो भारता क्लैन, तो बेसिकली सबसे बेसिक क्या है? सबसे बेसिक है क्लैन, ठीक है। क्लैन किससे बनता है? डिफरेंट फैमिलीज से बनता है, राइट। अब वो फैमिलीज जो है वो आपस में हो सकता है उनकी किनशिप हो या ना भी हो, लेकिन काफी सारी फैमिलीज को जुड़कर बनता है क्लैन, और उस क्लैन का कोई होता है हेड, ठीक है। तो मान लीजिए, मान लीजिए ये रीजन है, ठीक है, एक ये पर्टिकुलर रीजन है, इसमें इस तरह जो है वो क्लैंस रहती हैं और उनके आसपास का जो रीजन है वो उनका पास्चर है, ठीक है। इवेंचुअली क्या होगा कि कोई एक क्लैन ये सोचेगा कि मैं अपने आस पड़ोस के दोनों पास्चर्स को हथिया लूं। तो मान लीजिए इस क्लैन ने आस पड़ोस के दोनों के पास्चर्स को हटिया, हत्या लिया, हथिया लिया, उनके कैटल्स को अपने कंट्रोल में ले लिया और उसका रीजन हो गया इतना बड़ा, ठीक है। तो अब वो एक बड़ा क्लैन हो गया। तो अब ये बड़ा क्लैन जो है वो एक एक करके सबको इनगल्फ करता जाएगा। तो यही इनगल्फिंग का काम जो है वो भारता क्लैन ने किया और भारता जो है वो राष्ट्र के रूप में डेवलप हो गया। उस भारता राष्ट्र के नाम पर आज जो है वो हमारे देश का नाम भारत रखा गया।
ठीक है, समझे आप? सो भारतवर्ष जो है वो बेसिकली एक पावरफुल क्लैन था जिसने अपने आस पड़ोस के सारे क्लैन्स को एब्जॉर्ब कर लिया। मैप में दिखाऊंगा आगे ये भारतवर्ष कहां पड़ा, ठीक है, जिसका मेंशन, अब हमें ये सब जानकारी कहां से मिल रही है? हमें ये सब जानकारी ऋग्वेद से मिल रही है, ठीक है। The famous battle of ten kings और द दसराजन युद्ध और दसराज्ञ युद्ध, बहुत important. Battle of ten kings was fought between tribe Bharatas and the confederacy of other 10 tribes on the banks of river Parushni, that is present day Ravi river. ये जानकारी हमें कहां से मिलती है? ऋग्वेद में। सो ऋग्वेद में हमें ट्राइबल आर्यन कॉन्फ्लिक्ट के बारे में जानकारी मिलती है, जिसमें भारता क्लैन जो कि सबसे बड़ा क्लैन था वर्सेस 10 अन्य क्लैन्स का एक कंबाइंड ग्रुप, क्योंकि भारता सबको एनगल्फ करता जा रहा था, तो इन 10 क्लैन्स ने आपस में जुड़कर डिसाइड किया कि हम भारतों से लड़ेंगे, ठीक है, जिसका रिजल्ट क्या हुआ, और ये लड़ा कहां गया? ये लड़ा गया रिवर रावी के किनारे। The Bharatas were led by Sudas. तो यहां पर देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट, एक बहुत इंपॉर्टेंट जो है वो कॉम्प्लिकेशन मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। There is a Das suffix that is used in Aryan names, right? Aryan name में दास वर्ड यूज किया जाएगा सफिक्स, और दास वर्ड जो है वो यहां पर आपको ध्यान रखना है कि दास वर्ड जो है वो स्लेव के लिए या दस्युओं के लिए, नेटिव्स के लिए इस्तेमाल किया गया है, ठीक है। तो यहां पर कंक्लूजन यह निकलता है कि जो आर्यंस में जो सुदास वर्ड इस्तेमाल किया गया ना, या जो दास सफिक्स इस्तेमाल किया जाता है, आर्यंस में भी हायरार्की रही होगी। जो प्रोमिनेंट संस्कृत संस्कृति फॉलो कर रहे होंगे, यानी जो बहुत अच्छे से मंत्र उच्चारण करते होंगे, मतलब जो प्रॉपर आर्यन कल्चर को फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, उनके अलावा कुछ ऐसे भी क्लैंस रहे होंगे जो संस्कृत भाषा का इस्तेमाल तो करते हैं लेकिन कोर आर्यन ट्रेडिशंस को इस्तेमाल नहीं करते। उनमें से कुछ जो क्लैंस हैं उनको कहा जाता है खस, ठीक है, खासाज। तो इन खाशाज के जो नाम है उनमें टाइटल रहता है पीछे दास। तो जबकि ये है तो आर्यंस, लेकिन आर्यंस ने इनको अपने साथ अपने कल्चर में एक्सेप्ट तो किया है, लेकिन वो लेवल इनके पास नहीं है। तो भारताज क्लैन का जो लीडर है वो एक खश आर्य था, जिसके नाम के पीछे टाइटल जो है वो दास लग रहा है। लेकिन इतना डीप में आपको नहीं समझना खाशास क्या है। खाशास बेसिकली आर्यंस की एक डिवीजन मान के चलिए, आर्यंस में ही एक हिस्सा है, राइट। नेक्स्ट देखिएगा, the confederacy of other 10 tribes कौन कौन सी हैं? पुरु, यादु, तुर्वासा, अनु, ध्रुयु, अलीना, पख्था, भलनास, शिव और विशनिन। जिसमें से पुरु, यादु, तुर्वासा, अनु और धरयु, ये पांच जो हैं वो क्या हैं? ये आर्यन ट्राइब्स हैं, और बाकी नॉन आर्यन ट्राइब्स हैं। नॉन आर्यन ट्राइब्स को शाद, निषाद, ठीक है, शाद भी कहा गया है, कुछ निषाद ट्राइब्स भी हैं, कुछ नाग ट्राइब्स भी हैं, कुछ किरात ट्राइब्स भी हैं, कुछ मतलब ये सब जो है वो नॉन आर्यन ट्राइब्स के नाम है, लेकिन हमें नॉन आर्यन ट्राइब्स में नहीं एंटर करना। नॉन आर्यन ट्राइब्स को आप पढ़ते हैं अगर आप किसी राज्य पर्टिकुलर का इतिहास पढ़ रहे हो, राइट। अगर आप मान लीजिए हिमाचल प्रदेश का इतिहास पढ़ रहे हैं तो वहां पर इन नॉन आर्यन ट्राइब्स की इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगी उत्तराखंड के इतिहास में। उसके अलावा अगर आप मान लीजिए अगर आप पाकिस्तान में वहाँ का अगर हिस्ट्री को स्टडी करेंगे तो वहाँ पर नॉन आर्यन ट्राइब्स का इतिहास जो है वो इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। लेकिन अगर आप सेंटर का एग्जामिनेशन दे रहे हैं तो वहाँ पर नॉन आर्यन ट्राइब्स पर हमें ध्यान नहीं देना है। सो, उसके अलावा अलीना, पख्ता, भलनाज, शिवा, वैशनिन are the non Aryan tribes. ये हैं आपके नॉन आर्यन ट्राइब्स। तो ये है एक साइड दस ट्राइब्स, दूसरी साइड भारता, इन दोनों के बीच में युद्ध। Bharata emerged victorious in the battle. एक साइड सुदास जो है वो युद्ध जीत गए, भारत जो है वो युद्ध जीत गए और ये दस ट्राइब्स हार गई। और भारता और पुरु ने जो है फिर वो हाथ मिला लिया बाद में, ठीक है। इन हारने वाली ट्राइब्स में से सबसे स्ट्रांग थी पुरु, और फिर भारत और पुरु ने आपस में हाथ मिला लिया, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा, सो ये देखिए यहां पर आपको ये ट्राइब्स जो है वो पूरी बटी हुई नजर आ जाएंगी, जिसमें से ये है भारता और इसी के पड़ोस में है पुरु, ठीक है। उसके अलावा अगर मैं आपको जूम इन करके दिखाऊं तो आपको बाकी सब भी नजर आ जाएंगे। देखिए ये है तुर्वासा, अनु, भलना, पख्ता, अलीना, गंधारी, ध्रुयु, ठीक है, ये बाकी की ट्राइब्स हैं। और ये है बाकी रिवर्स, बहुत इंपॉर्टेंट। देखिए ये जो डॉटेड है this is the supposed route of Saraswati river. उसके अलावा सरस्वती रिवर जो है वो माना जाता है कि एक सरस्वती जैसी ही हरकवती, हरकवती वर्ड और फिर जो है उसका भी एक अपभ्रंश रूप डेवलप हो गया है, वो अफगानिस्तान रीजन में बह रही है। तो ये भी एक कंफ्यूजन है कि क्या सरस्वती ये हरकवती तो नहीं है जो अफगानिस्तान वाले रीजन में बह रही है, ठीक है। उसके अलावा कुभा जो है वो आपकी काबुल नदी है, ठीक है, क्रूमू नदी, गोमती नदी, सिंधु, विताशा, अस्कनी, पुरुषनी, विपाशा, शुतुद्री, शुतुद्री आपकी सतलुज, विपाशा आपकी ब्यास, पुरुषनी रावी, अस्कनी चेनाब, विताशा झेलम और सिंधु तो इंडस रिवर है ही, ठीक है। तो इन रिवर्स का नाम आपको ध्यान रखना। उसके अलावा गंगा और यमुना, और ये सरस्वती डॉटेड लाइन जो है ये सरस्वती है जो अब लुप्त हो चुकी है, ठीक है। सो दस राज्य युद्ध ये सब हमें कहां से मिल रहे हैं? ऋग्वेद से मिल रहे हैं सारे। क्यों? क्योंकि ऋग्वैदिक पीरियड का एकमात्र जो लिटरेरी सोर्स है वो है ऋग्वेद, ऑब्वियसली, इसीलिए ऋग्वैदिक पीरियड उसका नाम है। बाकी के अन्य जो चार वेद हैं वो लेटर वैदिक पीरियड में कंपाइल किए गए हैं, ऋग्वैदिक पीरियड में कंपाइल किया गया है केवल ऋग्वेद। सो ऋग्वैदिक पीरियड के बारे में जो भी हम फैक्ट निकाल कर ला रहे हैं ये सब कहां लिखा है? ये सारा का सारा लिखा है ऋग्वेद में, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं। द वर्ड वेदा है, सुनते हैं ना वेदा है, कई बार यज्ञ में इस्तेमाल किया जाता है, is derived from the root vid which means to know. So vid विद्या से जो है वो वेद शब्द मिला है, मिला है, जिसका मतलब है विजडम, नॉलेज या साइंस। ठीक है, वेदा सिग्निफाइज विजडम, नॉलेज और विजन। वेद हमारे पास चार हैं, ऋग्वेद, साम, यजुर और Atharva. Rigveda was composed in early Vedic period while the other three composed in later Vedic. So Rigveda, Sama, Yajur और अथर्व हैं, जिसमें से ऋग्वेद आपका ऋग्वैदिक पीरियड और बाकी तीनों लेटर वैदिक। तो बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट, बेसिक सवाल पूछा जा सकता है सबऑर्डिनेट एग्जामिनेशंस में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सो ये देखिए चार वेद हैं आपके, ऋग्वेद, यजुर, सामवेद और अथर्ववेद, जिनकी पीडीएफ जो है वो नेट पर अवेलेबल है। अगर आपको पढ़नी है तो मुझे आप डीएम कीजिए, ठीक है, मैं आपको अपने चैनल Chauhan underscore sir underscore history पे ऑथेंटिक, बिल्कुल ऑथेंटिक जो है वो वेदों की पीडीएफ जो है वो दूंगा। और खास तौर पे मेरी ये आपसे रिक्वेस्ट है, अगर समय लगे, अभी नहीं तो एग्जामिनेशन के बाद, तो ऋग्वेद को एटलीस्ट जरूर पढ़िएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, वैदिक लिटरेचर। अब वैदिक लिटरेचर की बात करते हैं। सबसे पहले हमने कुछ एक बेसिक बैकग्राउंड उठाया ऋग्वेद के, पूरे वेद, ऋग्वेद पीरियड एज के बारे में, जो कि हमें जानकारी सारी ऋग्वेद से मिली है। अब वैदिक लिटरेचर की बात करते हैं। ठीक है, सो वैदिक लिटरेचर में पहले तो क्या है हमारे पास, पहले तो चार मुख्य वेद हैं, फिर उसके बाद हमारे देखते हैं हम वेदांग आएंगे, उपनिषद आएंगे, उन सब पे आगे डिस्कस करेंगे। लेकिन पहले तो हम चार वेदों को समझें और उनके क्या इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं। सो सबसे पहले है Rigveda. Rigveda was compiled in Rig Vedic age, ये हम समझ गए। बाकी के तीनों वेद कब कंपाइल किए गए हैं? लेटर वैदिक एज में, यानी 1000 बीसी के बाद। It is the earliest of the four Vedas and consist of 10 mandalas और बुक्स एंड 1028 हिम। सो 10 जो है वो क्या है, मंडल हैं, जिसमें से पहला और दसवां सबसे आखिरी में जोड़े गए हैं। द हिम्स और 1028 जो है वो श्लोक हैं, यानी हिम्स हैं। The hymns were sung in praise of Agni. अब ये हिम्स किसके लिए हैं? Agni, Indra, Mitra, Varuna and other gods. ठीक है, सो बेसिकली नेचर के गॉड्स हैं, कोई भी को, कोई भी यानी कि नेचर को इंसान के रूप में पर्सोनिफाई किया गया है, किसे? नेचर को। सो नेचर की पूजा की जा रही है किसमें? ऋग्वेद में। So this is no coincidence कि जितनी भी अर्ली ट्राइब्स हैं, चाहे वो भारत के ऋग्वैदिक हों, सेंट्रल एशियाटिक अर्ली जो हैं वो नोमैडिक ट्राइब्स हों, जिनमें से तुर्की डेवलप हुए, जिनमें से मंगोल डेवलप हुए, या उसके अलावा कोकेशियन ट्राइब्स हों, अनातोलिया की ट्राइब्स हों, अरेबिया, अरेबियन ट्राइब्स हों, ठीक है, या जो स्कैंडिनेवियन ट्राइब्स हों, ग्रीक, इन सब ने शुरुआत में जो नेचुरल फोर्सेज हैं उन्हीं को ही पर्सोनिफाई करके देवता बना दिया। यानी बिजली कड़कती हुई नजर आई तो उन्हें लगा, क्योंकि देखिए बिल्कुल आज हम जो भी फिनोमिना समझते हैं ना, वो हमें प्रेजेंट डे जो हमारे दिमाग में नॉलेज है उस हिसाब से समझ रहे हैं, परसेप्शन का खेल है, और वो परसेप्शन डेवलप होता है बचपन से।
सो, अगर बचपन से मैंने साइंसेस को समझा है तो मेरा परसेप्शन डेवलप हो गया, राइट। मैं अगर बादलों को गरजते हुए देख रहा हूं तो मुझे पता है कि ये क्या है, आयंस जो है वो आपस में टकरा रहे हैं और चार्जों की जो चार्जेस हैं उसकी वजह से स्पार्क क्रिएट हो रहा है, और स्पार्क जब एटमॉस्फेयर को चीरने की कोशिश करता है तो थंडर पैदा होती है, ठीक है। तो मेरे पास ये कंक्लूजन तैयार है, लेकिन आज से चार, साढ़े चार, पांच हजार साल पहले के इंसान को क्या पता था चार्जेस और क्या पता था आयंस, तो उसके हिसाब से तो अंबर में कोई बैठा है, आसमान में कोई बैठा है जो गरज रहा है। सो नेचुरल फोर्सेस जिनसे उन, तो उस गर्जना से उसको डर लगता है, क्योंकि जहां बिजली गिरती है वहां पर उसके कैटल मर जाते हैं, क्योंकि अगर कोई कैटल पॉजिटिवली चार्ज हो गया तो उसके ऊपर अचानक से बिजली गिर जाएगी तो उसके कैटल का नुकसान हो जाता है। आपने सुना होगा ना, गांव में भैंस पर बिजली गिर गई, गाय पर बिजली गिर गई, तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि उनकी स्किन हो सकता है पॉजिटिवली चार्ज हो जाए। इंसानों पर भी बिजली गिर जाती है, हमारी स्किन पॉजिटिवली चार्ज हो जाती है, तो ये कोई भी फॉर दैट मैटर कोई भी अगर बॉडी पॉजिटिवली चार्ज हो जाए, थोड़ा सा हिली रीजन में हो, बारिश हो रही हो, तो उस पर आसानी से बिजली गिर सकती है। सो, बिजली उनके लिए खतरनाक जो है वो चीज थी, उसको उन्होंने देवता बना दिया, पहली चीज। दूसरा, बहुत तेज हवा चलेगी तो वो भी उनके लिए खतरनाक चीज है, या इंटिमिडेशन या इंट्रूड करता है उन्हें, तो उसको भी पर्सोनिफाई कर दिया, देवता बना दिया। जल उनके लिए बहुत जरूरी है, देवता बना दिया। अग्नि उनके लिए बहुत जरूरी है, खाना पका रही है, वार्मथ प्रोवाइड कर रही है, प्रोटेक्शन दे रही है, राइट। सो अग्नि को भी उन्होंने देवता बना दिया। सो जितनी भी नेचुरल फोर्सेज हैं, शुरुआती सभी ट्राइब्स ने उन्होंने सभी शुरुआती सभी ट्राइब्स ने नेचुरल फोर्सेस को देवता बनाया। ग्रहण लग रहा है उसी को ही जो है वो एक दैव्य, मतलब समझ रहे हैं, उनके पास कोई लॉजिकल एक्सप्लेनेशन तो नहीं था ना शुरू में, तो उन्होंने उनके जो है वो मिथिकल एक्सप्लेनेशंस क्रिएट किए, स्टोरीज बना दी कि एक ये जानवर था, एक ये दूसरा जानवर था, एक ये इंसान था, एक ये, मतलब समझ रहे हैं, इंडियन ट्रेडिशंस में भी, अवेस्टन ट्रेडिशंस में भी, उसके अलावा बेबीलोनियन ट्रेडिशंस में भी, इजिप्शियन ट्रेडिशंस में भी ये जो नेचुरल फिनोमिनाज हैं, फॉर एग्जांपल इक्लिप्स, तो इक्लिप्स को लेकर कई कहानियां बनी हैं, इनकन्स में भी, मायंस में भी, स्कैंडिनेवियंस में, मतलब नॉर्डिक में भी, ग्रीक में भी, इंडियन माइथोलॉजी में भी, चाइना चाइनीज माइथोलॉजी में, जापानीज माइथोलॉजी में, हर जगह ये हमें पैटर्न देखने को मिला है, ठीक है। सो यहां पर आपको कॉन्सेप्ट समझ आया क्या कि नेचर की पूजा कर रहे हैं कौन, ऋग्वैदिक लोग। अब हमें यहां पर देखिए चेंज समझ रहे हैं, मैं फिर बोल रहा हूं प्रोसेस ऑफ चेंज समझना है हमें। तो यहां पर सवाल बनता है कि ऋग्वेद से लेटर वैदिक देवताओं में क्या डिफरेंस है, लेटर वैदिक से महाजनपद के देवताओं में क्या डिफरेंस है, महाजनपद से गुप्ता पीरियड तक के देवताओं में क्या डिफरेंस है। यहां पर गुप्ता पीरियड तक तो मूर्ति पूजन शुरू हो जाएगा, मूर्ति पूजन का डेवलपमेंट कैसे हुआ, ठीक है। ये जो पर्सन देवता से, जो देवता ऋग्वैदिक लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट थे, वो देवता शूद्रों के देवता बन जाएंगे लेटर वैदिक पीरियड में। अगर आप जानते हैं उस देवता का नाम तो तुरंत मुझे कमेंट में बताएंगे कौन है वो देवता जो कि ऋग्वेद ऋग्वैदिक लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन लेटर वैदिक पीरियड में वो शूद्रों के देवता बन जाते हैं, ठीक है।
Rigveda also contains a Purusukta that explains the four varnas, Brahma, Kshatriya, Vaishya और शूद्रा, जिसमें कहानी है ना कि एक जो है वो आदि इंसान है, बहुत मतलब जो शुरुआती इंसान है, ठीक है, उसके सर से निकला ब्रह्मा, राइट, उसकी जांघों से वैश्य निकल रहा है, उसकी भुजाओं से क्षत्रिय निकल रहा है, उसके चरणों से शूद्र निकल रहा है। तो ये जो पूरी जानकारी है ये ऋग्वेद में कहां मिल रही है? पुरुष सूक्त में मिल रही है, जिसमें चारों वर्ण यानी ब्रह्मा, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र के बारे में हमें जानकारी मिल रही है। कहां से? पुरुष सूक्त ऑफ ऋग्वेद। अब मुझे आप तुरंत कमेंट में बताएंगे कि ऋग्वेद के किस मंडल में, मैंने जान के नहीं जोड़ा हुआ ये, ऋग्वेद के किस मंडल में पुरुष सूक्त हमें मिला है, ठीक है, सवाल बनता है, फैक्चुअल क्वेश्चन है, बताइए जवाब। नेक्स्ट आएगा गायत्री मंत्र इज आल्सो इन ऋग्वेदा, लेकिन गायत्री मंत्र भी ऋग्वेद के किस मंडल में है, आप मुझे ये भी बताएंगे कमेंट में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आएगा सामवेद। तो देखिए सामवेद, यजुर और अथर्व ये तीनों लेटर वैदिक पीरियड में लिखे गए हैं, ठीक है, लिखे तो खैर बाद में गए हैं लेकिन कंपाइल हुए हैं क्योंकि पहले श्रुतियों का सीन था, है नहीं। श्रुतियां समझते हैं, ऋग्वैदिक लोगों ने कुछ भी डॉक्यूमेंट नहीं किया, लिखा नहीं। तो दैट मीन्स जो ऋग्वेद के जो हिम्स है ना, ये 1028 जो हिम्स हैं ये 500 सालों तक रटाए गए हैं एक जनरेशन टू अगली जनरेशन, यानी कि वन जनरेशन ऑफ प्रीस्ट ने अगली जनरेशन ऑफ उभरती हुई प्रीस्ट जनरेशन को बार बार बोल बोल के उन्होंने रटे हैं। श्रुतियां कहा जाता है इसे, यानी कि जो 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 इंफॉर्मेशन वोकली या ओरली जो है वो जनरेशन टू जनरेशन पास की जाए उन्हें श्रुतियां कहा जाता है, ठीक है। तो श्रुतियों के माध्यम से, नॉट लिटरेरी सोर्सेस, क्योंकि ये सारे वेदी वेद जो हैं वो लिखे बहुत बाद में गए हैं, लेटर वैदिक पीरियड के अंतिम चरण में, लेटर वैदिक जो एज है ना उसमें, यानी कि 700 बीसी के बाद इन वेदों को लिटरेरी सोर्सेज में कन्वर्ट किया गया है, ठीक है। लेकिन इससे पहले ये कंपाइल थे लेकिन श्रुतियों के फॉर्म में थे, ठीक है। तो ऋग्वेद लिखा बहुत बाद में गया, आप मान के चलिए 600 बीसी के बाद लिखा गया है ऋग्वेद, लेकिन ऋग्वेद की development as a oral practice Rigvedic period में चल रही थी, इस बात को हम ठोस तरीके से मान सकते हैं, राइट। क्यों मान सकते हैं? क्योंकि जो कुछ हमें आर्कियोलॉजिकल रिमेन्स ऋग्वैदिक पीरियड के मिले हैं वो ऋग्वेद से मैच करते हैं। दैट मींस भले ही ऋग्वेद लिखा बाद में गया हो लेकिन ट्रेडिशन जीवित था। Samaveda, it is the collection of melodies, it contains stanzas from Rigveda and set to the tune for the purpose of singing. The Samaveda is important in tracing the history of Indian music. बहुत इंपॉर्टेंट, सामवेद से क्या मिलता है आपको? इंडियन म्यूजिक की जड़ें कहां से मिलती है हमें?
सामवेद से। सामवेद इज एसेंशियली ऋग्वेद। सामवेद है तो ऋग्वेद ही, लेकिन ऋग्वेद को गाकर किस तरह याद किया जा सकता है या गाकर किस तरह, यानी कि ऋग्वेद को आप रिसाइट किस तरह करेंगे, पोएम्स में गाकर किस तरह रिसाइट कर सकते हैं, मेलोडीज में किस तरह रिसाइट कर सकते हैं, ये सब सामवेद में लिखी है जानकारी। ठीक है, तो सामवेद कहां से बना है? ऋग्वेद से। बहुत इंपॉर्टेंट है ये, सामवेद ऋग्वेद से बना है, क्योंकि ऋग्वेद को याद रखने का तरीका जो है वो गायन, अगर ऋग्वेद को गाया जाए तो याद रखा, रखा जा सकता है आसानी से, राइट। उसके अलावा यहीं से जो है वो इंडियन क्लासिकल म्यूजिक की जड़ें भी हमें निकलती हुई नजर आएंगी। आगे देखिए, नेक्स्ट आएगा Yajurveda. Yajurveda, this Veda comprises of hymns as well as rituals that have to accompany their recitation. अब देखिए, ये जो सामवेद में जो मेलोडीज का जिक्र किया गया है कि ऋग्वेद के श्लोकों को इस तरह गाकर पढ़ा जाए, तो वो किस ओकेजन पर पढ़नी है, तो वो जो ओकेजन है, वो जो सेरेमनी है, वो जो रिचुअल है, उस रिचुअल की जानकारी जिसमें सामवेद में बताई गई मेलोडीज को गाया जाएगा, उस रिचुअल की जानकारी यजुर्वेद में। देख रहे हैं आप डेवलपमेंट किस तरह है। ऋग्वेद में जो श्लोक लिखे हैं उनको गाकर सुनाने की जानकारी सामवेद में है। सामवेद में जो गाने, गाने कह लीजिए, ठीक है, आसानी समझने के लिए, सामवेद में जो गाने दिए गए हैं जो कि बेसिकली एसेंशियली ऋग्वेद है, उन गानों को गाया कब जाएगा, किस ओकेजन पर गाया जाएगा, वो बताया गया है यजुर्वेद में। ठीक है, सेरेमनीज या रिचुअल्स के बारे में जानकारी है। Various detailed rules that are to be observed at the time of sacrifice and mentioned here. So जितना भी रिचुअल, जो भी सेक्रीफाइस रहता था कि किस जानवर की बलि कब दी जानी है, किस मंत्र को कब पढ़ा जाना है, कितनी तेजी से पढ़ा जाना है, कितनी जोर से पढ़ा जाना है, राइट, तो ये सारे रूल्स जो हैं वो कहां बताए गए हैं, कौन पढ़ सकता है, यजुर्वेद में। The rituals reflect the social and political milieu in which they arose, right. क्यों? क्योंकि हमें यहां पता चलता है कि महिलाओं और वैश्यों और शूद्रों और इनफैक्ट कई श्लोक तो क्षत्रियों को भी, कई हिम्स तो क्षत्रियों को भी पढ़ने की अनुमति नहीं थी। तो ये सब जानकारी हमें कहां से मिल रही है? यजुर्वेद में। तो हमें यहां से यजुर्वेद से पता चलता है कि सोसाइटी का क्या हाल था। क्यों? क्योंकि हमें रिस्ट्रिक्शंस का पता चलता है। रिस्ट्रिक्शन किस पर? कि किस श्लोक को कैसे जो है वो गाया जाए, और वो कहां से पता चलता है कि कैसे गाना है, वो पता चलता है हमें सामवेद से। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, there are two main text of Yajurveda. Yajurveda की दो मुख्य शाखाएं या ब्रांचेस हैं। एक है शुक्ल यजुर्वेद जिसको वजह सनेई कहा जाता है, और दूसरा है कृष्ण यजुर्वेद वजह इस नहीं कि अन्य जो है वो सब ब्रांचेज हैं, माध्यदीना और कानवी, नॉर्थ इंडिया में माध्यदीना फॉलो की जाती है और साउथ इंडिया में कानवा या ईस्टर्न रीजन में कानवा। उसके अलावा कृष्णा यजुर्वेद है, तैत्तिरीय, कथका, ठीक है, मैत्रेयानी, कपिस्थल, इन पर ये उपनिषद भी बने हैं, एज वेल एज आप ये मान सकते हैं कि यजुर्वेद के ही ये हिस्से हैं, राइट, उन्हीं पर ही उपनिषद लिखे गए हैं ऑब्वियसली। तो ये उपनिषदों के नाम भी हैं एज वेल एज ये यजुर्वेद के हिस्से भी आप मान सकते हैं क्योंकि यजुर्वेद से ही निकले हैं ये। आगे देखिए, in Yajurveda the earliest literary reference to use of iron Indian subcontinent is also found, ठीक है। अब देखिए ऋग्वेद से हटकर यजुर्वेद में क्या है, लोहे के बारे में, कल के बारे में जानकारी, कल वर्ड इस्तेमाल किया जाता है लोहे के लिए, ठीक है। सो कल या लोहे के बारे में जानकारी कहां पर है, यजुर्वेद में। सो ध्यान देंगे आप, क्या ऋग्वेद में लोहे के बारे में जानकारी है? नहीं है। ऋग्वेद से सामवेद बना, सामवेद से यजुर्वेद बना, लेकिन यजुर्वेद में आयरन के बारे में जानकारी है जो कि ऋग्वेद में नहीं है। दैट मींस ऋग्वेद में एडिशंस जो हैं वो सामवेद में भी हुए हैं, ऋग्वेद से एडिशंस यजुर्वेद में भी हुए हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट आता है आपका अथर्ववेद। अब अथर्ववेद क्या कहता है, बहुत अलग कहानी कहता है Atharvaveda. Contains details of rituals, it contains charms and spells to ward off evil and disease. So जिस तरह सामवेद जो है वो बताता है कि ऋग्वेद के हिम्स को गाना किस तरह है, यजुर्वेद बताता है कि किस रिचुअल को किस तरह करना है, ठीक है, वहीं पर ही अथर्ववेद बताता है, अथर्ववेद बताता है कि मंत्र, टूणे, टोटके, ठीक है, बीमारी को ठीक करना, बीमारी कर देना किसी को, किसी की जान ले लेना, किसी को जान बख्श देना, ये सारे जो इल्म है, इन इल्म की जानकारी जो है वो कहां पर है, अथर्ववेद में। बहुत important, right. So dark magic जितना भी है इंडिया में वो अथर्ववेद से आप कह सकते हैं डेवलप हुआ है। The Atharvaveda also throws light on the beliefs and practices of non Aryans, क्योंकि अथर्ववेद में नॉन आर्यंस के द्वारा इस्तेमाल किए जाने वाले रिचुअल्स, जादू टोना, मैजिकल पावर्स, इन सब की जानकारी भी है, ठीक है। बिसाइड्स द वेदास, अब वेदों के अलावा और कौन-कौन से लिटरेरी सोर्सेज हैं, तो चार वेद हमने समझ लिया और उनकी इंपॉर्टेंस क्या है हम समझ गए, ठीक है। आई होप आपको कॉन्सेप्ट तैयार हुआ होगा। इस चैनल का नाम ही है द कॉन्सेप्ट और यहां पर कॉन्सेप्ट प्रिपेयर कर रहा हूं मैं आपके, ठीक है। Other sacred works like the Brahmanas, Upanishads, Aranyakas and the epics Ramayana and the Mahabharata are also present, ठीक है। सो वेद के अलावा क्या है, ब्राह्मण है, उपनिषद है, आर्यंक है और एपिक्स हैं। ये क्या है आपकी वैदिक लिटरेचर में ही आ जाती है पूरी टोटल। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं ब्राह्मण। ब्राह्मण क्या है? ब्राह्मण ये, अ, वो वर्ण वाला ब्राह्मण नहीं है, ये लिटरेरी सोर्सेज है, ब्राह्मणा कहा गया उन्हें। क्या है ये?
Explains the hymns of Veda. So वेदों की व्याख्या कहां पर है? ब्राह्मणों में, कि किस वेद का एक्चुअल मतलब क्या बनता है ये ब्राह्मणों में है, और ये किस पीरियड में डेवलप हुआ है, ये लेटर वैदिक पीरियड में डेवलप हुआ है, ठीक है, ध्यान देंगे आप। So hymns of Vedas and act as appendices to Vedas, है ना। सो वेद के अपेंडिसेस क्या कहलाते हैं? Brahmanas. They are written in prose and elaborately describe the various sacrifices and rituals along with their mystical meanings. So देखिए, जो वेद है उसमें तो केवल हिम्स लिख दिए गए हैं, लेकिन उन हिम्स को एक्सप्लेन करने का काम ब्राह्मणाज ने किया है। सो सेक्रीफाइसेस अगर मेंशन्ड है यजुर्वेद में, अगर कोई मंत्र मेंशन्ड है अथर्ववेद में, अगर सामवेद में कोई किसी राग को, किसी वेद मतलब किसी श्लोक को किस तरह गाना है ये मेंशन्ड है, तो उनकी फर्दर एक्सप्लेनेशंस हमें कहाँ देखने को मिलती हैं? ब्राह्मणाज में। Each Veda has several Brahmana, तो हर वेद के कुछ सेवरल ब्राह्मणाज होंगे। The two Brahmanas attach to Rigveda, Rigveda के साथ जुड़े हैं कौन? ऐतरेय और कौशिताकी ब्राह्मणा। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट है। ऋग्वेद के साथ कौन से दो जुड़े हुए हैं? ऐतरेय ब्राह्मणा और कौशितकी ब्राह्मणा। आर्यंकाज और फॉरेस्ट बुक्स। उसके अलावा देखिए, उसके अलावा आप कहेंगे सर कि बाकियों के साथ जुड़े हुए ब्राह्मण और उन ब्राह्मणों के साथ जुड़े हुए ऋषियों के नाम कहाँ हैं, तो वो सवालों के फॉर्म्स में लेकर आऊंगा, ठीक है, जुड़े रहिए। द आर्यंकाज और फॉरेस्ट बुक्स, तो आर्यंका शब्द का मतलब होता है बुक्स रिटर्न इन फॉरेस्ट, क्योंकि देखते हैं deals with mysticism, symbolicism, rituals and sacrifices. Aranyakas में जो है वो सेक्रीफाइसेस, रिचुअल्स वगैरह के बारे में लिखा हो गया, लेकिन ये लिखा किसने? ऐसे ऋषि या ऐसे ऋषि के शिष्य जो जंगलों में रहते थे, जो वन में रह, मतलब वन में रहकर जिन्होंने अपना जो है वो ज्ञान प्राप्त किया या जो भी वो मतलब रिचुअल्स कर रहे थे वहां पर, उन्होंने जो कंपाइलेशंस तैयार करी हैं वैदिक पीरियड में, उनको कहा गया Aryanka. They form the natural transition to Upanishad. So Aryanka से जो है वो उपनिषद आपको डेवलप होते नजर आएंगे। बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि उपनिषद कहां से डेवलप हुए हैं। तो देखिए, कई जगहों पर आपको देखने को मिलेगा कि ऋग्वेद या वेदों से उपनिषद डेवलप हुए हैं, तो नहीं, वेदों से अर्यंक डेवलप हुए हैं और अर्यंक से उपनिषद डेवलप हुए हैं। ये आपको ट्रेंड ध्यान रखना है। They form a bridge between karma marg, way of deeds, which was the sole concern of Brahmanas, and Jnana marg. जनाना नहीं पढ़ेंगे आप, इसे ज्ञान पढ़ेंगे, ठीक है। जे एन को आप ज्ञा पढ़ते हैं, क्योंकि ज्ञा के लिए कोई ज्ञा जो व्यंजन है हिंदी भाषा का, उसके लिए कोई अल्फाबेट इंग्लिश लैंग्वेज में नहीं है। सो जे एन को ज्ञा पढ़ा जाता है, right. So it is Jnana. Jnana Marg, way of knowledge, the Upanishad advocated. So देखिएगा, सो।
जो ब्राह्मणा है, ब्राह्मणों ने, अब यहां पर ना थोड़ा सा कॉन्फ्लिक्ट है, ऋग्वेद और अन्य वेद जो है वो वैदिक लोगों ने डेवलप किए, लेकिन जो ब्राह्मण और खास तौर पे जो उपनिषद हैं वो फिर आगे आने वाले यानी कि ऋग्वैदिक लोगों के जो फर्दर यानी 700 बीसी से 600 बीसी से इसके बाद के जो वैदिक ट्रेडिशन को फॉलो कर रहे हैं लोग, उन्होंने उपनिषद वगैरह डेवलप किए हैं, ठीक है, या उससे पहले भी 800 बीसी से रख लीजिए आप। तो ऋग्वेद की क्या व्याख्या होनी चाहिए प्रॉपर, तो उसमें दो मुख्य कॉन्फ्लिक्ट्स हैं। ऋग्वेद की प्रॉपर व्याख्या क्या होनी चाहिए, एक साइड जो ब्राह्मणों की व्याख्या है, ब्राह्मणाज में जो व्याख्या है, और दूसरी साइड जो उपनिषद में जो व्याख्या है, ये कॉन्फ्लिक्ट है। क्योंकि ब्राह्मण की जो व्याख्या है वो बोलते हैं कि कर्म मार्ग होना चाहिए, ठीक है, कि जैसा करोगे वैसा भोगोगे कर्म के आधार पर। और दूसरा उपनिषद क्या कहते हैं कि ज्ञान मार्ग होना चाहिए, कि आपको कर्म के आधार पर नहीं रुके रहना है, क्योंकि जो ब्राह्मण है वो कर्म मार्ग, ठीक है, कर्म मार्ग से आपका जो है पूरी वर्ण व्यवस्था जुड़ जाती है इसके साथ। और जो ज्ञान मार्ग है वो ये कहता है कि मान लीजिए कोई व्यक्ति शूद्र वर्ण में पैदा होकर उसने ज्ञान प्राप्त कर लिया लड़ने का, तो अब वो क्षत्रिय हो गया, तो ज्ञान मार्ग जो है वो ऑब्वियसली कर्म मार्ग को कॉन्ट्राडिक्ट करता है, क्योंकि कहीं ना कहीं कर्म मार्ग आपका भारत में वर्ण व्यवस्था एस्टेब्लिश करने में मदद कर रहा है और कहीं ना कहीं उपनिषद भारत में एनलाइटमेंट लाने की कोशिश कर रहा है। इसीलिए जैनिज्म बुद्धिज्म जो है वो उपनिषद को फॉलो कर रहा है, ना कि ब्राह्मणस को। बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट दे दिया मैंने आपको। जैनिज्म बुद्धिज्म जब समझाऊंगा तो और डिटेल में समझाऊंगा आपको कि ये क्या कॉन्फ्लिक्ट है ब्राह्मणों और उपनिषदों को, लेकिन आपको पता होना चाहिए ब्राह्मणों के साथ जुड़ा है द फिलोसफी ऑफ कर्म मार्ग एंड उपनिषद के साथ जुड़ी है द फिलोसफी ऑफ ज्ञान मार्ग। बहुत इंपॉर्टेंट। आगे बढ़ते हैं, उपनिषद की बात करें। Upanishad are the philosophical text dealing with topics like soul, absolute, origin of the world and the mysteries of nature. So Upanishad इस तरह के मेटाफिजिकल, समझ रहे हैं, क्योंकि यहीं से ही उपनिषदों को पढ़कर ही जो है वो फिर आगे बुद्ध ने ज्ञान प्राप्त किया है, ठीक है। सो उपनिषदों पर आधारित है आगे बोधिसत्व भी as well as Buddhist as well as Jainist literature पूरा का पूरा, ठीक है। सो उपनिषद में इन मेटाफिजिकल की, इंसान की कॉन्शियस का इस पूरे ब्रह्मांड के साथ क्या कनेक्शन है, इस तरह की बातें। जबकि दूसरी साइड जो ब्राह्मणिक है वो क्या बोल रहे हैं, वो बोल रहे हैं कि नहीं, वो कर्म वाला सिस्टम, रिचुअल करते रहो तभी मोक्ष मिलेगा, है ना। क्योंकि देखिए बुद्ध क्या बोलता है, बुद्ध बोलता है कि मोक्ष को अपने अंदर ढूंढो, और दूसरी साइड जो वैदिक कल्चर है वो क्या बोलता है कि ये यज्ञ करवा देंगे मोक्ष मिल जाएगा, ठीक है। जबकि बुद्धिस्ट जो है वो अष्टांगिक मार्ग दे रहे हैं, जैनिस्ट जो है वो अपने अलग पंच महाव्रत दे रहे हैं। तो सबका अपना अपना अलग अलग तरीका है मोक्ष दिलवाने का, समझ रहे हैं।
मोक्ष का, मोक्ष या कि निर्वाण प्राप्ति की सब जो है वो कामना कर रहे हैं इंसान। क्यों? क्योंकि एक भय जो है वो पुनर्जन्म का है ना, रिबर्थ का जो एक भय है वो बिठाया गया है लेटर वैदिक पीरियड से। तो लेटर वैदिक पीरियड से रिबर्थ का कॉन्सेप्ट बताऊंगा आपको मैं, क्योंकि ऋग्वेद में रिबर्थ का कॉन्सेप्ट नहीं है। ऋग्वेद में रिबर्थ को लेकर कोई इंपॉर्टेंट जो मतलब खास जो है वो जानकारी रिबर्थ को लेकर नहीं है। रिबर्थ और ये जन्म जन्म का चक्र, ये जो कॉन्सेप्ट है, इसकी वजह से मोक्ष का जो है वो सिस्टम शुरू होता है। और मोक्ष प्रो-, प्रोवाइड करने के लिए ब्राह्मणिक लोग कहते हैं कि हम ऐसा जो है वो आपका यज्ञ करवा देंगे, इतनी ज़मीन दान दो, इतनी दासियां दो, इतने, इतने जो है वो जानवरों को सेक्रीफाइस करो और आपको मोक्ष मिल जाएगा। ठीक है, दूसरी तरफ बुद्धिस्ट भी बोलते हैं कि दून, दीन दुनिया छोड़ दो, अष्टांगिक मार्ग अपना लो, मोक्ष की प्राप्ति की तरफ बढ़ो। ठीक है, तो सबने अपने अपने, सबने अपने अपने हिसाब से मोक्ष को डिस्क्राइब किया, लेकिन मोक्ष ही प्राप्त करना जरूरी क्यों है, वाई द निर्वाणा? ठीक है, ये कॉन्सेप्ट है, लेटर वैदिक पीरियड में कराऊंगा, अगला लेक्चर आएगा लेटर वैदिक पीरियड। आई होप आपको समझ आता होगा। थोड़े मेरे लेक्चर्स लेंदी होते हैं, लेकिन देखो बिल्कुल सिंपल सी बात है, अगर आप UPSC निकालना चाहते हैं, ठीक है, और केवल प्री नहीं, क्योंकि देखिए मजाक वाली बात रहती है, बहुत सारे टीचर्स प्री ओरिएंटेड पढ़ाते हैं कि प्री निकाल लो, प्री निकाल लो। भैया प्री क्वालिफाइंग नेचर का है, असल लड़ाई है मेंस, और मेंस में काम आते हैं कॉन्सेप्ट, और अगर आपके कॉन्सेप्ट नहीं है तैयार तो नहीं निकलेगा मेंस, कितना मर्जी बार लिख लो। ठीक है, तो कॉन्सेप्ट पर जो है वो पकड़ होनी चाहिए बहुत मजबूत। तो भारत की सोसाइटी को अगर आपको समझना है, अगर मान लीजिए जो कमीशन में जो पैनल बैठा है वो कैसे मान ले कि आप जो है वो एक एसडीएम की कुर्सी पे बैठने के लायक हो, जबकि आपने भारत में भारत की सोसाइटी की जड़ को ही नहीं पकड़ा हुआ। तो ये जो शद उपनिषद वगैरह जो हैं, यहीं से ही जड़ें निकल रही हैं भारत की सोसाइटी की। इनको आप नहीं समझेंगे तो आप कैसे शासन करिएगा। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, ये कॉन्सेप्ट दिमाग में डालना बहुत जरूरी है। इसलिए मैं फैक्ट्स बहुत सारे मैंने ना देखिए, कई सारे बच्चे ऐसे सोचते हैं सर बहुत लेंदी लेक्चर है, भैया बहुत जरूरी है, रिटेन भी तो करना है, दिमाग में टिके भी तो इन्फॉर्मेशन। मैं आपके दिमाग में फैक्ट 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 डालता जाऊं, जल्दी जल्दी सब कुछ रटा दूं, ठीक है, एक, एक मैराथन सेशन में तीन घंटे में पूरा, वैसे मैं आपको करवाऊंगा वो सेशन भी, तीन घंटे में रिविजन कैसे किया जाता है ये भी मैं आपको समझाऊंगा, लेकिन तीन घंटे में पूरा सिलेबस कवर नहीं होता दोस्त। अगर आप करने की कोशिश कर रहे हो तो प्री आप भले ही निकाल लो, मेंस नहीं निकाल पाओगे। मेरे से अभी लिखवा लो, अभी मैं रिटर्न, <laughs> रिटर्न में दे दूंगा आपको कि अगर ऐसे फैक्ट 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 और तेजी तेजी से आप पढ़ते गए और अगर आप मेंस निकाल गए तो समझ रहे हैं, मतलब मेरे बिलीफ्स को कॉन्ट्राडिक्शन हो जाएगा। अगर ऐसा हो हो जाता है और ऐसा हो सकता है तो मैं अपने बिलीफ्स को बदलने के लिए तैयार हूं, लेकिन अभी मैं ये मानता हूं कि डीप स्टडी करना, कॉन्सेप्ट जनरेट करना अनिवार्य है, इसीलिए मैं लेंदी सेशंस लेता हूं, ठीक है। और जो बच्चा असल में पढ़ना चाहता है ना, वही ये देखेगा, उसी के अंदर इतने पेशेंस है देखने के, ठीक है, वही टिकेगा डेढ़ दो घंटा। उसके अलावा जो स्नैप में पढ़ना चाहते हैं उनसे फिर कमीशन निकलना भी नहीं है, मान के चलिए, वो फिर मेंस में लिख भी नहीं पाएंगे। जो डेढ़ घंटा सेशन नहीं सुन सकते वो तीन घंटा लिखेंगे कैसे, ठीक है, सिंपल सी बात। नेक्स्ट देखिएगा, it criticizes the rituals and lay stress on the value of right belief and knowledge. देखिए यहां पर ना, ये आगे मैं बुद्धिस्ट लिटरेचर में आपको डिटेल में समझाऊंगा कि ये उपनिषद कहना क्या चाहते थे। एक्चुअली एक्चुअली उपनिषद जो है ना वो वैदिक और खास तौर पे लेटर वैदिक जो, अ, मतलब ट्रेडिशंस डेवलप हुए थे ना कि ये यज्ञ करवा लो, इतना सेक्रीफाइस दे दो, इतनी भूमि दे दो, भूमि का दान जो है वो इतना खास इंपॉर्टेंस नहीं थी, लेकिन इतनी दासियां दान में दे दो, इतने जानवर दान में दे दो, ठीक है, ये हमें क्लैन दान में दे दो, हम इन्हें क्षत्रिय का टाइटल देते हैं, ये हमारे शूद्र बना दो, ठीक है। तो ये जो बहुत ज्यादा मटीरियलिस्टिक अप्रोच वैदिक कल्चर की डेवलप बन गई थी, डेवलप नहीं थी लेकिन बन गई थी, उसको थोड़ा सा उन्होंने स्पिरिचुअलिटी की तरफ घुमाने की कोशिश करी, राइट बिलीफ की बात करी कि आपको जो है वो यज्ञ वज्ञ के पीछे नहीं पड़ना चाहिए, अपने अंदर, अपने सोल के अंदर ढूंढिए, नॉलेज का पीछा कीजिए, ना कि रिचुअल्स का, ठीक है। The Upanishads are written in classical Sanskrit, not in Vedic Sanskrit. This is again a difference between what? ये एक अगेन एक डिफरेंस है जो वैदिक ट्रेडिशंस है और उपनिषद्स में, ठीक है। वैदिक ट्रेडिशंस जो वैदिक ब्राह्मणिक हैं, सीधा बोल देता हूं, जो वैदिक ब्राह्मण हैं और उपनिषद जिन्होंने लिखे हैं उनमें एक और डिफरेंस है कि क्लासिकल संस्कृत का इस्तेमाल किया उन्होंने, और क्लासिकल संस्कृत से ही धीरे धीरे पाली प्राकृत डेवलप हो जाएगी, ठीक है। It states that goal of the life is to attain salvation, मोक्ष प्राप्ति, which is possible through self control. ठीक है, मोक्ष कहां से मिलेगा? सेल्फ कंट्रोल से। दूसरी तरफ वैदिक ब्राह्मणिज्म क्या कह रहा था? मोक्ष कहां से मिलेगा? यज्ञ से, ठीक है। अब इंपॉर्टेंट उपनिषद देखिए कौन कौन से हैं। Aitareya Upanishad, it talks about the creation of atma and consciousness. So बहुत इंपॉर्टेंट है। ऐतरेय उपनिषद में क्या लिखा है? सोल एंड कॉन्शियसनेस के बारे में जानकारी है। उसके अलावा छंद योग उपनिषद क्या कह रहा है? It deals with rhythm and chanting of mantras. तो छंद योग में क्या है? छंद, छंद हो गया, छंद योग है बेसिकली ये। तो rhythm and chanting of mantras, मंत्र कैसे पढ़ा जाएगा, किस रिदम में पढ़ा जाना है, उस रिदम में उन वाइब्रेशंस से ही जो है वो उन मंत्रों का असर है, ठीक है। It also mentions the childhood of Lord Krishna and describes the sage Ghor Angiras.
अंगिरसा बहुत इंपॉर्टेंट है। लॉर्ड कृष्णा के चाइल्डहुड के बारे में जानकारी हमें कहाँ मिलती है? तो हमें छंद योग उपनिषद में मिलती है। ठीक है, ऋषि घोर अंगिरसा के बारे में जानकारी कहाँ मिलती है? छंद योग उपनिषद में। उसके अलावा कथा उपनिषद टेल्स स्टोरी ऑफ नचिकेतन एंड यम, बहुत इंपॉर्टेंट। नचिकेतन एक छोटे से लड़के थे और मतलब एक ऋषि के लड़के थे और यम हैं हमारे यमराज, तो यमराज और नचिकेतन के बीच में वाद विवाद हुआ डेथ, लाइफ, आत्मा, सोल, इन सबको लेकर। ठीक है, देयर कन्वर्सेशन इन्वॉल्व्स मैन, आत्मन, नॉलेज, मोक्ष वगैरह, इन सब के बारे में जानकारी, जिसमें यम ने समझाया उन्हें कि, और यम ने काफ़ी सारी चीज़ें, मतलब काफ़ी सवाल जो हैं वो समझे भी नचिकेतन के। ठीक है, तो अगर आप हिंदी साहित्य एज ऑप्शनल लेते हैं तो वहाँ पर इन सब चीज़ों का आपको डिटेल में समझना होगा। यहाँ केवल हमें ये फैक्ट है, इनमें कॉन्सेप्ट में हमें घुसना ही नहीं, क्योंकि कॉन्सेप्ट में घुसेंगे तो फिर हमारे सिलेबस से बाहर चला जाएगा। ठीक है, यहाँ पर हमारा केवल फैक्ट आ जाता है, ये आत्रेय उपनिषद, छंद योग, कथा उपनिषद। ठीक है, उसके अलावा नेक्स्ट आएगा बृहदरंका उपनिषद। It talks about the transmigration of Atman, passage on metaphysics and ethics. बहुत इंपॉर्टेंट। बृहदरंका उपनिषद मेटाफिजिक्स के बारे में जानकारी। मेटाफिजिक्स क्या होता है कि इंसान की कॉन्शियस और इस ब्रह्मांड या गॉड और कॉन्शियस का क्या रिलेशन है, या जो सुपरनैचुरल शक्ति है उसको फिजिक्स के साथ जोड़ने की कोशिश अगर की जाए तो उसको मेटाफिजिक्स कहा जाएगा। देखिए, मैं मेटाफिजिक्स में बहुत स्ट्रांग बिलीवर हूं। मेरा मानना यह है कि इस यूनिवर्स में अगर कोई भी घटना घट रही है, ठीक है, कई बच्चे पूछेंगे कि सर आप एथियस्ट हो या नहीं हो, ठीक है, आप क्या भगवान में विश्वास रखते हो या आप नास्तिक हो, ठीक है, तो मेरा जवाब यह है कि इंसान का दिमाग इस लायक नहीं है कि ब्रह्मांड में जितनी भी इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स हैं उन सबको कॉम्प्रिहेंड कर ले। ठीक है, सभी ई एम डब्ल्यूज को कॉम्प्रिहेंड करने लायक कॉन्शियस हमारा नहीं है, या हमें पता नहीं उस कॉन्शियस को कैसे डेवलप किया जाए। ठीक है, सो दैट मीन्स मेरा मानना यह है कि अगर कोई सुपर, सुपर अथॉरिटी है, कोई सुपर शक्ति है, सुपर नेचुरल कोई शक्ति है, तो वो हमारा दिमाग कॉम्प्रिहेंड हो सकता है कि ना कर सकता हो। तो मेरा पर्सनल बिलीफ यह है कि पूरी तरह इस कॉन्सेप्ट को ठुकरा देना कि there is no God just because कि हमारा दिमाग कॉम्प्रिहेंड नहीं कर सकता है, तो मैं ये थ्योरी को नहीं मानता। क्योंकि बहुत सारे लोग ना, एक बिल्कुल बेसिक कोट है कि अगर आप थोड़ा बहुत साइंस पढ़ेंगे ना तो भगवान से विश्वास उठ जाएगा, लेकिन आप बहुत सारा साइंस पढ़ेंगे तो भगवान पे आपका बहुत गहरा विश्वास हो जाएगा। क्योंकि अगर आप मेटाफिजिक्स को पढ़ेंगे ना, ठीक है, metaphysics a very advance form of science, ठीक है, मेटाफिजिक्स को आप पढ़ेंगे तो वो बहुत क्लियरली बोलता है कि हमारा दिमाग बहुत सारी ई एम डब्ल्यूज को प्रोसेस नहीं करता है। आप जहां भी बैठे हैं ना, आपके आसपास करोड़ों अरबों बिट्स इंफॉर्मेशन ऑफ ई एम डब्ल्यूज आपका दिमाग आपकी सेंसेस के माध्यम से रिसीव कर रहा है। ठीक है, कौन कौन सी, टच, विजन, स्मेल, हियरिंग, इन सब के माध्यम से बहुत सारी इंफॉर्मेशन रिसीव कर रहा है, लेकिन बहुत फ्रैक्शन ऑफ दैट को प्रोसेस कर रहा है, जिससे आप देख पा रहे हैं, आप महसूस कर पा रहे हैं, आप सुन पा रहे हैं, आप टेस्ट कर पा रहे हैं, आप सूंघ पा रहे हैं। बहुत कम इंफॉर्मेशन है जो प्रोसेस कर पा रहा है। उसके अलावा बहुत सारी इंफॉर्मेशन है जो अनप्रोसेस निकल जा रही है आपके दिमाग में।
तो मेरा ऐसा मानना है कि मे बी उन अनप्रोसेस्ड इंफॉर्मेशन में से कुछ ऐसी एनर्जीज हैं, कुछ ऐसी फोर्सेज हैं जो हो सकता है कि मतलब कंस्ट्रक्टिव डिस्ट्रक्टिव एनर्जीज हो उनके अंदर, ठीक है, जो कि मतलब ब्रह्मांड क्रिएट करने की एनर्जीज हो उनके अंदर। तो काफी इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। अगर कोई स्टूडेंट मतलब मेरे साथ वाद विवाद करना चाहता है तो इंस्टाग्राम पर डीएम कर दीजिए मुझे, Chauhan underscore sir underscore history, वहां पर हम ये फर्दर कन, मतलब कन्वर्सेशन कर सकते हैं इस बारे में, ठीक है। आगे देखिए, it also contains dialogue between Gargi, बहुत इंपॉर्टेंट भैया, बहुत इंपॉर्टेंट, ठीक है। कहां पर? बृहद, बृहद अरण्यक उपनिषद में गार्गी और यज्ञवल्का नाम के दो ऋषियों के बारे में। गार्गी जो है वो एक महिला ऋषि हैं, एक गार्गी वचन कवि, a female Vedic sage and sage Yajnavalkya on the nature of Atma. So Gargi जाकर भिड़ गई यज्ञवल्का से, और यज्ञवल्का एक बहुत जाने माने ऋषि वैदिक पीरियड के, उनको चैलेंज कर दिया और ठीक ठाक उनको जो है वो अपने नॉलेज का उन्होंने मतलब काफी अच्छा एजुकेटेड जो है वो डिस्कशन हुआ दोनों के बीच में। उस डिश-, उस डिस्कशन, उस आर्ग्यूमेंट की जानकारी जो है वो बृहद आरण्यक उपनिषद में है, बहुत important. Gargi is one of the important female sage of Vedic age, right. Next, the Wasteland, a poem written by T S Eliot draws inspiration from Upanishad. बहुत इंपॉर्टेंट, एक यूरोपियन राइटर हैं, पोएट हैं टी एस एलियट, उन्होंने लिखी है एक पोएम द वेस्टलैंड, जो कि उपनिषद से इन्फ्लुएंस्ड है। किस उपनिषद से? बृहद अरण्यक उपनिषद से। नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट आएगा Mundaka Upanishad. Mundaka Upanishad contains the mantra Satyameva Jayate, which means the truth alone triumphs, used in national emblem of India is borrowed from here, right? So Mundaka Upanishad से निकला है सत्यमेव, सत्यमेव जयते, ठीक है, जो कि क्या है हमारा नेशनल एम्बलम में हमारा मतलब नेशनल स्लोगन है इंडिया का, सत्यमेव जयते, right, truth shall triumph. Next बात, लास्ट बात करें एपिक्स की। सो एपिक्स जो है वो long poetry narrating the deeds and adventure of heroic and legendary figures. Epics of Ramayana was composed by Valmiki and Mahabharata was composed by Ved Vyas. So दो मुख्य हैं, रामायण और महाभारता, ठीक है, जिसमें से रामायण जो है वो वाल्मीकि द्वारा लिखी गई है, ऋषि वाल्मीकि, और महाबाल महाभारत लिखी गई है ऋषि वेद व्यास द्वारा। तो इनके बारे में मुझे कुछ खास बताने की जरूरत नहीं है, हम सब जानते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। सवालों में जब मैं आपको क्वेश्चंस कराऊंगा ना, वहां पर कोई अगर खास चीज आ गई तो उसे जरूर मेंशन कर लूंगा। नेक्स्ट देखिएगा, during the early Vedic period Aryans were mostly confined to Indus region. The Rig Veda refers to Sapt Sindhu. अब देखिए, अब हमें ऋग्वेद में उनके जियोग्राफिकल एक्सटेंट का है ना, उन ऋग्वैदिक और अर्ली वैदिक पीरियड के बारे में देखते हैं अब हम। सो ऋग्वेद में किस ज्योग्राफिकल एक्सटेंट के बारे में पता चलता है हमें, यानी कि हमें ऋग्वेद से क्या पता चल रहा है कि वैदिक लोग कहाँ रहते थे, ठीक है, क्योंकि सारी जानकारी हमें ऋग्वेद से ही मिली है obviously. So Aryans were mostly confined to Indus region. Rigveda refers to Sapta Sindhu or the land of seven rivers. This includes five rivers of Punjab, namely Vitasta, Jhelum, Parushni, Ravi, Sutudri, Sutlej, Asikni, Chenab, Vipasha, Beas और अदर टू कौन कौन सी हैं, सिंधु और सरस्वती। यहाँ मैप में देखिए, ठीक है। तो ये आ गई आपकी सिंधु, ये आपकी वितास्ता आ गई झेलम, अस्कनी चिनाब, पुरुषनी रावी, विपाशा ब्यास, सुतुद्री सतलुज और फिर ये आखिरी में सरस्वती। इन सात रिवर्स के रीजन को सप्त सिंधु रीजन कहा गया है। उसके अलावा यहां पर इधर से जो है वो एक हरकावती और है, गोमती, कुर्मू और कुभा नदी का भी जो है वो काबुल है, ये, ये कुर्मू नदी है और ये गोमती नदी है, इनका जिक्र भी हमें ऋग्वेद में मिला है। लेकिन जो सप्त सिंधु हैं वो ये सात नदियां हैं, ठीक है, और ये इनके वैदिक नाम है, है ना। झेलम प्रेजेंट डे झेलम का वितस्ता, रावी का पुरुषनी, सतलुज का सुतुद्री, चिनाब का अस्कनी, ब्यास का विपाशा, ठीक है, इंडस का सिंधु और सरस्वती तो सरस्वती है ही। आगे बढ़ते हैं। सो इन सात नदियों की जो के जो आसपास का रीजन है, यहां पर ऋग्वैदिक लोग रहा करते थे इस रीजन में, ठीक है। इसके बाद इधर से उन्होंने फिर ईस्टवर्ड मूवमेंट शुरू किया 1000 बीसी के बाद। द पॉलिटिकल लाइफ की बात करें, ऋग्वैदिक लोगों के पॉलिटिकल लाइफ की बात करें, मैंने बोला ना अभी तक हमने उनके लिटरेचर के बारे में समझा, ठीक है, अब हम उनके पॉलिटिकल एडमिनिस्ट्रेटिव, ये उनका पॉलिटिकल एक्सटेंट है, जियो पॉलिटिकल एक्सटेंट ऋग्वैदिक लोगों का, ठीक है। कहां पर रह रहे हैं वो? भारत के नॉर्थ वेस्ट रीजन में, जहां पर सप्त सिंधु, सप्त सिंधु जो रिवर ड्रेनेज सिस्टम है उस ड्रेनेज में वो रह रहे हैं। कौन? शुरुआती आर्यंस या जो ऋग्वैदिक लोग हैं, राइट, नॉट शुरुआती आर्यंस, जो ऋग्वैदिक लोग हैं। Social and cultural life of the early Vedic people can be traced from hymns of Rigveda. So basically हमें ऋग्वेद से ही ऋग्वैदिक लोगों के ज्योग्राफिकल जियोपॉलिटिकल रीजन की जानकारी मिलती है, उनके एडमिनिस्ट्रेशन की, उनके पॉलिटिकल सिस्टम की, उनके सोसाइटी की, उनकी इकोनॉमी की, उनके रिलीजन की, उनके कल्चर की, उनकी लैंग्वेज, ये सारी जानकारी हमें ऋग्वेद से ही मिल रही है, ठीक है। क्योंकि जो, जो आर्कियोलॉजिकल सोर्सेज हैं वो उन पर खास अभी रिसर्च हुआ भी नहीं है वैसे, और वो बहुत कॉन्ट्राडिक्टरी हैं, ठीक है। अगर मैं हिस्ट्री ऑप्शनल जब मैं आपको पढ़ाऊंगा, आएंगे हिस्ट्री ऑप्शनल पर भी हम इवेंचुअली पहुंचेंगे, क्योंकि मैं एक साथ ही सब कुछ नहीं पढ़ा सकता ना, मैं कितना कुछ एक साथ पढ़ा दूं आपको, है ना, ठीक है। सो इवेंचुअली हम हिस्ट्री ऑप्शनल के लेवल तक भी पहुंचेंगे, वहां पर मैं आपको डिटेल में समझाऊंगा ये सारी चीजें, बहुत मजा आएगा। एक बच्चा कुछ पूछ रहा था सर ज्योग्राफी कब पढ़ाओगे? सो ज्योग्राफी मैं आपको जब ये मतलब प्री हमारा हो जाएगा इस साल का, उसके बाद ज्योग्राफी मैं शुरू करूंगा, ठीक है, जी एस वन के लिए। पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशंस की बात करें, the political organisations of early Vedic people was mostly tribal. So किस तरह के पॉलिटिकल ग्रुप में रह रहे हैं ये? ट्राइब बनाकर रह रहे हैं, ठीक है। सो ट्राइब किस पर बेस्ड होती है? किनशिप पर, यानी कि सब जो है वो ताऊ चाचा के होते हैं, रिश्तेदार होते हैं ऑलमोस्ट सारे। The tribe was led by the chief. Tribe का हेड कौन होता था? ऑब्वियसली एक चीफ, यानी कि जो भी या तो सबसे बलशाली इंसान होगा, सबसे दिमागदार इंसान होगा, सबसे समझदार होगा। अब उसने किया क्या होगा, उस कौन सा ऐसा व्यक्ति है जो मतलब चीफ बनने के लायक है? तो बेसिकली ऐसा व्यक्ति जिसने कोई पास्चर लैंड ढूंढा हो, कोई बहुत सारे जानवर गौ धन इकट्ठा किया हो, दूसरे क्लैन को हराया हो, ठीक है, नेचुरल कैलेमिटी से बचा लिया हो, इस तरह का जो समझदार इंसान वो चीफ बन जाता है, right. Who led the wars for cattle and was also protector of entire group. So chief का काम क्या था? युद्ध लड़ना, ठीक है। चीफ का काम क्या है? वॉर करना और गौधन की प्रोटेक्शन करना, है ना। Next is the entire village participated in wars. पूरा का पूरा विलेज, विलेज के सभी पुरुषों को युद्ध में भाग लेना पड़ता था। किनशिप वाज हेरिडिटरी, ठीक है, राजा के बाद राजा का पुत्र राजा बनेगा, ऐसा मतलब डेफिनेट नहीं था, आगे मैं आपको बताऊंगा। हेरिडिटरी यहां पर जो है वो देखने को मिली है हमें, लेकिन दैट इज किनशिप, ठीक है, किनशिप हमें हेरिडिटरी देखने को मिली है, लेकिन कहने का मतलब एक क्लैन जो है वो सब एक परिवार ही हुआ करता था, ठीक है, ऑलमोस्ट एक पूरा क्लैन परिवार हुआ करता था। आज भी कई ऐसे गांव हैं, अगर मैं जिस गांव से बिलोंग करता हूं, हमारा पूरा का पूरा गांव ही चौहान लोगों का ही है। हम पूरे मतलब सभी लोग जो हैं वो एक ही मतलब सरनेम के हैं, और मतलब कहा यह जाता है कि दो शुरुआती भाई थे, उनकी हम सारी संतानें हैं, ठीक है। तो इस तरह के क्लैंस हुआ करते थे, तो इसीलिए हमारे यहाँ, यहाँ पर भी जो है वो अभी भी इस तरह के क्लैंस मौजूद हैं। क्लैंस ही कह लीजिए, वो, वो पूरा परिवार ही है, वो किनशिप ही है पूरी की पूरी, ठीक है। और अन्य आप अपने गांव में देखिएगा कि क्या आपके यहाँ इस तरह के हैं या मिक्स हो गए हैं, मतलब एक गांव में कई तरह के जो है वो परिवार रह रहे हैं, ठीक है। हमारे यहाँ ऑलमोस्ट जो है वो एक गांव पूरा का पूरा एक ही परिवार का होता है। द किंग और the chief enjoyed a position of preeminence in the tribe, ठीक है। किंग को बलि मिलती थी क्योंकि किंग वॉर में जिताता था, तो किंग को सब जो है वो सम्मान करते थे ऑब्वियसली उसका, ठीक है। किंग के लिए वर्ड यूज होता था राजन।
ठीक है, he was required to be like Indra and in valour, Mitra in kindness and Varun in virtues. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक राजन की खूबियां किन देवताओं से मिलनी चाहिए। सो इंद्र, मित्र और वरुण। ठीक है, सो इंद्र जैसा जो है वो शौर्य होना चाहिए था, वे-, अ, इंद्र जैसा वेलर, मित्र जैसी काइंडनेस, मित्र नाम में ही मित्र है, राइट, और वरुण जैसे वर्चूज। ठीक है, वर्चूज यानी कि जैसा वो जो भी वो काम कर रहा है वो मतलब वो वरुण जैसे होने चाहिए, फैसले वगैरह उसके, उसके एक्शंस वगैरह। एडमिनिस्ट्रेशन की बात की जाए सो पॉलिटिकल हिस्ट्री में कुछ खास है नहीं। ठीक है, पॉलिटिकल हिस्ट्री में हमें यह ध्यान रखना है कि उनका जियो पॉलिटिकल रीजन कहाँ है। सो जियो पॉलिटिकल रीजन सप्त सिंधु रीजन के आसपास। एडमिनिस्ट्रेशन इज समथिंग जहां से सवाल बनता है। द चीफ और the king was the centre of administrative system. Obviously king centre है, लेकिन किंग जो है वो सारी शक्ति ऋग्वैदिक पीरियड में किंग के पास नहीं थी। देखिए, ऋग्वैदिक से लेटर वैदिक में पॉलिटिकल शक्ति में या एडमिनिस्ट्रेशन में बदलाव ये आया है कि जो शक्ति है ऋग्वेद में वो किंग के पास पूरी शक्ति नहीं है। किंग वॉर करता है, लेकिन किंग के चयन का काम करती है सभा और समितियां। ठीक है, the king was assisted by a number of officials like purohit. King को असिस्टेंट दे रहे हैं पुरोहित, याद रखेंगे प्रीस्ट के लिए वर्ड यूज हो रहा है पुरोहित। सेनानी यानी कि जनरल ऑफ आर्मी, जो पूरे क्लैन की आर्मी है उसका हेड रहेगा सेनानी। ग्रामीणी यानी जो विलेज है उसका हेड, और स्पाश यानी कि स्पाइस। सो एक, एक ऋग्वैदिक कोई किंगडम आप मान के चलिए, एक ऋग्वैदिक किंगडम के अंदर जो है वो बहुत सारे विलेजेस हो सकते हैं। ठीक है, उन विलेजेस का जो है वो विलेज हेडमैन है, उन विलेजेस में स्पाइस छोड़े हुए हैं, उस विलेज हेडमैन को कहा जाएगा ग्रामीणी। ध्यान रखेंगे, विलेज हेडमैन को कहा जाएगा ग्रामीणी। स्पश यानी कि स्पाइस छोड़े हुए हैं, बहुत जरूरी है कि कहां पर और वो किसके लिए, किस काम के लिए छोड़े गए हैं स्पाइस, कि कहां पर पास्चर लैंड ज्यादा है, किसके पास कितना गौधन है, ये सब चीजें ढूंढने के लिए। ठीक है, purohit was the most important officer of the state, बहुत इंपॉर्टेंट। क्यों? क्योंकि पुरोहित के कहने पर ही यज्ञ हो रहा है, वो सारे काम पुरोहित ही करवा रहा है। तो देवताओं के साथ, समझ रहे, यहां पर धीरे धीरे डेवलप हो रहा है पुरोहितों का काम देवताओं से इंसान को जोड़ने का, लेकिन ऋग्वेद में उतना प्रोमिनेंस नहीं थी उस काम को, लेटर वैदिक पीरियड में हुई। Vashishtha and Vishwamitra were the two important priest in Rigvedic period. ये इंपॉर्टेंट आ गया, ऋग्वैदिक सेजेस के नाम। ठीक है, सो गार्गी एक आ गई इंपॉर्टेंट, वशिष्ठ और विश्वामित्र आ गए, जिसमें से वशिष्ठ को कंजर्वेटिव और विश्वामित्र को लिबरल कहा गया है। ये एज अ फैक्ट आपको, मैटर ऑफ फैक्ट आपको ध्यान रखना है ये। ठीक है, इसके कॉन्सेप्ट में उतरेंगे हम कल्चर वाले पार्ट में।
Vishwamitra compose the Gayatri Mantra to widen the Aryan world. बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट। गायत्री मंत्र का काम क्या है? आर्यन वर्ल्ड को एक्सपेंड करना। जहां जहां पर गायत्री मंत्र गूंजेगा वो रीजन आर्यंस का हो गया। किसने लिखा है? विश्वामित्र ने। The kings did not maintain any regular और स्टैंडिंग आर्मी। क्या कोई स्टैंडिंग आर्मी थी? तो स्टैंडिंग आर्मी आपको मगध एम्पायर जब डेवलप हुआ है ना, वहां जाके आपको स्टैंडिंग आर्मी डेवलप होती हुई नजर आएगी। उससे पहले इस तरह की स्टैंडिंग आर्मी का मतलब क्या है कि आपने मान लीजिए 100, 200, 1000 आदमियों को अपने लिए मरने के लिए तैयार कर रखा है, तो उनको ट्रेनिंग देना, उनको हथियार देना, उनको रहने की जगह देना, उनको खाना देना, उनके अगर वो मरने के लिए तैयार हो रहे हैं तो उनकी सुख सुविधाओं का सारा ख्याल रखने के लिए बहुत सारा धन लगता है। ऋग्वैदिक पीरियड में इकोनॉमी स्ट्रांग नहीं थी क्योंकि पेस्ट्रल इकोनॉमी थी, इसलिए जो है वो कोई स्टैंडिंग आर्मी नहीं थी। लेकिन पूरा का पूरा गांव लड़ने पहुंच जाता था। क्यों? क्योंकि पूरा का पूरा गांव जो है वो ताऊ चाचा ही होते थे, रिश्तेदारी होते थे, राइट। सो अगर कोई एक मान लीजिए भारतवर्ष है तो उसके अंडर जितने भी विलेजेस है ना, अब मैं आपको इनकी जो एडमिनिस्ट्रेटिव हायरार्की है वो भी बताऊंगा, वहां पर करते हैं बात डिस्कस, ठीक है। The kings did not maintain regular army. Next point आ गया ना कि क्या रेगुलर आर्मी थी या नहीं थी। तो रेगुलर आर्मी ना ही ऋग्वैदिक पीरियड में, ना ही लेटर वैदिक पीरियड में। लेटर वैदिक पीरियड के बाद महाजनपद पीरियड से हमें धीरे धीरे जो है वो उसमें भी महाजनपद जो मगध महाजनपद बना है वहां पर हमें स्टैंडिंग आर्मी डेवलप होती हुई नजर आ रही है, क्योंकि महाजनपद पीरियड से हमें करेंसी भी डेवलप होती हुई नजर आएगी, ठीक है। इकोनॉमी भी यहाँ सबसे ज्यादा स्ट्रांग, अर्बनाइजेशन, सेकंड अर्बनाइजेशन हमें महाजनपद पीरियड में नजर आएगा। So standing armies, central army, ये सारी चीजें यहाँ पर डेवलप होती हुई नजर आएंगी, ठीक है। So there were no standing armies in Rig Vedic और later Vedic period. That means up till 600 BC there was no standing army, right. After that धीरे धीरे स्टैंडिंग आर्मी डेवलप हुई है। At the times of war he mustered militias, यानी गांव गांव जाकर ढोल नगाड़े बजाकर इकट्ठा किए जाते थे सैनिक, right. The army mainly consisted of patti यानी इन्फेंट्री, इन्फेंट्री यानी पद सेना, पद सैनिक यानी जो पैरों पर चल रहे हैं उनके लिए वर्ड इस्तेमाल हो रहा है पत्ती एंड रथिन। रथिन मतलब जो चैरियट वॉरियर्स हैं जो रथ पर चल रहे हैं। सो दो तरह के सैनिक होते होंगे, एक जो घोड़े और रथ पर बैठे हैं, एक जो पैदल चल रहे हैं। तो पैदल चल रहे हैं पत्ती, क्योंकि हाथियों का भी, हाथियों को टेम करने का ध्यान रखेंगे। हाथियों को, हाथियों के बारे में ऋग्वैदिक लोगों को जानकारी थी, लेकिन उनको सेना में भर्ती करने का काम जो है वो नहीं किया था ऋग्वैदिक लोगों ने, ठीक है। The weapons were made of copper और इट्स अलॉय। क्या आयरन के वेपन्स ऋग्वैदिक लोगों के पास थे? नॉट लेटर वैदिक। ऋग्वैदिक लोगों के वेपन्स जो हैं वो कॉपर और उसके अलॉयज यानी ब्रॉन्ज वगैरह के, ठीक है। Use of coat of mail, chained mail armour जो है वो कवच इस्तेमाल किया जाता था, हेलमेट पहना जाता था, ठीक है। ये ऋग्वैदिक एज की जो सैन्य प्रमुख थे वो हेलमेट वगैरह ये सब पहना करते थे, right. The soldiers were organised into unit known as, अब देखिए ये बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि ये पूछा भी गया है, ठीक है।
सोल्जर्स की रैंक्स क्या क्या होती थी? तो सबसे ऊपर सरधा नाम के सोल्जर्स, सोल्जर्स, ठीक है, उसके नीचे व्रत और फिर उसके नीचे गण। कई जगहों पर यह लिखा हुआ मिलेगा कि ये क्या है, ये डिफरेंट डिफरेंट वॉरिंग क्लैंस भी हैं, तो आप इस तरह भी कंसीडर कर सकते हैं, क्योंकि सोल्जर्स की क्लासेस हैं ये, सरधा सोल्जर्स, व्रत सोल्जर और गण सोल्जर, ठीक है। सो सोल्जर्स को इन तीन डिविजन्स में ऑर्गेनाइज किया गया है, ध्यान रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट। टर्मिनोलॉजी पर सवाल, टर्मिनोलॉजी पर ये पत्ती रथिनी, ये सारे टर्मिनोलॉजी पर सवाल हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखेंगे आप इनका। There is no mention of tax collecting officer, बहुत इंपॉर्टेंट। जब इकोनॉमी ही नहीं है, ठीक है, टैक्स कलेक्शन का मतलब क्या बनता है? टैक्स कलेक्शन का मतलब यह है कि राजा सेंटर बहुत स्ट्रांग है, और राजा सेंटर स्ट्रांग कब होता है? जब इकोनॉमी हो किसी तरह की। लेकिन जब पेस्टरल इकोनॉमी है तो शासक को अपनी सभा समिति पर डिपेंडेंट रहना पड़ रहा है अथॉरिटी के लिए, क्योंकि शासक को चुनकर अथॉरिटी में बिठाई सभा समिति रही है, और जब कुछ उग ही नहीं रहा तो वो टैक्स लेगा किस बात का, ठीक है। तो टैक्स लेना बेसिकली आप गुंडागर्दी भी मान सकते हैं इसे, टैक्स लेना एक तरह से, ठीक है, और जबरदस्ती लिया जा, लिया जाएगा आगे महाजनपद पीरियड से टैक्स। तो एक पॉइंट ध्यान रखिए आप, केओस इज द ऑर्डर, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट फ्रेज है, इसको समझने की कोशिश कीजिए, that chaos is the order. Next देखिएगा, regular tax collection was limited as the economy was mainly pastoral and not food producing, ठीक है। सो जब फूड प्रोड्यूसिंग यानी कि एग्रीकल्चरल इकोनॉमी डेवलप होगी, यानी लेटर वैदिक पीरियड के बाद महाजनपद पीरियड से हमें धीरे-धीरे टैक्स कलेक्शन डेवलप होता हुआ, डेवलप तो लेटर वैदिक से ही हो जाएगा, लेकिन बड़े लेवल पर इवॉल्व होगा क्योंकि तब सिटी स्ट्रक्चर एस्टेब्लिश होंगे ना महाजनपद काल में, राइट, महाजनपद पीरियड में, तो वहां पर टैक्स कलेक्शन हमें एविडेंट होगा बहुत प्रोमिनेंस में। लेकिन लेटर वैदिक से ही धीरे-धीरे टैक्स कलेक्शन शुरू हो जाएगा, ठीक है। ऋग्वैदिक में नो टैक्स कलेक्शन क्योंकि इकॉनमी पेस्ट्रल है। द चीफ, लेकिन चीफ को जो है वो अपनी मर्जी से या कुछ कंपलसरी बलि तो दी जाती थी, ठीक है। अब इस बलि में हो सकता है कि कोई कैटल दिया जा रहा हो, या हो सकता है कि जो भी एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है वो दिया जा रहा हो, या हो सकता है कि कोई सर्विस दी जा रही हो, है ना। यानी कि जो चीफ है उसके जानवरों को चराने ले गए, जो चीफ है उसके जानवरों की प्रोटेक्शन कर ली, तो यानी कि इस तरह की सर्विसेज देकर चीफ को जो है वो मतलब, अ, बलि दी जाती, तो वो वॉलेंट्री ऑफरिंग है, ठीक है, आप अपनी मर्जी से देना चाहे दे सकते हैं, ऑब्लिगेटरी नहीं है। There were no special officers for justice, justice के लिए कोई ऑफिसर नहीं था, ध्यान रख, ध्यान रखेंगे ये, क्योंकि ये ऋग्वैदिक और लेटर वैदिक में हमें डिफरेंस देखने को मिलेगा। ऋग्वैदिक, लेटर वैदिक, महाजनपद काल, हम देखेंगे, इन तीनों को कंपेयर करेंगे, सवाल बनेंगे ना, क्योंकि हम चेंज समझ रहे हैं, हम चेंज समझेंगे। हम पहले मैं यहाँ पर डिस्क्लोज कर ही देता हूँ, जब मैं आपको रिवीजन करवाऊंगा ना, जो मैराथन सेशंस लेंगे, उसमें हम ये प्रोसेस ऑफ चेंज को समझेंगे कि बदलाव क्या क्या आया। पहले हम पढ़ लेते हैं सारा क्या था, फिर हम प्रोसेस ऑफ चेंज को समझेंगे कि बदलाव क्या क्या आया, बहुत मजा आएगा, ठीक है। Spies were employed to keep an eye on theft and burglary, क्योंकि बहुत आसानी से जानवरों को चुराने का काम किया जाता था, तो स्पाइज यानी कि स्पाश जो है वो उसी काम पर लगाए जाते थे। उसके अलावा Vrajpati was the officer who enjoyed authority over a large land and pasture grounds. So अब देखिए पैस्चरल ग्राउंड था, ठीक है, पैस्चर का काम था जानवर चराने का, तो उस पैस्चरल ग्राउंड को किसी की अथॉरिटी में भी होना है, तो किसकी अथॉरिटी में था? व्रजपति के, बहुत important. So Vrajpati was the person responsible for pastoral land. He led Graminis to the battle. अब ये व्रजपति जो है वो पैस्चरल लैंड को प्रोटेक्ट कर रहा है। दैट मीन्स प्रोटेक्ट किसके माध्यम से करेगा? अकेला तो खड़ा नहीं होगा ना, यानी कि उसके अंडर कुछ सोल्जर्स होंगे, उसके अंडर जो सोल्जर्स थे उनको कहा गया ग्रामीणी, यानी कि ये ऐसे वॉरिंग जो है वो फैमिलीज बनी जो कि पास्चर लैंड को प्रोटेक्ट करती थी, किसके कहने पर? व्रजपति के कहने पर। और इवेंचुअली ग्रेजुअली ग्रामीणी ने जो है वो व्रजपति को रिप्लेस कर दिया और पेस्चरल लैंड को प्रोटेक्ट किया ग्रामीणी। तो यहां पर हमें वैदिक फ्यूडलिज्म देखने को मिल रहा है। ये बहुत रिलेटिवली अनकन्वेंशनल टर्म है, इस पर मैं रिसर्च जो है वो कर रहा हूँ और फाइनल हो सकता है कि भविष्य में मैं लिखूं भी इस पर। वैदिक फ्यूडलिज्म, फ्यूडलिज्म पर या इवेंचुअली फ्यूडलिज्म किस तरह जो है वो मतलब खा गया सिविलाइजेशंस को, यस मतलब केओस इज द ऑर्डर जो है वो कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखते हुए मेरी, मेरी रिसर्च चल रही है। तो उसमें फ्यूडलिज्म एक एस्पेक्ट है, उसमें वैदिक फ्यूडलिज्म में ये एक पॉइंट आता है कि व्रजपति की जगह ग्रामीणी ने ले ली, तो व्रजपति एक बड़े पैच ऑफ लैंड को कंट्रोल कर रहा है, पैस्चरल लैंड को, ग्रामीणी छोटे छोटे पैच ऑफ लैंड को कंट्रोल करने लगे। व्रजपति की जो अथॉरिटी है वो घट गई, यानी डिसेंट्रलाइजेशन हो गया, यानी फ्यूडलिज्म फैल गया, ठीक है। तो फ्यूडलिज्म वाले कैरेक्टरिस्टिक्स आ गए। सो वैदिक में, वैदिक पीरियड में क्या फ्यूडलिज्म वाले कैरेक्टरिस्टिक्स थे, इस पर थोड़ा सा मैं पढ़ने की कोशिश कर रहा हूं, तो आपके कंसर्न नहीं है, हिस्ट्री ऑप्शनल में आते हैं इस तरह के पॉइंट्स। अगर आप हिस्ट्री ऑप्शनल पढ़ रहे हैं तो तब आप इस सेंस में सोचना शुरू करेंगे, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट देखते हैं एडमिनिस्ट्रेटिव डिविजन्स में बांटते हैं अब। तो ये इंपॉर्टेंट टर्म्स आ गई ना हमारे पास, ठीक है, और बहुत इंपॉर्टेंट छोटी छोटी चीजें टैक्स के बारे में, ठीक है, बलि के बारे में, ठीक है, गायत्री मंत्र, ऋषि, ये सब जो इंपॉर्टेंट टर्म्स और फैक्ट्स हम देखते जा रहे हैं, एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिए इन्हें। The lowest unit of Rigvedic society was the patriarchal family of Kula. अब देखिए, अब मैं पूरी की पूरी ऋग्वैदिक सोसाइटी को बांटता हूं, तो सबसे लोएस्ट में कौन है? सबसे लोएस्ट में है आपकी कुल।
ठीक है, यानी कि एक family. Number of families bound together by kinship, ties of blood formed a clan. ठीक है, एक कुल में, जैसे मैं बोल रहा हूं ना, मान लीजिए मैं चौहान कुल से हूं और मेरा जो पूरा गांव है उन सब में सब, सब हम चौहान हैं और सब जो है वो क्या है, ताऊ चाचा के हैं। ठीक है, तो हमारी वो सब एक गांव जो है वो पूरा क्या हो गया, वो क्लैन। तो ये क्लैन जो है वो क्या है, बेसिकली कुल से ऊपर क्लैन है और एक क्लैन के अंदर क्या है, सारे जो हैं वो एक ही परिवार के लोग हैं, भाई भतीजे हैं। और the grama consisted of several families. ठीक है, सो कई कुलों से यानी कि कई फैमिलीज से जुड़ के क्लैन बने हैं और ऐसे कई क्लैन से जुड़कर जो है वो क्या बन रहा है, एक, एक विलेज बन रहा है, यानी कि ग्राम बन रहा है। ठीक है, एक ग्राम के अंदर कई सारी फैमिलीज हैं, छोटे छोटे क्लैन्स हैं। It was under a headman known as Gramani. इस ग्राम के अंडर जो है वो कौन है, ग्रामणी है। अ, उल्टा बोल दिया मैंने। ये ग्राम जो है वो किसके अंडर है, ग्रामणी के अंडर है। So administrative head of a village is, village was Gramani. ठीक है, सो फैमिली का हेड कौन है, कुलपति वाज द फैमिली हेड। ग्राम का हेड कौन है, Gramani. Several villages formed a vis. So कुल, कुल के ऊपर ग्राम, ग्राम के ऊपर विस। ठीक है, कुल का हेड कुलपति, ग्राम का हेड ग्रामणी, विस का हेड, हेड विस्पति, बहुत इंपॉर्टेंट। He was military leader. अब विस्पति के पास जो है वो मिलिट्री अथॉरिटी है। मिलिट्री का काम क्या है, गौधन की प्रोटेक्शन, पेस्चरल लैंड की प्रोटेक्शन। ठीक है, मिलिट्री करती क्या है, इकोनॉमिक सिस्टम को बचा कर रखती है, जियोपॉलिटिकल रीजन को कंट्रोल करके रखती है। लेकिन पेस्चरल लैंड है इनका जियोपॉलिटिकल रीजन, राइट, जो बेहतर होगा वो अपना। सो विस्पति के अंडर जितने भी ग्रामीणी हैं वो लड़ते हैं, ग्रामीणी के अंडर जो है वो कुल हैं। आगे बढ़ते हैं। The vishes formed a jan और the tribe whose members were bound together by ties of kinship. So कुल, कुल के ऊपर ग्राम, ग्राम के ऊपर विस, विस के ऊपर कौन है, जन, right. Gopa was the head of Jan. So कुल का हेड कौन है, कुलपति, ग्राम का हेड कौन है, ग्रामणी, विस का हेड कौन, विश्पति, और जन का हेड कौन है, गोपा। ठीक है, गोपाल लिख दिया मैंने, यानी कि जो गौ को पाल रहा है, और गौ वाज देयर धन ना, राइट। सो गौ को आप ट्रेजर या धन के साथ जोड़ सकते हैं। सेवरल जनाज फॉर्म्ड जनपद, इन सब जनों से मिलकर कौन बनता है, जनपद। ठीक है, और द किंगडम, राजन और the king was the head of जनपद, और जनपद का हेड कौन है, राजन। So this was the administration hierarchy. कुलपति, ग्रामीणी, विश्पति, गोपा राजन, ठीक है। Some of the tribal kingdoms during the Rigvedic period was Bharatas, Matsya, Yadu, Purus, ये सब कुछ जो है वो ट्राइबल किंगडम्स हैं, ठीक है। यानी कि उनके हेड जो हैं वो राजन, राजन के अंडर कौन होंगे? गोपा, गोपा के अंडर विश्पति, विश्पति के अंडर ग्रामी और ग्रामीणी के अंडर कुलपति, यानी एक फैमिली का हेड, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, पॉपुलर असेंबलीज की बात करें तो अब एक राजन के अंडर क्या क्या समझ रहे हैं आप? तो देखिए अगर ये एक किंगडम है तो इसके अंडर क्या होंगे? बहुत सारी, बहुत सारे जन होंगे, ठीक है। ये जनपद है, एक जनपद है, इस एक जनपद के अंदर बहुत सारे जन होंगे, ठीक है। हर एक जन में बहुत सारे विष होंगे, ठीक है। हर एक विष में बहुत सारे फर्दर क्या होंगे? ग्राम होंगे, और हर एक ग्राम में बहुत सारे कुल होंगे, ठीक है। तो ये आप मान के चलिए दिस वाज द एडमिनिस्ट्रेटिव व्यवस्था। कुल, ग्राम, विष, जन, जनपद, कुलपति, ग्रामिणी, विश्पति, गोपा, राजन, ठीक है। अब देखते हैं पॉपुलर असेंबलीज कौन कौन सी हैं। आई होप आपको ये हायरार्की समझ आई होगी, ठीक है। The Aryans had their own folk assembly known as Vidatha, meant for the economic, social and military purpose, ठीक है। सो एक फोक असेंबली यानी जनता की असेंबली थी जिसका नाम था विदथ, ठीक है। सो विदथ का काम क्या है? विदथ जनता की असेंबली है, ध्यान देंगे आप। विदथ का काम है इकोनॉमिक और यानी कि पेस्चरल लैंड को कंट्रोल करना, जानवरों को कंट्रोल करना, सोसाइटी में क्या झगड़ा हो रहा है, किसका क्या डिस्प्यूट है, वो सब सॉल्व करना, और मिलिट्री पर्पस विदथ का काम। उसके अलावा किंग कंसल्टेड, तो ये तो है लोगों की विदथ, ठीक है। किंग की कंसल्टेशन के लिए दो बॉडीज हैं, सभा और समिति, ठीक है। Two bodies acted according to their decision in terms of administrative work. पहली है सभा, body of selected elders whose main work was to advise king. तो देखिए जो जनता या जो कॉमन एक मान के चलिए कि एक ग्रुप है वो है विदथ, ठीक है। विदथ क्या होगा कि मान लीजिए एक कोई ग्राम है, उसके जितने भी प्रोमिनेंट लोग हैं या चार पांच ग्राम के प्रोमिनेंट लोग आपस में जो है फैसला ले रहे हैं, ठीक है। लेकिन राजा की मदद करने के लिए, किंग की मदद करने के लिए सभा और समिति दो इंपॉर्टेंट क्या है, ये एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडीज हैं, जिसमें से सभा जो है वो क्या है, सभा सिलेक्टेड एल्डर्स हैं। अब ये सिलेक्टेड एल्डर कहां से सिलेक्ट किए जाएंगे? जनों से। जनों में से कहां से सिलेक्ट किए जाएंगे? विश्व में से। विश्व में से कहां से? ग्राम में से, ठीक है। तो इस तरह से जो भी सिलेक्टेड एल्डर्स हैं वो बैठते हैं सभा में, ऋषि वगैरह बैठते हैं सभा में, जो कि एडवाइस करते हैं किंग को। It's, it also functioned as court of law and tried criminal cases. So justice देने का काम कौन कर रही है? सभा कर रही है, बहुत इंपॉर्टेंट। राजा के साथ ऑब्वियसली मिलकर जस्टिस देने का काम कौन कर रही है? सभा। क्योंकि यहां पर ध्यान दें, राजा के पास ज्यादा शक्ति है नहीं। क्यों? क्योंकि राजा के पास इकोनॉमी नहीं है, राइट। राजा को डिपेंडेंट रहना पड़ रहा है सभा और समिति पर। The head of sabha was known as sabhapati. Obviously पति वर्ड का इस्तेमाल किया जाता है हेड के लिए, तो सभापति। समिति आ गया। It was the most popular assembly and included common people. अब सभा में एल्डरली समझदार लोगों को बिठाया जाता है, समिति में कॉमन लोग बैठ सकते हैं। दैट मींस वुमन, वुमन सभा में भी हो सकता है लेकिन बहुत रेयर, लेकिन समिति में वुमन जो है वो कॉमन है। तो किसी ग्राम की या किसी जन लेवल की जो प्रोमिनेंट वुमन है, ठीक है, वो समिति में मेंबर बन सकती हैं। समिति mainly dealt with political business of state. तो राजा की मदद करना का काम सभा का और राज्य की मदद करने का काम किसका? समिति का, पॉलिटिकल मैटर्स को समझाना। It also use to elect the king. राजा कौन चूज करेगा, क्या सभा करेगी या समिति? तो राजा का चयन जो है वो समिति के हाथ में है, ध्यान रखना है आपको। The head of samiti was known simply as pati. ठीक है, समिति के हेड को पति कहा जाएगा या समिति पति कहा जाएगा। सोसाइटी की बात करें तो समझ आया आपको एडमिनिस्ट्रेशन? एडमिनिस्ट्रेशन बटा हुआ है किससे? कुलपति, ग्रामीणी, विश्पति, गोपा और राजन। और फिर राजन की मदद कौन कर रहे हैं? सभा समिति और विदथ। विदथ क्या है? कॉमन लोगों की, यानी कि एक मतलब मोस्ट कॉमन, अ, आप मान सकते हैं कि एक काउंसिल है जो कि इकोनॉमिक सोशल मिलिट्री पर्पस के लिए। उसके अलावा राजा स्पेसिफिक की मदद करने के लिए सभा और समितियां हैं, इसमें समिति जो है वो पॉलिटिकल एस्पेक्ट को सम-, संभा-, संभालती हैं और राजा की मदद करना, लॉ बनाना, जस्टिस देने का काम जो है वो कौन करती है? सभा। ठीक है, आगे देखिए सोसाइटी की बात करें, the basis of social structure was kinship. ठीक है, सोसाइटी कैसे बटी हुई थी? भाई भतीजे, ताऊ चाचा के, मतलब रिश्तेदारी थी। ठीक है, यानी कि जो रिश्तेदार हैं वो एक साथ रहेंगे, राइट, और जो रिश्तेदार हैं वो एक नाम से जाने जाएंगे। ठीक है, उनकी जो किनशिप है वो उनकी आइडेंटिटी है, जो कि आज तक है भारत में, ट्रू है, right. Identity of man, man का मतलब दोनों, मतलब human, was decided by his clan. People were loyal to their tribe और जन and gave it utmost importance. So देखिए, एक जनपद कभी ना कभी एक जन था, एक राजन किसी जन का हेड था जिसने बाकी सब जनों को अपने कंट्रोल में ले लिया। ठीक है, और वो शुरू एक विलेज से ही हुआ था, एक कोई ग्रामीण था जिसने धीरे-धीरे एक विश अपने कंट्रोल में लिया, जिसने फिर धीरे-धीरे एक जन अपने कंट्रोल में लिया, फिर आस पड़ोस के जनों को सब्जुगेट करके एक जनपद बना दिया। और फिर आस पड़ोस के जनपदों को जब किसी ने सब्जो-, सब्जुगेट कर लिया तो वो महाजनपद बन गया। आस पड़ोस के महाजनपदों को किसी ने सब्जुगेट कर लिया तो वो एक एम्पायर बन गया। समझ रहे हैं आप? इस तरह धीरे-धीरे ऊपर बढ़े हम, मतलब भारत में पॉलिटिकल हिस्ट्री इस तरह सेंट्रलाइजेशन की तरफ बढ़ी है। सो यहां पर हमें ध्यान देना है, ऋग्वेद से, लेटर वेद से, महाजनपद पीरियड से मौर्यन काल तक सेंट्रलाइजेशन होगा, फिर मौर्यन काल के बाद धीरे-धीरे डिसेंट्रलाइजेशन का खेल होगा। ठीक है, सो ग्रामीण लेवल से विश लेवल पर गए, फिर विश से मतलब जन, जनपद, महाजनपद और एम्पायर, ठीक है। There was consciousness of physical appearance among the people. लोग जो है वो रंग को लेकर बहुत कॉन्शियस थे। जो आर्य थे वो आर्य इसीलिए थे क्योंकि वो वाइट थे, श्वेत वर्णी थे, ठीक है, गोरी चमड़ी के थे। और जो दस्यु है वो लोअर रैंक सोसाइटी में इसलिए इसलिए था क्योंकि उसका रंग जो है वो काला था, राइट। वर्ण was the term use for, वर्ण जो है वो स्किन कलर के लिए इस्तेमाल किया गया, ना कि ऋग्वैदिक काल में वर्ण जो है वो मुख्य, शुरुआत में वर्ण स्किन कलर के लिए इस्तेमाल हुआ है, ठीक है। Use for colour which provided the identity mark for their social order, right. Rigveda mentions Arya and Das वर्ण, दो वर्ण ऋग्वेद में मुख्य तौर पर, ध्यान देंगे आप, ऋग्वेद में मुख्य तौर पर दो वर्णों का जिक्र हुआ है, एक आर्य और दास। आर्य श्वेत, दस्यु श्याम, यानी आर्य whites, Dasyu dark races, brown races. The Aryans were fair colored while the indigenous population was dark. The Dasas and Dasyus were treated as slaves. बहुत इंपॉर्टेंट, जो डार्क कलर का है वो स्लेव है। सो, आज भी ये बेसिक इंस्टिंक्ट है वैसे इंसान की कि अंधेरे से डरना, क्योंकि अंधेरे में अननोन होता है और अननोन हमारा दिमाग सर्वाइवल के लिए ट्रेंड है और इसलिए हम अननोन से डरते हैं, ठीक है। तो डार्क को वाइट्स ने डार्क को जो है वो अपने से इंफीरियर घोषित कर दिया है। This is a natural code in our brain because we are naturally organism designed for survival and darkness is our enemy, right? Darkness में कोई भी जानवर छुपा हुआ बैठा हो सकता है, इसलिए डार्कनेस से हमारा दिमाग प्रिपेयर्ड है डरने के लिए, उसके प्रति अलर्ट रहने के लिए, राइट। सो ये एक आप जो है वो सोच के देखिए इस कॉन्सेप्ट को। Slaves, mainly women, were meant for domestic purposes and were given as gifts to priests. तो दासियां, खासतौर पे लड़कियां जो है वो प्रीस्ट को दी जाती थी, प्रीस्ट के हाउस होल्ड में काम करने के लिए और अन्य प्लेजर एक्टिविटीज के लिए भी, ठीक है। Social inequalities in tribes emerged as the tribal chief and the priest acquired a large share of loot at the cost of kinsmen. अब देखिए ऊंच नीच कब होने लगा। अब अकॉर्डिंग टू मार्क्सिज्म, मार्क्सिज्म के अकॉर्डिंग जो प्रिमिटिव पीरियड था वो प्रिमिटिव कम्युनिज्म का पीरियड था, यानी कि जो शुरुआती सोसाइटीज थी इंसान की, उसने इंसान ने या शुरुआती जो प्रिमिटिव जो मतलब विलेज कल्चर्स थे उन्होंने सब कुछ आपस में बांटा। तो अगर आप ऋग्वैदिक पीपल को जो प्रिमिटिव कम्युनिज्म जिसको मार्क्सिज्म ने कहा है उसके साथ अगर आप जोड़ के देखेंगे तो जो अर्लीस्ट ऋग्वैदिक जो लोग हैं 1500 बीसी के आसपास के, उन, उन्होंने जो भी लूटमारी करी वो आपस में बांटी, क्योंकि वो लूटमारी करते थे, वॉरिंग वाज देयर प्रोफेशन, दूसरे ट्राइब को लूटना उनका काम था, ठीक है। मैंने बोला ना केओस वाज द ऑर्डर।
is the order in fact. So Rigveda, ऋग्वैदिक लोगों में एक कम्युनिज्म की सेंस थी कि जो भी लूटा वो बांटा, लेकिन राजा जो है वो प्रोमिनेंस में कैसे बढ़ेगा? जब लूट का वो बड़ा हिस्सा अपने पास रखेगा। और लूट का बड़ा हिस्सा कैसे जस्टिफाई करेगा? जब वो प्रीस्टली क्लास को अपने साथ जोड़ेगा और वो राजा को महान घोषित करेंगे, रॉयल डिसेंडेंस देंगे। हो सकता है कि उसको एक जो है वो मतलब कि एक गॉडली डिसेंडेंस भी प्रोवाइड करें, ठीक है। सो अन्य किन्समैन को आधार बनाकर, मतलब बाकी लोगों के ऊपर पैर रख के राजा और पुरोहितों ने अपने आप अपनी सिचुएशन को मजबूत किया। सो ये ऋग्वैदिक पीरियड से डेवलपमेंट हमें देखने को मिलता है। Gradually the society came to be divided into warriors, priest and people. देखिए धीरे धीरे सोसाइटी में तीन जो है वो क्लासेस डेवलप हो गई, एक वॉरियर की क्लासेस, एक प्रीस्ट की क्लासेस और एक, एक नॉर्मल पीपल। अब नॉर्मल पीपल क्या कर रहे हैं? जानवरों को चरा रहे हैं, खेती कर रहे हैं, सुरक्षा काम कर रहे हैं, नहीं सॉरी सुरक्षा काम नहीं कर रहे, जानवरों को चरा रहे हैं, खेती काम कर रहे हैं और अन्य जितने भी हाथ से करने वाले काम हैं, क्योंकि उस समय सारी प्रोडक्शन हाथ से हो रही थी मैनुअल, चाहे वो लकड़ी का काम हो, चाहे वो, अ, मेटल का काम हो, चाहे वो चमड़े का काम हो, वो सारा काम ऑर्डिनरी पीपल कर रहे हैं, चाहे वो मिट्टी का काम हो, है ना। सो मिट्टी से बर्तन बन रहे हैं ना। प्रीस्टली क्लास क्या कर रही है? यज्ञ वगैरह करवाने का काम, ठीक है। और वॉरिंग क्लास क्या कर रही है? वॉरिंग क्लास युद्ध लड़ रही है, प्रोटेक्शन का काम कर रही है। तो सोसाइटी इन तीन हिस्से में बट गई। अब यहां से धीरे धीरे एक और वर्ण निकल कर आएगा, वैश्य, जो कि ट्रेडिंग क्लास डेवलप होगा। और ट्रेड तब डेवलप होगा जब इकॉनमी सुदृढ़ होगी, इकॉनमी स्ट्रांग होगी। और इकॉनमी कब स्ट्रांग होगी? लेटर वैदिक पीरियड में, ठीक है। There was no sharp differentiation of society on the basis of occupation, ठीक है। सो यहां पर इगैलिटेरियन सिस्टम था। The society was largely tribal and egalitarian, यानी कि जो वॉरिंग क्लास है वो बहुत लिमिटेड है, प्रीस्ट भी बहुत कम है, गिने चुने। तो दैट मीन्स मेजॉरिटी पॉपुलेशन कौन है? पीपल है, है ना। और पीपल में भी कोई ऑक्यूपेशन के हिसाब से नहीं बटा हुआ है कि तुम केवल लकड़ी का काम करोगे, तुम केवल लोहे का काम करोगे, तुम केवल मिट्टी का काम करोगे, नहीं, सभी लोग जो है वो मिल बांट कर कर रहे हैं। मतलब स्पेसिफाइड स्पेशलाइजेशन तो है ही कुछ लोगों की, लेकिन मोस्टली मान लीजिए अगर मुझे मान लीजिए अगर चूल्हा बनाना है तो मैं मिट्टी का काम करूंगा, अगर मान लीजिए मुझे औजार बनाना है तो मैं मेटल का काम करूंगा, अगर, अगर मान लीजिए मुझे कोई बाड़ा लगाना है, अगर मतलब अपने पशुओं को जो है वो बाड़ा लगाना है, घर भी बनाना है, तो मैं लकड़ी का काम करूंगा, ठीक है। सो दैट मीन्स हर एक व्यक्ति जो है वो इस तरह के प्रोफेशंस को प्रैक्टिस कर सकता था, कोई बड़ी बात नहीं थी, ठीक है। फैमिली की बात करें, सो ये आ गई आपकी सोशल सोसाइटी, ठीक है। सोशल लाइफ में आपने देख लिया वर्ण व्यवस्था डेवलप हो गई थी। दास दस्यु की क्या हालत है, आर्य और दास दो वर्णों की जो है वो जिक्र है, ठीक है। और तीन ग्रुप डेवलप हुए हैं, वॉरियर, प्रीस्ट और पीपल। चौथा वैश्य क्लास ऋग्वैदिक पीरियड में नहीं डेवलप हुआ, लेकिन जिक्र है ऋग्वेद में, डेवलप हुआ है वैश्य क्लास लेटर वैदिक पीरियड में, ठीक है। फैमिली की बात करें तो family was regarded as a social and political unit. कुल जो है वो सबसे बेस में कौन है?
सबसे बेस में कौन है? कुल है ना। कुल के बाद ग्रामीणी। तो हर एक जनपद का बेस कहां से निकल रहा है? एक कुल से निकल रहा है, एक फैमिली से निकल रहा है। इट वाज, और वो फैमिली कैसी है? फैमिली पैट्रियार्कियल है, पैट्रियार्कल इन नेचर, यानी कि पुरुष प्रमुख है, लेकिन महिलाओं की स्थिति भी स्ट्रांग थी ऋग्वैदिक पीरियड में। देखिए ध्यान दीजिएगा, ऋग्वैदिक पीरियड के बाद यानी कि लेटर वैदिक पीरियड से राजा राम मोहन रॉय के कुछ एक्शन लेने तक महिलाओं की स्थिति गिरती गई है भारत में लगभग 2000 साल तक। ठीक है, ऋग्वैदिक पीरियड में महिलाओं की स्थिति रिलेटिवली स्ट्रांग थी, but society was still patriarchal. Patriarchal nature and the father known as Grihapati और Kulpati was the head of the family. बहुत important. Monogamy was generally practiced while polygamy was prevalent among royal and noble families. Monogamy क्या होता है? एक ही पार्टनर, यानी कि एक पुरुष, मतलब एक हस्बैंड एंड एक ही wife, right? So that is monogamy, एक हस्बैंड और एक ही वाइफ। सो मल्टीपल पार्टनर्स या मल्टीपल हस्बैंड या मल्टीपल वाइफ्स भी था, यानी कि पॉलीगिनी और पॉलीगैमी भी पॉपुलर थे, लेकिन that was only for the noble class. जो आम जनता थी वो मोनागमी फॉलो कर रही थी। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा, मैरिटीनियल traces, sorry matrilineal traces have been found in some cases. Matrilineal linear sorry matrilineal cases का मतलब ये है कि माँ के परिवार से जो है वो ज्यादा, यानी एक हाउस होल्ड में, एक हाउस होल्ड में माँ की फैमिली के ज्यादा लोग देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, और ऐसे आस पड़ोस के जितने घर हैं वहां पर भी यही देखने को मिल रहा है। यहां से पता चलता है कि मैट्रिलिनियल जो है वो सोसाइटी है, कुछ ऐसे ट्रेसेस देखने को मिले, ज्यादा नहीं। द वाइफ, वाइफ क्या कर रही थी? जेंडर रोल बटे हुए थे। Wife took care of the household and participated in all major ceremonies. Women were given equal opportunities as men for their spiritual and intellectual development. Women, अब देखिए वुमेन जो है वो लेटर वैदिक पीरियड में कहीं ना कहीं लिखा है कि वुमेन यज्ञ नहीं कर सकते, वुमेन और शूद्र, लेकिन ऋग्वैदिक पीरियड में हमें वुमेन जो है वो पोइट भी देखने को मिली है, वुमेन ने ऋषियों के साथ वाद विवाद भी किया, वुमेन जो है वो समितियों की हिस्सा भी थी, वुमेन कहीं ना कहीं हमें युद्ध में भी भाग लेती हुई नजर आई है जरूरत पड़ने पर। तो महिलाओं की स्थिति मैं बोल रहा हूँ ऋग्वैदिक, ऋग्वैदिक पीरियड में स्ट्रांग है लेटर वैदिक के मुकाबले, वो इसीलिए क्योंकि हमें महिलाएं जो हैं वो स्पिरिचुअल और इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट करती हुई नजर आ रही हैं, केवल हाउस होल्ड का काम नहीं कर रही हैं, पढ़ लिख भी रही हैं वो। ठीक है, women poet like Apala, Vishwara, Ghosha, Lopamudra, Gargi, बहुत इंपॉर्टेंट नाम है ये, नाम से समझ रहे टर्मिनोलॉजी पर सवाल और ये नाम पर सवाल बन जाएगा। मान लीजिए आपसे पूछ लिया अपाला, विश्वरा, घोषा कौन है ये, तो आप कहेंगे ऋग्वैदिक काल की फीमेल पोएट्स हैं। ठीक है, लोपामुद्रा, और इनके बारे में डिटेल आपको कहाँ मिलेगा, कल्चर वाले पार्ट में जब कराऊंगा वहां पर समझाऊंगा इन्होंने क्या क्या किया है। गार्गी के बारे में तो मैंने आपको बताया ही, गार्गी और याज्ञवल्क्य की बहस हुई थी आपस में।
Women were allowed to attend their attend popular assemblies, ठीक है। सो दैट मीन्स सभा का बेशक सभा के हिस्सा जो है वो वुमेन ना रही हो, लेकिन सभा को अटेंड कर सकती थी, जबकि समितियों का हिस्सा जो है वो वुमेन बन सकती थी, सभी समिति का मेंबर। नेक्स्ट सोसाइटी में और क्या क्या है फैमिली में, there was no child marriage and the practice of sati was absent. So sati के कोई एविडेंस नहीं मिले ऋग्वेद में, ऋग्वैदिक पीरियड में। चाइल्ड मैरिज के कोई एविडेंस नहीं मिले। शादी की उम्र 16 से 17 साल जो है मानी गई है। Marriageable age seems to be 16 and 17। Women could suffer, uh, sorry, offer sacrifices along with their husbands. So यज्ञ में बैठने की अनुमति वुमेन को ऋग्वैदिक पीरियड में मिली है। ध्यान देंगे, मैंने पहले कुछ थोड़ी देर पहले बोला था कि यज्ञ में बैठने की अनुमति वैदिक पीरियड में वुमेन को नहीं है। So I was referring towards later Vedic period. Later Vedic period में वुमेन को, वुमेन और शूद्रों को यज्ञ में बैठने की अनुमति नहीं थी, बट ऋग्वैदिक पीरियड में यज्ञ में, सिलेक्टिव यज्ञ में महिलाएं बैठ सकती थी। Widow remarriage and practice of levirate marriage was present in the Rigvedic society. Widow remarriage यानी कि मान लीजिए दो भाई हैं, दो भाइयों में से ज्येष्ठ की शादी हुई है और लेकिन उसकी मृत्यु हो गई, तो उसकी जो वाइफ है उसकी शादी उसी के देवर यानी उसी के ब्रदर इन लॉ, उसी के यानी मरने वाले भाई के छोटे भाई से करा दी जाएगी। इसको लेविरेट मैरिज कहा जाता है, ठीक है। सो लेविरेट की प्रैक्टिस भी थी जो कि प्रेजेंट डे भी भारत में मौजूद है। उसके अलावा विडो रीमैरिज का कॉन्सेप्ट जो है वो ऋग्वैदिक काल में था कि कोई भी महिला अगर विडो हो गई, यहां से हमें यह एग्जाम्पल है वुमेन के सिचुएशन, वुमेन वुमेन की सिचुएशन ऋग्वैदिक काल में स्ट्रांग थी, ये वो एविडेंसेस हैं, ठीक है। यज्ञ में बैठ सकती हैं, समिति का हिस्सा बन सकती हैं, इंटेलेक्चुअल को फॉलो कर सकती हैं, पढ़ लिख सकती, यानी कि समझ रहे हैं मतलब, वेदों को फॉलो कर सकती हैं, उसके अलावा रिमैरिज कर सकती हैं, ठीक है, अपनी मर्जी से अपना वर चूज कर सकती हैं, समझ रहे हैं। ऋग्वैदिक सोसाइटी महिलाओं की सिचुएशन स्ट्रांग थी। लेटर वेद, इसीलिए कहा गया है कि वेदों की ओर लौटो, लेकिन वेदों की ओर लौटो जब बोलते हैं ना तो ऋग्वैदिक पीरियड की ओर लौटो की बात चलती है, लेटर वैदिक की तरफ नहीं। लेटर वैदिक में मामला करप्ट हो गया, ठीक है, आगे बताऊंगा लेटर वैदिक में। क्लोथिंग की बात करें, so Aryans wore dresses made of cotton, wool और डियर स्किन्स, ठीक है। सो वूल मतलब, शीप, भेड़ बकरियों को वो पालते थे, वूल बनाना वो जानते थे। भारत वो आ गए, कॉटन उन्हें मिल गया, कॉटन से वो कपड़ा बनाना सीख गए, और जानवरों की खालें तो वो यूज करते ही थे obviously. The attire consist of three parts, तीन पार्ट्स में होता था, वैसे आपने पढ़ा होगा दो पार्ट्स में, लेकिन एक अंडरगारमेंट भी पहनते थे वो, ठीक है। अंडरगारमेंट जिसको कहा जाता था निवी, A garment called vasa और परिधान and a mantle known as adhivas. So एक आदिवस जो है वो ऊपर लिया जाता था, पगड़ी की तरह गले में पहना जाना, ठीक है। परिधान जो है हो सकता है कमर पर पहन-, पहना जाए, और एक जो है वो अंडरवेयर या अंडरगारमेंट निवी नाम से पहना जाता था। तो ये क्लोथ की टर्मिनोलॉजी है, ध्यान देना। टर्म पर सवाल बनेगा कि वसा क्या है, निवी क्या है, परिधान क्या है, आधिवस क्या है, ठीक है। तो ये क्या है, क्लोथिंग्स ऑफ आर्यन पीपल और ऋग्वैदिक people. Both man and women wore gold ornaments, so jewellery पहनने का काम दोनों मेल और फीमेल कर रहे हैं। Women used earrings, necklaces, bangles and anklets, so does man, ठीक है। मैन भी इयररिंग्स, कुंडल वगैरह पहनना, नेकलेस पहनना, मुकुट पे, हाथों पे, हर जगह, तो ये सब जो है वो आर्य लोग पहनते थे। फूड की बात करें, the chief article of food was wheat, barley, milk and its product like curd, ghee, vegetables and fruits, right. So वैसे तो पेस्टोरल इकोनॉमी थी मुख्य तौर पर, लेकिन खेती वो जानते थे, ऐसी बात नहीं है। तो खेती में क्या उगाते थे वो, मोस्टली वीट एंड बार्ली उगाया जा रहा है। उसके अलावा गौधन उनके लिए इंपॉर्टेंट है, दैट मींस मिल्क प्रोडक्ट्स उनके लिए इंपॉर्टेंट है। सो दूध, अ, दही, घी वगैरह उनके लिए इंपॉर्टेंट था, राइट। मीट खाने से नहीं कतराते थे, खुलकर मीट खाया गया और सभी जानवरों को खाया गया, गाय को छोड़कर, ठीक है। काउ को वो वर्शिप कर रहे हैं लेकिन बुल को नहीं छोड़ रहे, ठीक है, क्योंकि बैलों को सेक्रीफाइस भी किया गया है बैलों का, ठीक है, बुल को खाया भी गया है। उसके अलावा रैम्स यानी कि भेड़, बकरियां, चिड़िया जो भी मिल जाए उन्हें, ठीक है, फिश, घोड़े, इनके घोड़े और बुल्स और रैम्स और गोट्स, इनके सेक्रीफाइसेस का भी जिक्र है अलग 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 ऋग्वैदिक रिचुअल्स में, ठीक है। और इनफैक्ट बुद्धिज्म की तरफ डेवलपमेंट ही इसी वजह से हुआ। आगे मैं बुद्धिज्म के बारे में बताऊंगा ना तो बताऊंगा कि जब हजारों के हिसाब से बुल्स को मारा गया, खेती में डिक्लाइन हुआ, तो बुद्धिज्म की तरफ जो है वो क्षत्रिय क्लैन ने मूव किया, ठीक है, ठीक है। Now slaughtering of cow was prohibited, cow को मारना प्रोहिबिटेड था as it was considered as sacred animal, but bulls को जो है वो स्लॉटर भी किया जाता था और सेक्रीफाइस भी दिया जाता था और खाने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता था। पीने के लिए वो सुर का इस्तेमाल करते थे। अब देखिए सुर और असुर कहा जाता है ना, ऐसे व्यक्ति जिन्होंने सुर पी है वो सुर हैं, और ऐसे व्यक्ति जो सुर नहीं पीते हैं वो असुर है। सो इंद्र एक असुर है जो जिसने सुर नहीं पी। सिर, सुर बेसिकली क्या है, सुर जो है वो बार्ली को फर्मेंट करके बनाई जाती है, तो एक बहुत प्रिमिटिव फॉर्म ऑफ बियर है सुर, जो कि हमारे यहाँ बनाई जाती है। अगर कोई मेरा गद्दी भाई ये लेक्चर देख रहा है तो वो जानते होंगे कि सुर क्या है, ठीक है। गद्दी भाई क्यों? क्योंकि मैं भी गद्दी ट्राइब से बिलोंग करता हूँ, तो अगर कोई गद्दी भाई है मेरा यहाँ पर वीडियो देख रहा है तो वो जानता है भली भांति कि सुर क्या है। तो वो आर्यन ट्रेडिशंस आज भी हमारी क्लैंस में जीवित हैं, ठीक है। Was an intoxicating liquor drank by the people of Rigvedic period. उसके अलावा सोमरस का वो सोमरस पिया करते थे वो, और सोमरस जो है वो इफेड्रा नाम के पौधे से निकलता है, तो ध्यान रखेंगे सोमरस इफेड्रा नाम के पौधे से निकलता है, कास्ट सिस्टम सोसाइटी का। लेकिन सुर पिया करते थे वो, बार्ली से बनती है बेसिकली, एक फर्मेंट करके बियर होती है बेसिकली, एक बहुत रफ फॉर्म होती है बियर की।
सो यस, हिमाचल वाले एरिया में आज भी, और ये हमारे यहाँ इस मतलब जो बार्ली से बियर बनती है इसको सुर कहा जाता है, अन्य जगहों पर अन्य नाम से भी प्रचलित है, ठीक है, लेकिन हमारे यहाँ अभी भी ये वैदिक नाम चलता है इसके लिए सुर। शराब के लिए सुर वर्ड इस्तेमाल होता है हमारे यहाँ बेसिकली। इन कास्ट सिस्टम की बात करें, in the early Vedic age there was no caste system. So caste system हमें लेटर वैदिक एज के बाद डेवलप, या लेटर वैदिक एज या लेटर वैदिक एज के बाद डेवलप होता नजर आया, लेकिन वर्ण व्यवस्था थी, कास्ट सिस्टम नहीं था। कास्ट क्या है? एक वर्ण के अंदर फर्दर सब डिविजन है ना, ठीक है। मान लीजिए अगर ब्राह्मण वर्ण है तो ब्राह्मण वर्ण में फर्दर कास्ट, कास्ट होंगी, ठीक है। क्षत्रिय वर्ण है तो क्षत्रिय वर्ण में फर्दर कास्ट होंगी, शूद्रों में फर्दर कास्ट होंगी, वैश्यों में फर्दर कास्ट होंगी। तो कास्ट सिस्टम जो है वो ऑक्यूपेशन के हिसाब से कास्ट डेवलप हुई है, और ऑक्यूपेशन का तो कोई लेना देना ही नहीं था ऋग्वैदिक पीरियड में, क्योंकि सभी लोग इगैलिटेरियन सिस्टम था, सभी लोग सभी काम कर रहे थे, खासतौर पर जो कॉमन पीपल है, ठीक है। Specialisation of occupation later Vedic period की कैरेक्टरिस्टिक है, जो कि फिर धीरे धीरे स्टीफन होती हुई कास्ट सिस्टम में डेवलप हुई, right. The people were divided into two classes. Member of the same family could pursue different occupations, art, craft. Two classes क्या क्या हैं? वैसे तो तीन है मुख्य तौर पर, लेकिन आर्य और दास, ये दो मुख्य क्लास मान लीजिए, ठीक है। आर्य में भी फिर वॉरियर, प्रीस्ट और कॉमन पीपल। जो कॉमन पीपल है वो मेजॉरिटी पॉपुलेशन थी, तो मेजॉरिटी पॉपुलेशन का ध्यान देना है, वो सभी काम कर रहे हो। मेजॉरिटी पॉपुलेशन में किस तरह का सिस्टम था? इगैलिटेरियन। कोई भी व्यक्ति किसी भी, कोई भी स्कल्प्टिंग आर्ट को फॉलो कर सकता है, कोई भी लकड़ी का काम कर सकता है, कोई भी मेटल का काम कर सकता है, कोई भी लेदर का काम कर सकता है, ठीक है। तो ये बटा हुआ था। आगे बढ़ते हैं। There was no restriction in intermarriage and change of occupation could be done at will. So intermarriage पर कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं था, यानी कि कास्ट सिस्टम नहीं था, वर्ण सिस्टम भी इतना स्ट्रांगली फॉलो नहीं किया जाता था, तो intermarriage was a common phenomena. Let's say there was no concept of intermarriage, क्योंकि इगैलिटेरियन सिस्टम था, क्योंकि एक जो कुल है, एक जो क्लैन है, उसमें सभी एक ही परिवार के होते थे, तो थोड़ा बहुत वो देखते होंगे कि ड-, मतलब भाई से बहन की शादी ना हो जाए, इस थोड़ा बहुत ख्याल रखा जाता होगा। Otherwise there was no concept of intermarriage, ठीक है, खुलकर शादियां होती थी। चेंज ऑफ ऑक्यूपेशन किया जाता था अपनी मर्जी से, अपनी मर्जी से आज हम योद्धा बन गए, जो कुशल है वो योद्धा बना दिया, है ना, जिसको लकड़ी का काम अच्छे से करना आ गया वो लकड़ी का काम कर रहा है भैया, अपनी मर्जी से। एजुकेशन की बात की जाए, देर वर गुरुकुल्स, बहुत इंपॉर्टेंट। गुरुकुल्स कौन चला रहे हैं? ऋषि। तो विश्वामित्र के साथ जो है वो गुरुकुल आपको जुड़ा हुआ नजर आ जाएगा। Which imparted education to disciples after their sacred thread ceremony, यानी जो जनेऊ पहना जाता है उसके बाद। Entire instructions were given orally, there was no literal instructions, right? लिख कर नहीं दिया जाता था, श्रुतियों के माध्यम से। क्या क्या सिखाया जाता था? About ethics, art of warfare, art of metal, concept of Brahma and philosophy, basic science, agriculture, basic sciences, like agriculture, animal husbandry, handicrafts, ये सारी चीजें। सो, जो उस समय के इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रीज थी, मेटल का काम, लकड़ी का काम, ठीक है, पॉटरी का काम, एग्रीकल्चर का काम, लड़ना कैसे है, ठीक है, क्या आपका मतलब आचार विचार क्या होने चाहिए, आपके एथिकल मतलब नॉलेज क्या होनी चाहिए, यही सारी चीजें तो सिखाई जाएंगी ना गुरुकुल में, यही सिखाई जाती थी, ठीक है। आगे देखिए, यानी कि आप गुरुकुल को केवल इसी चीज से ना जुड़िए कि गुरुकुल में केवल जो है वो वेदों का ज्ञान दिया जा रहा है कि उसको पढ़ो और रटो, नहीं, गुरुकुल में मेटल वर्किंग भी सिखाई जानी। उस मैंने बोला ना इगैलिटेरियन सोसाइटी है, सबको सब कुछ करना पड़ रहा है, कास्ट सिस्टम डेवलप नहीं हुआ है अभी। कास्ट सिस्टम डेवलप होने के बाद फिर गुरुकुल में वो सिस्ट-, वो आ गया, मतलब वो करप्शन आ गई, ठीक है, कास्ट सिस्टम वाली। इकोनॉमिक कंडीशन की बात करें तो the Aryans lived in kind of fortified mud settlements. Fortified mud settlements में रह रहे हैं, देख रहे हैं आप, ध्यान दीजिएगा, मड सेटलमेंट्स में रह रहे हैं। बर्न्ट ब्रिक्स का कॉन्सेप्ट आर्यन के पास नहीं है, जबकि बर्न्ट ब्रिक्स का कॉन्सेप्ट हड़प्पन लोगों के पास था। अब उसके अलावा painted grey ware and late Harappan pottery has been found in Bhagwanpura and other sites in Punjab. Archaeological remains की बात करें तो पेंटेड ग्रे वेयर जो कि पंजाब में भगवानपुरा से मिला है, उसको हमने ऋग्वैदिक लोगों के पॉटरी के साथ जोड़ दिया, ठीक है। और इकोनॉमी में मैंने आपको बताया कि पेस्टोरल इकोनॉमी थी, पास्चर के लिए और गौधन उनके लिए इंपॉर्टेंट था। ट्रेड के बारे में और मैरीटाइम ट्रेड इन सब के बारे में तो कोई कॉन्सेप्ट उनका था ही नहीं, ठीक है। और पेंटेड ग्रे वेयर हमें देखने को मिले कहां से, भगवानपुरा पंजाब से। एग्रीकल्चर की बात करें, the Rigveda Aryans were pastoral people, ये इकोनॉमिक कंडीशन में ही आ जाएगा इसके। एग्रीकल्चरल तो किस तरह की एग्रीकल्चर किस तरह का कर रहे हैं, पेस्टोरल लोग हैं, तो आज यहां तो कल वहां, ठीक है। इस मौसम में मान लीजिए गर्मी में एक जगह बैठे हैं, वहां पर गर्मी में उन्होंने कोई अनाज उगाया, ठीक है, उसको खाया, तीन चार महीने जानवर को चराया वहां पर, वहां पर घास खत्म हो गई, अब अगली एरिया में चले गए, तो इसको कहते हैं pastoral economy. They began to practice agriculture when they settled permanently in north, ठीक है। अब देखिए वो मूव करते आए इंडो ईरानियन रीजन से, इनफैक्ट वो कॉकस वाले रीजन से मूव करते आ रहे हैं, राइट। लेकिन जब नॉर्थ वाले रीजन में आए तो उनको यहाँ पर प्लेंटीफुल मौसम, बेहतरीन उपजाऊ भूमि, लेकिन जंगल को नहीं काट पा रहे थे। अब लोहा मिल गया ना जब उन्हें, तब उन्होंने जंगलों की सफाई करके प्रॉपर सेटलमेंट्स बनाई है। But Rigvedic people were semi nomadic, later Vedic people lived a settled life, right. तो ऋग्वैदिक पीपल की इकोनॉमी पेस्टोरल ही रहेगी।
They used a pair of oxen to plough the fields, जबकि हमें छह, छह ऑक्सन तक जुड़े हुए जो है वो हमें हिम्स में देखने को मिले हैं कि छह, अ, मतलब ऑक्सन्स को एक साथ जोड़ दिया गया। अदरवाइज दो, मुख्य तौर पर दो जो है वो, अ, बैलों को जोड़कर खेत की जुताई की जाती थी, right. This is the painted grey ware, अगर आपने नहीं देखा है सो ये है पेंटेड ग्रे वेयर। देखिए पेंट देख रहे हैं, इस पर जो है वो मोटिव्स बने हुए हैं, देखिए ये मोटिव्स आपको बने हुए नजर आ रहे हैं और ये ग्रे कलर का है, इसलिए इसको पेंटेड पीजीडब्ल्यू कहा जाता है, ध्यान दीजिएगा, ठीक है। और ये सब इमेजेस, ये सब मैप्स आपको कहां से मिलेंगे? Chauhan underscore sir underscore history is my Telegram channel, मिल जाएंगे वहां से आराम से। Now the ploughed land was called, अब टर्मिनोलॉजी आ गया, जिस लैंड को प्लॉ किया जाता है उसको कहा जाता है उर्वरा या क्षेत्र। They use tools made of copper and its alloys to clean forests and bring more lands under cultivation. This land was, however, not a well-established private property. Besides the main crops of barley and wheat, cotton and oil seeds were also grown. Cows were worshipped and were symbols of wealth and prosperity and was their most valuable possession. So देखिएगा, कॉपर और स्टोन टूल्स का इस्तेमाल करके जंगलों की सफाई नहीं कर पा रहे थे वो, बड़े लेवल पर आप नहीं काट पाएंगे मोटे-मोटे तनों को, ठीक है। सो यानी कि बड़े लेवल पर खेत वो नहीं बना पा रहे थे, और उनके जो हल थे, उनके जो फाल थे, वो भी लकड़ी के या कॉपर के थे, जो कि गहरी प्लॉइंग नहीं कर पाते थे, गहरे या गहरा जो है वो फरो नहीं कर पाते थे, तो क्रॉप स्ट्रांग नहीं उड़ती, उगती थी, राइट। और मास प्रोडक्शन नहीं होता था जिससे इकॉनमी डेवलप हो सके। मास प्रोडक्शन से ही इकॉनमी डेवलप हुई है, वो लोहे के डिस्कवरी से ही हो पाया है, ठीक है। जबकि बार्ली और वीट उगाया जाता था, उसके अलावा हमें ऑयल सीड और कॉटन के जो है वो मिले हैं, मतलब एविडेंसेस कॉटन उगाए जाने के। क्यों? क्योंकि आर्यन लोग कॉटन के कपड़े पहनना सीख गए थे भारत आकर, ठीक है। लैंड जो है वो वेल एस्टेब्लिश्ड प्रॉपर्टी नहीं थी, बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। ऋग्वैदिक और लेटर वैदिक में एक और डिफरेंस आ जाता है कि ऋग्वैदिक लोग जो है वो लैंडेड नहीं थे, लैंड फिक्स्ड प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट ऋग्वैदिक पीरियड में नहीं था, फिक्स्ड प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट लेटर वैदिक पीरियड में आया है, क्योंकि ऋग्वैदिक लोग अभी भी नोमैडिक, सेमी नोमैडिक पेस्टोरल लोग हैं जो घूमते रहते हैं, परमानेंट प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट उनके पास नहीं है। परमानेंट प्रॉपर्टी का कॉन्सेप्ट तब निकला जब लोहे की डिस्कवरी हो गई, ठीक है। गाय ऑब्वियसली उनके लिए धन है, गौधन, right. The cows were also used as medium of exchange. Cows जो है वो एक करेंसी की तरह भी यूज किया जाता था। The wealth of people was estimated in terms of their cattle. आज भी हमारे यहाँ भी गांव में कई जगहों पर आप ये मान सकते हैं कि हमारे, अगर आप मेरी ट्राइब में मूव करेंगे ना तो आपको आर्यन कैरेक्टरिस्टिक्स देखने को मिलेंगे अभी भी बहुत सारी, ठीक है। क्योंकि आज भी not just हमारे गांव, कई जो, जो बिल्कुल पिछड़े एरिया है ना भारत के, जो अभी तक जिनका प्रॉपर शहरीकरण नहीं हुआ है, वहां पर जाएंगे ना, वहां पर आपको ये आर्यन कैरेक्टरिस्टिक्स खास, खास तौर पे नॉर्थ इंडिया में ऐसे आर्यन कैरेक्टरिस्टिक्स आपको देखने को मिल जाएंगे। कैटल हमारे यहाँ आज भी इनफैक्ट देखिए, मैं गद्दी ट्राइब से बिलोंग करता हूँ और हमारी ट्राइब जो है वो क्या है, आप मान सकते हैं हम शेफर्ड हैं, ठीक है। सो हम शेफर्ड हैं, हम किन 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 की शेफर्डिंग करते हैं, हम हम भेड़ बकरियों की करते हैं। तो जो हमारा भेड़ बकरियों का फ्लॉक होता है ना, जो झुंड होता है, उसको हम धन बोलते हैं, ठीक है, धन कहा जाता है। तो समझ रहे हैं, हमारे लिए हमारे कैटल हमारी धन है। तो ये कैरेक्टरिस्टिक आज भी हमारे कल्चर्स में नजर आएंगी। तो अगर कोई मेरा गद्दी भाई देख रहा है तो वो टेस्टिफाई कर सकता है कि मैं बिल्कुल सही बोल रहा हूँ, right. Other animals like horse, draught ox का मतलब होता है जो बोझ को खींचता है। Dog, goat, sheep, buffalo and donkey were also domesticated. Crafts, क्योंकि घोड़े वो लेकर आए थे तो खच्चर और डोंकी का भी कॉन्सेप्ट उनके पास था, राइट। क्राफ्ट्स की बात करें, सो वीविंग एंड स्पिनिंग, तो देखिए कपड़ा बनाना इंपॉर्टेंट काम। कॉटन एंड वुलन फैब्रिक बनाया जाता था क्योंकि भेड़ बकरी उनके पास थी, कॉटन वो उगाते थे। कारपेंट्री, क्योंकि घर बनाना, ठीक है, बाड़ा बनाना, हल बनाना, ये सब काम कारपेंट्री जो है वो उनका काम था। Availability of wood, wood available थी क्योंकि जंगलों को काटना उन्होंने शुरू कर दिया था, भले ही कॉपर की एक्सेस से काट रहे हो, थोड़ा बहुत ही काट सकते हो, but wood was available to them. Carpenters produce chariots and ploughs, chariots बनाने का काम, और स्पोक्ड व्हील बहुत इंपॉर्टेंट। इंडस वैली सिविलाइजेशन में there was no spoked wheels, but spoked wheels was एक डेफिनेटिव कैरेक्टरिस्टिक्स है, specially spoked wheels of chariots that enabled Aryans और Rigvedic people to easily muscle out the native indigenous Dravidian people of India, right. क्यों? क्योंकि वो चैरियट्स में आए और स्पोक्ड व्हील थे उनके चैरियट्स में, तो बहुत तेजी से चलते थे उनके chariots, right. So spoked wheels बनाना ये सब कारपेंटर्स का काम था और कारपेंट्री कोई भी कर सकता था ऋग्वैदिक पीपल में। आर्टिकल्स और इनफैक्ट सभी लोग करते भी होंगे क्योंकि अपने अपने लिए चैरियट बनाने का काम तो वो करते ही होंगे, right. Articles made of copper, bronze and other metals were also made by workers. Goldsmith were active making in ornaments. Potters made various kind of vessel and तो ये है, मतलब आप समझ रहे समझ रहे हैं क्राफ्ट्स, लकड़ी का काम, मेटल का काम, मेटल में बोथ कॉपर पे as well as gold smithing करना, उसके अलावा वेसल्स बनाना, पॉटरी करते हैं, मतलब हर तरह की जो है वो वेसल्स डेवलप हो रहे हैं। ग्रेवेयर, लेकिन painted greyware, PGWs. Trade and commerce की बात की जाए तो किससे ट्रेड हो रहा है, तो आपस में ट्रेड कर रहे हैं वो, इंटरनेशनल ट्रेड उन्हें नहीं पता अभी, मैरीटाइम ट्रेड के बारे में तो जानकारी है ही नहीं, ठीक है। तो आस पड़ोस के जन जनपद, आस पड़ोस के विश, आस पड़ोस के ग्राम आपस में ट्रेड कर रहे हैं, ठीक है। ट्रेड किस चीज़ की करते हैं वो? एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस की, कैटल की, आ, मतलब डोमेस्टिकेटेड हो सकता है कि कोई जानवर हो, स्लेव्स की ट्रेडिंग होती होगी, ठीक है। So trade was conducted through barter system. तो आटा बाटा करके जो है वो, आटा बाटा बोलते हैं, बार्टर करके जो है वो ट्रेड किया जा रहा है।
There were trade and maritime activities. Maritime activity का मतलब क्या होता है? अब मैरीटाइम एक्टिविटी कहाँ से हो रहा है? क्योंकि नदियाँ प्रोमिनेंट हैं तो नदियों से जो है वो ट्रेड हो रहा है। लेकिन समुद्री ट्रेड पर इतना जो है वो खास, समुद्री ट्रेड के बारे में उन्हें बहुत थोड़ी जानकारी, बहुत कम, ठीक है। उनको पता होगा कि समुद्री ट्रेड, ट्रेड जैसी भी कोई चीज़ होती है, लेकिन बहुत कम जानकारी थी, ठीक है, क्योंकि, अ, जम्बू द्वीप की उन्हें जानकारी थी, तो द्वीप के आसपास समंदर है, तो समुद्री ट्रेड जो है वो धीरे-धीरे, खास तौर पे लेटर वैदिक पीरियड को तो लग ही गया था पता उन्हें, उन लोगों, लेटर वैदिक लोगों को। तो traders also travel to distant land for larger profits in, in trade. The cow was used as unit of value, ठीक है। सो करेंसी क्या थी? काउ या unit of value. Later the pieces of gold called nishka, बहुत इंपॉर्टेंट भैया, निष्का क्या है? ऋग्वैदिक पीरियड में निष्का क्या है? सो निष्का वाज गोल्ड के पीस जिसको एज अ करेंसी इस्तेमाल किया गया। Means of exchange is actually currency ना, करेंसी की एक बहुत रफ सी डेफिनेशन दे सकते हैं आप, means of exchange. The pani regulated and manage trade and commerce. So ये पणी से ही बणी से बनिया वर्ड बना है। सो ये लोग जो हैं वो पणी सोसाइटी के जो पणी लोग थे वो क्या करते हैं, ट्रेड और कॉमर्स को रेगुलेट कर रहे हैं। उसके अलावा काओ जो है वो एज अ यूनिट और निष्का as a means of exchange इस्तेमाल हो रहा है। Nishka is a piece of gold, right. Barter system, maritime activities. Transport की बात करें, so rivers served as important means of transport, क्योंकि रिवराइन रीजन में ही वो रह रहे हैं, सात इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं। उसके अलावा रथों पर चलते हैं, चैरियट्स पर, and wagons drawn by horses and oxen were used means of transportation at land. तो आप समझ ही गए, रिवर्स में नौकाएँ, ठीक है, और लैंड पर चैरियट्स और, अ, द बुलक कार्ट्स। रिलीजन की बात करें, so they worshipped and personified natural forces. तो मैंने आपको बता दिया है, नेचुरल फोर्सेस लाइक पृथ्वी, अग्नि, वायु, जल, इन सबको, right. In many god such as Prithvi, earth and goddess of grain, Agni, fire, Vayu, wind, Varun, rain and god of truth and moral orders या god of virtues, Indra, thunder, Marut, storm, Usha, dawn, Vishnu, god of three worlds, Surya, destroyer of darkness. तो ये सारे जो हैं वो नेचुरल फोर्सेस ही हैं ऑब्वियसली। तो दिस इज अ चैरियट, एक छोटा सा जो है वो कार्टून है चैरियट का। वैसे इतना मतलब हम क्लियर देखिए, कैरेक्टरिस्टिक देखिए, स्पोक विल्ड है, दो घोड़े हैं, ठीक है, ऊपर छत्र है, राइट, और ये है देखिए वो आदिवास।
This was the wagon. ये आपका आप मान सकते हैं कि ये एक ऋग्वैदिक वैगन है, रिकंस्ट्रक्टेड है ऑब्वियसली, प्रोटेक्ट अभी मतलब अभी तक जो है वो हमें बहुत कम एविडेंसेस मिले हैं एक, और मिले हैं वैसे इंडो आर्यन लोगों के चैरियट्स वगैरह हमें कॉकस वाले रीजन और उसके नीचे अगर आप आ जाएं तो अनातोलिया वाले रीजन से मिले हैं, लेकिन वेल इस तरह का वेल प्रिजर्व नहीं है, ये तो बाद में बनाया गया है। There was the prevalence of monotheism. Monotheism की भी प्रेवलेंस थी, लेकिन आप कहेंगे कि इतने सारे देवता गिना दिए और फिर आप बोल रहे हैं मोनोथीज्म कैसे, तो वो मोनोथीज्म है with the idea of a supreme power, कि इन सब देवी देवताओं के ऊपर भी एक कोई सुप्रीम पावर है, उन्होंने इन सभी देवी देवताओं को शक्ति दी है। ठीक है, the idea of single supreme power governing and controlling the universe seems to have emerged. Indra was the most prominent god and was known as Pur Andar. Pur मतलब कि किला और पुरंदर मतलब जो किले को ध्वस्त करे, किले को डिस्ट्रॉय करे, यानी डिस्ट्रॉयर ऑफ फोर्ट्स और गॉड ऑफ रेन, क्योंकि क्लैंस को अब ये पुरंदर माना जाता है कि कोई होगा, हो सकता है कि कोई एक मतलब बलशाली ऐसा कोई आर्य शासक रहा हो, राजन रहा हो, जिसने बहुत सारे अन्य ट्राइबल चीफ्स के किलों को जो है वो ध्वस्त किया हो, जहाँ से ये आ, मतलब एक कैरेक्टर जो है वो इंद्र डेवलप हुआ है, जिसके साथ पुरंदर वर्ड जुड़ गया है। ठीक है, पुर, पुर का मतलब होता है फोर्टिफिकेशन, जैसे मैंने बोला ना गढ़ी, गढ़, इनका मतलब दुर्ग, इनका मतलब फोर्टिफिकेशन होता है। सेम गोज फॉर पुर, पुर का मतलब भी क्या होता है, एक fortified settlement. Agni was second, सबसे सबसे इंपॉर्टेंट देवता कौन है, इंद्र। इंद्र के बाद Agni was second in importance, क्योंकि अग्नि, देखिए यहां पर कॉन्सेप्ट क्या था कि ऊपर से बारिश आ रही है, बारिश से घास लग रही है, घास से उनका कैटल खाना खा रहा है, उस जानवर को वो मारकर वो खा रहे हैं, तो that means बारिश की वजह से जीवन चल रहा है उनका। तो सबसे इंपॉर्टेंट देवता कौन हो गया, बारिश का, ठीक है, या अंबर का, यानी इंद्र, राइट। दूसरा, अब अपने जो भी सेक्रीफाइसेस हैं वो उस ऊपर वाले तक कैसे पहुंचाएंगे, वो आग के माध्यम से। वो आग में अपने मान लीजिए जानवरों को डाल रहे हैं, वो आग में अगर अपने अनाज को डाल रहे हैं तो वो जल के वेपर फॉर्म में आ जा रहा है या गैशियस फॉर्म में आ जा रहा है या स्मोक फॉर्म में आ जा रहा है, वो स्मोक आसमान में चला जा रहा है। तो ऋग्वैदिक लोगों को तो यही लग रहा है कि हमने जो भी सेक्रीफाइस दिया वो आसमान में चला गया, वो गॉड के पास चला गया। तो अग्नि को वो मानते थे कि वो हमें गॉड से या हमें ऊपर वाली शक्ति से जोड़ रहा है, क्यों हम जो भी इसमें डाल रहे हैं वो ध्वस्त होकर हवा में मिल जा रहा है और ऊपर चला जा रहा है, ठीक है। और फिर वो बादल बनकर गरज कर वापस बरस जा रहा है, वो धरती पर आ जा रहा है और फिर उससे अन्य जानवर बन जा रहे हैं। यहां से जो है वो क्या बनता है, the concept of rebirth. इस the concept of rebirth से निकलने के लिए कई अलग-अलग उपाय वैदिक पीपल के अलग, बुद्धिस्ट के अलग, जैनिस्ट के अलग। अन्य 64 मतलब हेट्रोडॉक्स सेक्ट्स जो मैं आपको महाजनपद पीरियड में बताऊंगा, वहां पर समझाऊंगा डिटेल में से, ठीक है। बहुत इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। Agni was considered as the intermediary between gods and the worshippers. मैंने आपको समझाया कैसे। Soma was the god of plants, ठीक है, जिसमें से सोम रस पिया जाता था इफेड्रा नाम के पौधे से, ठीक है। इफेड्रा नाम के पौधे से सोमरस डेवलप होता है और सोमरस बेसिकली एक, एक इंटॉक्सिकेंट है, एक नशीला पदार्थ है। फीमेल गॉडेसेस हैं अदिति और Ushas were also worshipped. There were no temples, no idol worshipping. So Rigvedic period, no temples, no idol worshipping, even though they have personified these natural forces, but they did not have created actual person, personal figures for these natural forces. यानी इंद्र के लिए कोई इंसानी रूप, कोई चरित्र, कोई चित्र जो है वो डेवलप्ड नहीं था, ठीक है। Prayers were offered to gods, ghee, milk, grain were given as offerings, elaborate rituals were followed during worship. Worship was intended mainly for praja. Worship क्या क्यों की जा रही है कि पुत्र मिले, ठीक है, पशु मिले, ज्यादा से ज्यादा फूड मिले, वेल्थ मिले, हेल्थ मिले, ठीक है, यानी कि मटेरियलिस्टिक, मटेरियलिस्टिक गेन्स के लिए, समझ रहे हैं, मटेरियलिस्टिक गेन्स के लिए किया जा रहा है यज्ञ। जबकि उपनिषदों और फिर बाद में जैनिस्ट और बुद्धिस्ट जो लिटरेचर है या बुद्धिस्ट जो कल्चर ट्रेडिशंस है, उन्होंने कहा कि, अ, आपको मटेरियलिस्टिक से स्पिरिचुअलिज्म की तरफ मूव करना चाहिए, आपको आध्यात्म, सोल और आत्मा और इन सब, मतलब नॉट आत्मा लेकिन खुद की सोल की तरफ जो है वो ध्यान देना चाहिए और परमात्मा से अलाइन करना चाहिए, ना कि ज़्यादा से ज़्यादा पशु मांगने चाहिए, समझ रहे हैं। तो ये डिफरेंस मैं आगे आपको बताऊंगा, the ideological difference between Vedic, uh, Brahmanism and Buddhism और Brahmanas and Upanishads. Animals like horses, buffaloes, rams, bulls were sacrificed, ठीक है, क्योंकि हमें, हमें हजारों के हिसाब से हड्डियां मिली हैं सभी जानवरों की, सभी जानवरों की, ठीक है, कोई ऐसा नहीं कोई एक स्पेसिफिक जानवर, मान लीजिए कोई कहेगा कि बैलों की हत्या नहीं होती थी तो बैलों का सेक्रीफाइस दिया जा रहा है। आज भी, आज भी भारत में कई ट्रेडिशंस में बैलों की हत्या या बफलोज की हत्या तो की ही जाती है। अगर बैलों की हत्या हो गई है बंद, इन पिछले दो सौ, पिछले सौ डेढ़ सौ सालों में ही हुई है, पहले हो रही थी, अभी भी, अभी रिसेंट सौ डेढ़ सौ सालों में ही हो रही थी, ज़्यादा पुरानी बात नहीं है। लेकिन बफलोज की हत्या एज अ रिचुअल तो आज भी हो रही है भारत में, ठीक है। आगे देखिए, There were no priestly class for performing the religious rites. Priestly class specifically यज्ञ करवाएगा ऐसा कोई, ऐसा कोई मतलब, अ, रूल नहीं था hard and fast. Priestly class करा सकता है, कोई एक प्रीस्ट यज्ञ करा सकता है, लेकिन यज्ञ जो है वो एक राजन खुद भी कर सकता है, ठीक है। सो प्रीस्टली क्लास कोई जरूरी है, क्योंकि लेटर वैदिक पीरियड में ये ट्रेडिशन डेवलप हुआ कि प्रीस्टली क्लास अगर कोई ब्राह्मण नहीं करवाएगा, आज देखिए, आज के डेट में हिंदू एक समाज में ब्राह्मण आकर शादी ना करवाए तो समाज उस शादी को शादी नहीं मानता है। जबकि अगर मैं एक व्यक्ति अगर किसी भी महिला को अपना जीवन, अ, साथी अगर चुन लूं तो दुनिया की और कोई शक्ति क्यों और कैसे चैलेंज कर देगी मेरी उस अथॉरिटी को, ठीक है। जबकि जो ब्राह्मणिक कल्चर है वो ये क्लियरली कहता है कि जब तक ब्राह्मण आकर स्पेसिफिक मंत्र नहीं बोल के जाएगा तब तक आपका ये रिलेशन शादी नहीं कहलाएगा, ठीक है। सो इस तरह की marriage is one of the ritual, there, there were many rituals. उन रिचुअल्स को परफॉर्म करने के लिए प्रीस्ट की जरूरत ऋग्वैदिक पीरियड में नहीं थी, लेटर वैदिक से उस प्रीस्ट की जरूरत पड़ गई, ठीक है। आज भी कोई व्यक्ति घर बनाता है तो ब्राह्मण को बुलाकर यज्ञ करवाया जा रहा है। कोई भी, कोई भी बड़ा इवेंट, छोटा इवेंट अगर सेलिब्रेट करना है तो ब्राह्मण को बुलाकर उसको संपन्न कराया जा रहा है। ये पकड़ है ब्राह्मणिकल कल्चर की भारतीय सोसाइटी पर, जो कि ऋग्वैदिक पीरियड में नहीं थी, समझ रहे? द थ्योरी ऑफ रीइंकार्नेशन यानी अवतार और rebirth was not completely formed. So अवतारवाद, अवतारवाद या रीइंकार्नेशन का कॉन्सेप्ट ऋग्वैदिक पीरियड में नहीं था, लेटर वैदिक से डेवलप होना शुरू हुआ है। The Rigvedic hymns had no consistent theory regarding life and rebirth. Rebirth को लेकर कोई, मैंने आपको बोला ना, रिबर्थ के चक्र में मोक्ष प्राप्ति का कॉन्सेप्ट तो था, लेकिन रिबर्थ का भय जो है वो लोगों के मन में लेटर वैदिक पीरियड से डालना शुरू किया गया है। आगे समझाऊँगा अगले टॉपिक में, लेटर वैदिक में। हो सकता है कि आज का टॉपिक आपके लिए बहुत मोनोटनस और लंबा रहा हो, लेकिन अगर आप UPSC CSE को क्लियर करना चाहते हैं, मेंस लिखना चाहते हैं अच्छे से, और अगर हिस्ट्री ऑप्शनल अगर आप रख रहे हैं तब तो आपके लिए ये सेशंस मस्ट वॉच हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सो आज के सेशन को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें अपने चौहान सर को सब। मैं अपनी तरफ से इतनी, आप मानेंगे नहीं कितने सोर्सेज से कितना पढ़कर मैं आपके लिए कॉन्सेप्ट निकाल कर लाता हूं। अगर मैं किताबों के नाम रख दूं तो यहां पर कम से कम पंद्रह बीस किताबें, ये तो सिर्फ किताबें, उसके अलावा और बहुत सारे सोर्सेस, मेरा बहुत समय गुजरा है इस सब इंफॉर्मेशन को इकट्ठा करके आपको फ्री में अवेलेबल करवाने के लिए। तो अगर आप मेरे एफर्ट्स को सपोर्ट करना चाहते हैं तो मेरा Telegram Channel ज्वाइन करें, Chauhan underscore sir underscore history, जहां से आपको पीडीएफ मिल जाएँगे बिल्कुल मुफ्त। लेकिन अगर आप कोई भी, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, बहुत हम्बल रिक्वेस्ट है मेरे स्टूडेंट से, अगर आप कोई भी Unacademy का Subscription प्लान लें या अगर आपके जान पहचान का कोई भी व्यक्ति Subscription प्लान ले रहा है, सो मेक श्योर आप Chauhan underscore sir underscore history code का इस्तेमाल करें। आपको दस परसेंट डिस्काउंट तो मिलेगा ही, लेकिन मुझे सपोर्ट मिलेगा। मुझे उस सपोर्ट की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है ताकि मैं ये प्रीमियम कंटेंट फ्री में आपके लिए यूट्यूब पर लाता रहूँ। And mind it, this is a premium content. ये कंटेंट आपको फ्री में नहीं मिलेगा। आज यूट्यूब पे जो भी टीचर पढ़ा रहा है ना, आप कंपेयर कर लें साइड बाय साइड। मैंने जो वैदिक कल्चर पढ़ाया और किसी ने पढ़ाया, कंपेयर कर लेना, ठीक है। बिल्कुल मैं ओपन बोल रहा हूँ इस चीज़ को। हो सकता है कि अगर कहीं कमी है तो मुझे बता दो, मैं ये बात ओपनली इसलिए बोल रहा हूँ कि अगर कहीं कमी रह गई तो मैं अगले लेक्चर में उसको ठीक कर दूंगा, मेरे लिए फ़ायदा दोनों तरफ से, और मैं मतलब समझ रहे हैं अपनी बोस्टिंग भी कर सकता हूँ मैं, ठीक है। तो खैर मैं कॉन्फिडेंट हूँ अपने कंटेंट को लेकर काफ़ी, इसलिए कह रहा हूँ। और अगर आप रेगुलरली फॉलो कर रहे हैं तो आप भी कॉन्फिडेंट होंगे कि सर हाँ आप ठीक कह रहे हैं, राइट। सो आज के सेशन को करते हैं कंप्लीट यहाँ पर। इसके बाद में ऋग्वैदिक पीरियड हमारा हो गया। ऋग्वैदिक में हमने क्या पढ़ा, उनके जियोपॉलिटिकल सिचुएशन को देखा, उनके लिटरेचर को देखा, उनके एडमिनिस्ट्रेशन को देखा, सोसाइटी को देखा, फैमिली को देखा, कल्चर को देखा, ट्रेड कॉमर्स को देखा, उसके अलावा सोसाइटी में कास्ट सिस्टम को देखा। इन सारे एस्पेक्ट्स को आज हमने समझने की कोशिश करी, थोड़ा कॉन्सेप्ट्स जो है वो जनरेट करे, और जो नहीं हुए हैं लेटर वैदिक पीरियड में लेकर आऊंगा सारे कॉन्सेप्ट्स को, बहुत प्यार से पढ़ते जाएंगे। और इस प्री में अब आप कहेंगे सर सवाल कहाँ लेंगे, सवाल लाऊंगा मैं आपके लिए स्पेशल क्लासेस में। स्पेशल क्लासेस कहाँ होंगी, एप्लीकेशन पर, ठीक है। जल्दी उसके बारे में आपको मैं या तो अपने Telegram Channel पर नॉलेज पूरी इन्फॉर्मेशन दे दूंगा, या तो इंस्टाग्राम पर दे दूंगा मैं आपको। वैसे Telegram Channel पर आपको मैं प्रोवाइड कर ही दूंगा कि कब मैं स्पेशल क्लास लूंगा और उसमें मैं किन क्वेश्चंस को ऐड करने जा रहा हूँ, राइट। सो करते हैं कंक्लूड, मिलते हैं अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखिएगा। Take care, have a nice day.